ओके, तो सबसे पहले देखेंगे B R S and cash book और उसके बाद आ, बाकी सारे चैप्टर्स। और हाँ, टोटल चैप्टर यहाँ पे आ, मैं कराऊंगा और एक क्विक मैनर में, मतलब बहुत फास्ट, और आपको सब कुछ समझ में क्लियरली आएगा। तो देखिए, कैश बुक जब हम बनाते हैं तो हालांकि इसका आने का चांसेस कम है, इसलिए इसको जल्दी मैं आपको बता देता हूँ। वो कैश बुक जो है वो तीन टाइप का आपके आपसे पूछ सकता है। मेनली जो है वो यही पूछता है, या तो ये सिंगल कॉलम या फिर आपसे ट्रिपल कॉलम, ठीक है। तो अब कैश बुक आखिर होता क्या है, ये तीनों समझा देता हूँ। कैश बुक में क्या आता है, एक में सिंपली कैश बुक आपका बनाना होता है जिसमें जितने कैश आप रिसिप्ट किए और जितना पे किए, तो जितना डेबिट करेंगे वो रिसिप्ट और क्रेडिट करेंगे वो पेमेंट, ठीक। ये हो गया सिंगल। टू कॉलम में क्या होता है, कॉन्ट्रा एंट्री, जो हम कैश रिसीव करते हैं उसको डेबिट साइड, और डेबिट साइड ही एक बैंक कॉलम भी खोलते हैं जिसमें हम बैंक के अमाउंट रिसीव करते हैं उसको डेबिट साइड, और जो पे करते हैं वो क्रेडिट साइड, वहाँ पे भी बैंक कॉलम अगर बैंक से पे किए, और अगर कैश से पे किए तो credit side bank cash column में। समझ गए, यहाँ के दो दो कॉलम, यहाँ पे कैश बैंक दो कॉलम डेबिट का और दो कॉलम क्रेडिट का। And the most important is cash bank and discount, तीनों कॉलम। तो देखिए तीनों कॉलम में क्या होता है कि डिस्काउंट, बैंक और कैश तीनों होते हैं, और तीनों होते हैं डेबिट साइड भी और क्रेडिट साइड भी। अब इसमें याद करने की चीज़ ये है सिर्फ कि डिस्काउंट जो है वो हमेशा अपने जो ऊपर अमाउंट है उसके साथ चलेगा। मतलब अगर कैश अगर डेबिट हुआ है और उसके साथ कुछ डिस्काउंट था तो वो भी डेबिट होगा, अगर बैंक क्रेडिट हुआ है और उसके साथ डिस्काउंट था तो भी क्रेडिट होगा, अगर कैश क्रेडिट हुआ है और उसके साथ डिस्काउंट था तो भी क्रेडिट होगा, ठीक। तीनों साइड डिस्काउंट, कैश और बैंक ये हो जाएगा डेबिट साइड, और वैसे ही डिस्काउंट, कैश और बैंक ये हो जाएगा क्रेडिट साइड भी। हालांकि उतना क्वेश्चन इससे पूछा नहीं है। मेन जो पूछता है अगर कैश बुक पूछा तो, तो वो है पीटी कैश बुक। अब पीटी कैश बुक इन सभी से आसान। इसमें क्या है, एक आपको अमाउंट दे देगा ओपनिंग कि ये आपका अमाउंट है ओपनिंग में, ठीक। अब ये जो ओपनिंग अमाउंट आपका दे दिया, अब बोलेगा क्या कि इस ओपनिंग अमाउंट में से सारे खर्चे को आप बांट दीजिए। तो आपको करना क्या रहता है, आप रिसिप्ट में एक कॉलम एक बनाते हैं कि हाँ इतना मेरे पास कैश है अवेलेबल, और उससे जितने भी पे करने होते हैं, छोटे छोटे एक्सपेंसेस होते हैं जिनको आपको पे करने होते हैं, उस सारे एक्सपेंसेस का अलग अलग कॉलम बनाते हैं और ऐसे ऐसे पे करते चले जाते हैं, और लास्ट में हमारा कुछ बैलेंस जो है वो रिसिप्ट का बच जाता है, मतलब सारे पे करने के बाद कुछ बैलेंस बच जाता है। बस इतना ही करना रहता है। हालांकि इसका क्वेश्चन भी आप देख सकते हैं, नीचे में दिखाई देता हूँ, वन सेकेंड। ये देखिए आपका क्या है, बीस हज़ार आपको पीटी कैश बुक में दे दिया गया है, ठीक है, बीस हज़ार आपको कैश बुक में, पीटी कैश बुक में दे दिया। अब आप खर्चे यहाँ से आपको करने हैं, तो जो खर्चे करने हैं वो देखिए किस चीज़ के लिए, ऑटो फेयर, पेड कटे, जब सारे खर्चे होंगे और रिसिप्ट सिर्फ एक होगा, इतना याद रखिएगा, रिसिप्ट सिर्फ एक होगा, एक ही, बाकी सारे पेमेंट्स, तो पेमेंट्स के सारे के अलग अलग कॉलम बनेंगे, और जो दो दो अगर एक्सपेंसेस है एक ही प्रकार के तो दोनों को सेम कॉलम में। जैसे देखिए पहला हम रिसिप्ट कॉलम बना लिए, अब जिस डेट को रिसीव हुआ वो हम डाल दिए, पार्टिकुलर्स में डाल दिए कि हमें कौन कौन से एक्सपेंसेस बियर करने हैं, समझ गए कि कौन कौन से एक्सपेंसेस हमें बियर करने हैं। और स्टार्टिंग में हमने क्या लिखा था, रिसिप्ट। ये देखिए नंबर वन, रिसिप्ट में सिर्फ एक ही अमाउंट आएगा जो आपको स्टार्टिंग में। पीटी कैशबुक का मतलब है कि आपको जो है वो एक बार पैसे दे दिए जाते हैं कोई किसी भी बिजनेस में, आपको बोल दिया जाता है कि छोटे छोटे खर्चे जो है उन पे आप करते जाइए। तो रिसिप्ट में हम दिखा देते हैं कितना हमें पैसे मिला है और सारे खर्चे को अलग दिखा देते हैं। जैसे ये हो गया कन्वेयंस, कार्टेज, स्टेशनरी, सारे एक्सपेंसेस ऊपर लिखे हुए हैं, postage and telegram, wages, sundries, ये सारे। तो जो जो सेम प्रकार के उनको एक में डाल दिया। जैसे कार्टेज के दो दो अमाउंट था, जैसे कार्टेज में आ, दो दो अमाउंट दे दिया ऊपर, दो दो एक्सपेंसेस, तो दोनों को कार्टेज में ही डाल दिए। तो जितने सारे एक्सपेंसेस हैं सबको एक एक अलग अलग कॉलम बनाते जाते हैं, मतलब बढ़ते जाते हैं। और रिसिप्ट का सिर्फ एक क्यों, क्योंकि एक ही बार रिसिप्ट हुआ है और बाकी सारे पेमेंट का, और लास्ट में जो है वो हमारा बैलेंस जो है वो बच जाता है। जैसे स्टार्टिंग में कितना था, बीस हज़ार हमारा अमाउंट था, और सारे जो खर्चे हुए हैं उन टोटल उन खर्चे को कर दीजिए, और सारे खर्चों को जो है वो आए हैं सत्रह हज़ार दो सौ, यानी कि अट्ठाईस सौ मेरा अभी बैलेंस बच जाएगा। और अगर अट्ठाईस सौ आपका बैलेंस बच जाएगा तो सत्रह हज़ार दो सौ जो है वो आप फिर से ले लेंगे और आपका बीस हज़ार जो है वो मेंटेन हो जाएगा। मतलब समझे, इसमें यही है कि आपको जो है एक स्पेसिफिक अमाउंट दे दिया जाता है, बोला जाता है कि खर्चे करो, आप खर्चे किए बहुत सारे छोटे छोटे चीज़ों पे, फिर पैसा कुछ बच गया। अब जो बच गया आपका अट्ठाईस सौ, उसमें फिर से बीस हज़ार जो मेन अमाउंट है उसके तक जाने के लिए अब आप कितना लेंगे, अब आप सिर्फ सत्रह हज़ार दो सौ ही लेंगे। बस यही करना रहता, और कुछ भी पीटी कैशबुक में करना नहीं रहता, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं करना रहता आपका पीटी कैश बुक में, ठीक है। Okay, now I am coming again, sound is clear, one second, one second, I believe it is clear. Now next जो है कैश बुक आप देख लीजिए, पीटी कैश बुक ही हमेशा आता है। दूसरा अब आप देखिए B R S, bank reconciliation statement. देखिए क्या होता है, मैं एक कस्टमर हूँ, किसका, मेरा मान लीजिए बिजनेस है और मैंने बैंक अकाउंट खोल रखा है। तो अगर मैं बैंक अकाउंट खोल रखा हूँ तो बैंक जो है वो आपका पासबुक बनाती है, ठीक है, बैंक जो है वो पासबुक बनाती है और मैं घर पे कैशबुक बनाऊंगा, मैं एक बिजनेसमैन हूँ, मैं कैशबुक बनाऊंगा, ठीक। तो क्या होता है कि कभी-कभी जब आप मान लीजिए मैं तीस तारीख को गया अपना कैशबुक लेकर बैंक में, किस चीज़ के लिए कि देखो भाई मेरा जो कैशबुक में जितना अमाउंट मैं अभी तक मेंशन किया हूँ वो सारा मैं बैंक में भेजा हूँ, तो क्या मेरा बैंक में भी उतना अमाउंट है? तो पता चला कि बैंक में कम अमाउंट है। तो अब आप सोचने लगे कि कम क्यों है भाई, मेरे पास जितना रिसीव हुआ मैं उतना यहाँ पे पे किया था। फिर बाद में पता चला कि ओह जो आप पे किए थे वो डिजॉनर्ड हो गया था। तो बोले कि नहीं, यहाँ पे जब डिजॉनर्ड हो गया था मेरा तो कैशबुक तो पासबुक से मैच नहीं कर रहा, क्योंकि डिजॉनर्ड अगर बैंक में हो गया था, मुझे तो ये चीज़ का पता नहीं था, तो मेरा कैशबुक जो है वो ज़्यादा अमाउंट दिखा रहा है, हालांकि अमाउंट तो बैंक क्रेडिट लिया नहीं था। तो इससे प्रॉब्लम आती है। तो क्या कहती है बैंक, क्या कहती है कि एक बी आर एस प्रिपेयर किया जाए। बैंक रिकन्सिलेशन स्टेटमेंट क्या कहता है कि एक at a point of time आपका कैशबुक और पासबुक दोनों इक्वल होने चाहिए, और अगर कोई भी एरर है एरर क्या होगा, अमाउंट का ही एरर होगा। तो या अगर पासबुक को आप में आपको कम दिख रहा है तो पासबुक को ज़्यादा कर दीजिए या फिर कैशबुक को कम कर दीजिए ताकि पासबुक और कैशबुक दोनों सेम हो जाए। इतनी सी बात आपको होती है यहाँ पे पूरा बी आर एस मतलब समझिए किसी वजह से अब आप एक कस्टमर है बैंक के, आपका ये फ़र्ज़ है कि आप जो भी पैसे आप ले रहे हैं बिजनेस में उसका बैंक में डालते हैं, ये एज यूजुअल केस है। तो जो आप रिसीव कर रहे हैं, जो आप बैंक में डाल रहे हैं, मेरे पास रिसीव हुआ, मैं कैशबुक में मेंशन कर दिया कि मुझे इतना रिसीव हो गया और मैंने भेज दिया बैंक को कि मेरा बैंक भी इतना से बढ़ जाएगा। और अगर मान लीजिए कि बैंक उतना से नहीं बढ़ा, मतलब अगर वो चेक जो है वो डिजॉनर्ड हो गया तो बैंक तो वहाँ पे कम वैल्यू दिखाएगा। और अगर दोनों को हम इक्वल करना चाहेंगे कैशबुक पासबुक तो वहाँ पे पासबुक कम होगा। तो हमें क्या करना चाहिए, कैशबुक घटा देनी चाहिए या फिर हमें पासबुक और बढ़ा देनी चाहिए। ठीक, तो दो ही केसेज है और ये दोनों केसेज जो है वो क्वेश्चन खुद कहेगा कि वो बढ़ाना घटाना किसको है। ठीक, सीधे आते हैं क्वेश्चन पे। देखिए एक बार छोटी सी और टॉपिक्स मैं बता देता हूँ कि एरर्स क्यों आती है कैशबुक और पासबुक बनाने में। देखिए दोनों के अमाउंट में एरर इसलिए आती है क्योंकि कुछ कुछ चीज़ें हैं जो ऐसा होता है कि बैंक से इग्नोर्ड रहता है या फिर हम एज ए कस्टमर जो कैशबुक बनाते हैं हमसे इग्नोरेंट रहता है। जैसे मैंने कोई चेक इशू किया था कि चेक इशू किया कि इस किसी के नाम पे, तो मैं क्या करूँगा, मैं अपने कैशबुक से उसको क्रेडिट कर दूंगा, घटा दूंगा कि हाँ भाई इतना मेरा पैसा जो है वो बैंक से घटने वाला है। लेकिन पता चला कि बैंक अभी तक घटाया ही नहीं है, बैंक ने अभी तक पे ही नहीं किया। ठीक, तीस तारीख तक अभी पे ही नहीं किया। अब तीस तारीख को मैं गया अपने कैशबुक लेकर बैंक के पास, तो यहाँ पे क्या दिखाएगा, बैंक दिखाएगा कि आपका पासबुक अभी घटा नहीं है तो ये तो अभी ऊपर है। ठीक, लेकिन कैशबुक आपका नीचे दिखाएगा। क्यों? क्योंकि जब आप चेक इशू किए ना, सामने वाले को साइन करके दिए ना, तो आप कैश में घटा लिए कैशबुक में, क्योंकि कैशबुक में आप टोटल रिसिप्ट और टोटल पेमेंट का आप हिसाब रखते हैं कैशबुक में, और सेम आप अमाउंट का हिसाब रखवाते हैं बैंक में पासबुक के पास। तो जब आप पासबुक को मैच करने जाएंगे तो पासबुक ने तो पे ही नहीं किया। जैसे यही एरर का एक वजह हो सकता है कि आपने कैशबुक में लिख दिया कि हाँ मेरा घट चुका है, मैंने चेक दे दिया, और पासबुक क्या किया है वहाँ से बैंक बैंक पे ही नहीं किया, तो वहाँ पे बैंक ज़्यादा अमाउंट में दिखाएगा, आपका कैशबुक कम दिखाएगा। तो इन दोनों को इक्वल करने के लिए क्या करनी चाहिए, आप जो कैशबुक में पहले घटा चुके हैं उसको आप बढ़ा दीजिए, या फिर पासबुक जो बढ़ा हुआ है उसको घटा दीजिए। यही दो पॉसिबल है और दोनों में से कोई एक ही पूछेगा क्वेश्चन में। तो ये सारे प्रॉब्लम्स होती है एरर्स, मतलब ये एरर्स होती है किस लिए, इस वजह से होती है कि हो सकता है आपसे एरर हो जाए या बैंक से एरर हो जाए, और इस कारण से कैशबुक पासबुक मैच नहीं होते। देखिए एरर्स कैसे कैसे होते हैं। चेक आपने पे किया बैंक में, लेकिन बैंक अभी क्लियर किया ही नहीं है, तो आप तो कैशबुक में लिख चुके होंगे कि मैंने बैंक में तो चेक दे दिया, मेरा इतना बैंक में आ गया। अब बैंक में आया ही नहीं है तो आपका कैशबुक तो ज़्यादा दिख रहा है ना, तो आपको कैशबुक को घटाना चाहिए। इंटरेस्ट अलाउ कर दिया है बैंक, अब बताइए बैंक जो है आपको इंटरेस्ट अलाउ कर दिया, अब आपको उस दिन को पता ही नहीं था, कैसे पता चलेगा मुझे कि इंटरेस्ट कितना मिला है। अगर मान लीजिए पता भी है तो कैशबुक में अगर मैंने मेंशन नहीं किया तो क्या होगा, कैशबुक मेरा कम कम दिखाएगा और बैंक हमारा ज़्यादा दिखाएगा, क्योंकि बैंक में मुझे इंटरेस्ट मिला है। तो ये भी एरर का वजह है कि अगर डायरेक्टली बैंक जो है वो दे दिया और मुझे कुछ पता ही नहीं चला तो बैंक तो बढ़ा हुआ रहेगा, हमारा कैशबुक घटा हुआ रहेगा। कोई अगर बैंक ने चार्जेज घटा लिया तो मुझे पता नहीं चलता कि बैंक कब काटा क्या काटा, और कैशबुक हमारा उसमें से कटा नहीं रहता क्योंकि उसमें से हमें पर्सनली काटना पड़ता है। तो यहाँ पे भी एरर्स हो, हो सकता है जिसमें हमारा कैशबुक ज़्यादा दिखेगा, क्यों? क्योंकि बैंक चार्ज कर लिया, यानी कि बैंक ने घटा दिया और मैंने नहीं घटाया। तो ये सारे प्रॉब्लम्स है, सीधा आता है क्वेश्चन पे, इतने करने की जरूरत नहीं है आपको, सीधा आता है क्वेश्चन पे।
बिल्कुल ईजी है, कुछ भी आपको दिक्कत नहीं होगा। ये कैश बुक देख लिए, बी आर एस देख लेते हैं, वन सेकेंड, हाँ ये देखिए क्वेश्चन नंबर टू, वन पे भी आएंगे। Debit balance as per cash book. देखिए अब कैश बुक का बैलेंस दिया हुआ है, मतलब आप समझिए कि आप जो है वो चेक कर रहे हैं कैश बुक, ठीक, आप कैश बुक चेक कर रहे हैं। क्वेश्चन में दे दिया कि debit balance as per cash book, आपको बीआरएस बनाना है, यानी कि कैश बुक और पासबुक को इक्वल करना है। कुछ कुछ प्रॉब्लम्स है वो भी दिया हुआ है। पहले दे दिया कि बैलेंस, तो आप लिख लीजिए balance as per cash book, कहाँ लिख लीजिए नीचे अठारह लाख साठ हज़ार, ऐसे लिख लीजिए कि balance as per cash book अठारह लाख साठ हज़ार, ठीक। अब एरर्स देखिए क्या क्या हो सकता है। चेक इशू टू क्रेडिटर, आपने किसी क्रेडिटर को चेक इशू कर दिया, यानी कि आप अपने कैश बुक से माइनस कर लिए होंगे उतना अमाउंट, लेकिन बैंक अभी आपके अकाउंट से पैसा काटा ही नहीं है। तो जब आप बैंक के पास जाओगे अपना कैश बुक लेकर, तो बैंक क्या कहेगा कि आपका अभी भी अठारह लाख साठ हज़ार ही है, लेकिन आप क्या कहोगे नहीं नहीं मेरे पास तो पंद्रह लाख ही है। देखो भाई अपना जो है वो प्लस माइनस कर लो। तो अब आप सोचोगे किस में, कैश बुक में करूँगा पासबुक में, तो बोला कि तुम चेक किसका कर रहे हो, तो balance as per cash book, मैं कैश बुक को ही चेक कर रहा हूँ क्योंकि स्टार्टिंग बैलेंस कैश बुक है। तो कैश बुक में तुम क्या करोगे, मान लीजिए मैंने किसी को इशू किया कि आ, चेक, तो मैंने कैश बुक में लिख लिया यहाँ पे कि घट गया मेरा अमाउंट, बैंक अभी इस वहाँ से पेमेंट नहीं किया उस चेक का, तो बैंक में तो मेरा बैलेंस ज़्यादा दिखे, और दोनों के एक पॉइंट पे हम इक्वल करना चाहेंगे तो हमें पता चलेगा कि जो कैश बुक है वो हमारा घटा हुआ है। क्यों? क्योंकि हमने इशू की एंट्री कर रखी है कैश बुक की, चेक की, लेकिन बैंक अभी पे नहीं किया है। तो बैंक अगर पे नहीं किया है और हमको प्लस माइनस कैश बुक में करना है, क्योंकि हम कैश बुक को ही अभी देख रहे हैं, क्वेश्चन में जैसा दिया है कि बैलेंस एज पर कैश बुक, तो हमको कैश बुक को क्या करनी चाहिए, कैश बुक को हमें बढ़ा देनी चाहिए। क्यों बढ़ानी चाहिए? क्योंकि पासबुक पड़ा हुआ है, पासबुक से हमारा कोई बैलेंस घटा हुआ नहीं है, लेकिन जब हम कैशबुक मैच करें तो हमारा कैशबुक का तीन लाख साठ हज़ार कम दिखेगा। क्यों कम दिखेगा? क्योंकि हम जो है वो चेक को माइनस कर रखे हैं। माइनस क्यों कर रखे हैं? क्योंकि हम चेक इशू किए थे क्रेडिटर को। पासबुक क्यों बड़ा दिख रहा है? क्योंकि वो पे अभी नहीं की है बैंक ने। तो बैंक अगर पे किया ही नहीं है तो हमने कैशबुक से जो माइनस कर रखा होगा पहले उसको हम प्लस कर लेंगे। तो तीन लाख साठ हज़ार को क्या करेंगे, ऐड, यहाँ पर देखिए ऐड तीन लाख साठ हज़ार। ठीक है, इतना डीपली समझा दी। अब थोड़ा क्विक वे में चलते हैं। डिविडेंड रिसीव किया है बैंक डायरेक्टली और हमें कुछ भी पता नहीं है और हम कैश बुक बनाते हैं, तो हमारा बैंक तो बढ़ गया होगा, तो हम क्या कैश बुक को क्या करनी चाहिए, कैश बुक को भी दो लाख पचास हज़ार से बढ़ा देनी चाहिए, प्लस दो लाख पचास हज़ार, ये भी देखिए ये ऐड में है दो लाख पचास हज़ार। ठीक, अगला cheque deposited into bank for collection but not collected by bank up to this date. मान लीजिए मैंने बैंक में भेजा और चेक कि मेरा बैंक बढ़ जाए, मतलब जमा किया मैंने अपने बैंक में, लेकिन बैंक कलेक्ट अभी नहीं किया, बाद में किया, तो अभी अगर मैं मैच करने जाऊंगा तो मैं कैशबुक मेरा ज़्यादा दिखेगा और बैंक हमारा कम दिखेगा। क्यों कम दिखेगा? क्योंकि इस टाइम पे जैसे ही मैंने चेक डिपॉजिट किया, मैं इधर कैशबुक में लिख दिया कि मेरे बैंक में इतना अमाउंट आ चुका है, लेकिन बैंक में उतना अमाउंट नहीं आया है, समझ रहे हैं आप। तो अगर बैंक में उतना अमाउंट नहीं आ रहा है तो बैंक यानी कम दिख रहा है और हमें प्लस माइनस कहाँ करना है, कैशबुक में, क्योंकि स्टार्टिंग में लिख दिया है कि आप किसको चेक कर रहे हैं, आप कैशबुक को चेक कर रहे हैं, तो हमें क्या करनी चाहिए, कैशबुक में से सात लाख सत्तर हज़ार माइनस कर देनी चाहिए, वो भी दिखा देते हैं। ये देखिए लेस लेस में सात लाख सत्तर हज़ार माइनस में, समझ रहे हैं आप। अब आप बोलेंगे कैश में ही प्लस माइनस क्यों करो, तो, तो हम चेक किसको कर रहे हैं, बैलेंस दिया है कैश बुक का, तो प्लस माइनस कैश बुक में करेंगे, सिंपल सी बात। आगे ये देखिए बैंक जो है वो चार्ज काट लिया है और कैश बुक में हमें पता ही नहीं है, तो अगर बैंक ने चार्ज काट लिया यानी बैंक कम हो गया होगा, तो बैंक अगर कम हो गया होगा तो कैश बुक को भी हमें क्या करनी चाहिए, अगर हम दोनों को इक्वल करना चाहते हैं तो एक हज़ार से कम कर देनी चाहिए, तो ये लो भाई माइनस वन थाउजेंड, ये, ये भी देख लीजिए, ये भी लेस साइड में ही है, माइनस वन थाउजेंड। अगला क्या, a cheque deposited into bank was dishonoured, लेकिन हमें कुछ पता ही नहीं था। मैं चेक डिपॉजिट किया बैंक में तो मैं क्या कर लिया होगा, मैं एक लाख साठ हज़ार बढ़ा लिया होगा कैश बुक में, लेकिन बैंक बढ़ा ही नहीं, बैंक उसको डिजॉनर्ड कर दिया, मतलब पेमेंट लिया ही नहीं उसका। तो जब लिया ही नहीं तो हमारा अकाउंट वो कम दिखाएगा बैलेंस, जब हम कैश बुक पासबुक दोनों को एक साथ लाएंगे तो हमें इसको भी एक लाख साठ हज़ार घटा देनी चाहिए कैश बुक में से, तो एक लाख साठ हज़ार उसको भी माइनस कर दिया। आगे देख लेते हैं लास्ट वन, बैंक जो है वो हाउस टैक्स पे कर दिया है, लेकिन हमें कुछ भी पता नहीं था कि बैंक ने हाउस टैक्स पे कर दिया, तो बैंक तो घट गया होगा, तो हमें भी एक लाख पचहत्तर हज़ार से क्या होनी चाहिए, घट जानी चाहिए, क्यों, ताकि बैंक का अमाउंट और मेरा अमाउंट दोनों मैच कर जाए, एक लाख पचहत्तर हज़ार। जब आप ये सब प्लस माइनस चेक करेंगे तो आपको पता चलेगा कि तेरह लाख सत्तर हज़ार दो सौ पचास का अमाउंट बचा हुआ है आपका एज पर पासबुक, यानी कि जो आपका डिफरेंसेस दिख रहा था उसका इतना वजह है। Credit balance as per passbook, इतना पासबुक में आपका अमाउंट पड़ा हुआ है। और एरर्स कितने कितने सारे हैं, ये सारे एरर्स हैं जितने हैं, वन सेकेंड, ठीक है, सिंपली इतना ही इसमें, इसमें और कुछ है ही नहीं, बी आर एस में और कुछ है ही नहीं बस। तो एक क्वेश्चन ज़बरदस्त क्वेश्चन था बी आर एस का। और एक होता है कैशबुक वाला, ठीक है, तो कैशबुक वाला में मैं आपको क्लियरली बता दूं कि जितने एरर्स कैशबुक के होते हैं या जो भी एरर्स कैशबुक में मेंशन नहीं है या जो कैशबुक में होनी चाहिए थी वो सारे को कैशबुक में दिखाते हैं और बाकी को बी आर एस में। तो यही दो टाइप के क्वेश्चन पूछता है। फर्स्ट मैंने बता दिया आपको डायरेक्टली बी आर एस, और सेकंड जो पूछता है वो बी आर एस और प्लस कैशबुक। तो उसमें क्या करते हैं, जैसे इसमें जो ये प्रीवियस क्वेश्चन हम बनाए हैं उसमें जितने भी प्लस माइनस हो रहे थे सारे को प्लस माइनस कर दिया हमने, लेकिन एक क्वेश्चन जो पूछेगा यही दोनों में से कोई एक पूछ सकता है कि कैशबुक का एरर आप अलग दिखा दीजिए, तो कोई बात नहीं। कैशबुक का अगर ऐसा पूछा कि आप रेक्टिफिकेशन जो है वो कैशबुक का अलग दिखा दीजिए और फिर बी आर एस आप बना लीजिए, तो कोई दिक्कत नहीं है। कैशबुक में जितनी गलतियाँ होती है वो कैशबुक में दिखाएंगे और जो बाकी कैशबुक के अलावा गलतियाँ हैं उनको हम बी आर एस में दिखा देंगे। सिंपल यही काम है और कुछ काम नहीं करना। जैसे देखें क्वेश्चन देखिए, चेक जो था वो छब्बीस लाख अस्सी हज़ार का, पहले बैलेंस देख लेते हैं। बैलेंस क्या है, the bank statement showed a debit balance of forty one five one sixty. Bank statement के पास कितना जो है आपका बैलेंस है, पहले उसको ऊपर पढ़ दीजिए। According to the bank column of the cash book, cash book की बात करें, यानी आप कैश बुक देख रहे हैं कितना है, ओवरड्राफ्ट है आपका इक्यासी सौ चौबीस का। तो बताइए कैश बुक हमें अलग बनाना है, बीआरएस अलग बनाना है, तो कोई बात नहीं। अगर ओवरड्राफ्ट है यानी क्रेडिट बैलेंस है कैश बुक का, तो कैश बुक में बाई बैलेंस बीडी हम यहाँ दिखा दिए क्रेडिट साइड, ठीक। यहाँ पे बैंक कैश अकाउंट बना लेंगे और कैश से रिलेटेड सारे जो भी रॉन्ग एंट्रीज है वो कैश में हो जाएगा और बाकी सारे बीआरएस में। देख लीजिएगा, अभी पता चलेगा कौन कौन से कैश का है कौन नहीं है। Payment by cheque for thirty two thousand has been enter twice in the cash book. अब ये कैश बुक की गलती है, बिल्कुल कैश बुक में गलत हुआ है। उससे पहले एक और क्वेश्चन था ना, a cheque of twenty six lakh twenty eight thousand deposited on twenty nine September was credited by the bank on third October. अब बताइए इसको जब वो तीस सितंबर को हम बना रहे हैं, ये एंट्री हमको करनी है, ठीक है, तीस सितंबर को, लेकिन बोल रहा है कि बैंक ने गलती की है। क्या गलती की है? A cheque of छब्बीस लाख अस्सी deposited on twenty nine September was credited by bank on third December, third October. तो ये क्या, ये कैश बुक की है, एरर है? नहीं, ये तो बैंक की है, तो यहाँ को इसको हम कैश बुक में नहीं लेंगे। अब देखिए payment by cheque for thirty two thousand has been enter twice in the cash book. अगर कैश बुक में हम दो बार पेमेंट कर दिए तो ये किसमें गलती हुआ? कैश बुक में। तो कैश बुक में हमें क्या करनी चाहिए, बत्तीस हज़ार से रिसिप्ट कर लेनी चाहिए ताकि ये इक्वल हो जाए। समझ रहे हैं बात को? मैं दो बार उसको क्रेडिट कर दिया, किसी अमाउंट को पे ही किया ना तो क्रेडिट कर दिया, तो एक बार हम उसको डेबिट कर देंगे तो बत्तीस हज़ार हम डेबिट कर देंगे। ये देखिए टू पार्टी अकाउंट जो भी जो भी हम पे किए थे उसको बत्तीस हज़ार हम फिर वापस लेने डेबिट कर दिए। क्यों? क्योंकि दो बार हम उसको क्रेडिट कर रखे थे। अगला सुन लीजिए क्या बोल रहा है, ट्वेंटी नाइन सितंबर को the bank credited an amount of two lakh thirty four eight hundred received from a customer Neel, but advice was not received by Neel until first October two thousand nineteen. अब बताइए ये एरर किसका है? क्या ये कैश बुक में कुछ भी गलती हुई है? अब देखिए ये एरर जो है वो बैंक का है, कैश बुक का तो है नहीं, तो कैश बुक में इसका कोई भी एंट्री होगा? इसका कितना अमाउंट था, वेयर is that, yes दो लाख चौंतीस हज़ार का। बोल रहा है कि कोई भी हमें, but the advice was not received by Neel until first October. Bank में क्रेडिट हुआ है दो लाख चौंतीस हज़ार आठ सौ का, ठीक, कोई कस्टमर से मिला था हमें और हमें उस चीज़ का पता ही नहीं है, यानी कि हम क्या बनाते हैं, कैश बुक। तो क्या इसको हमको कैश बुक में दिखानी चाहिए थी? बिल्कुल ये एरर है कैश बुक का, बिल्कुल एरर है कैश बुक का। स्टार्टिंग से आप नहीं सुने ध्यान से, ये कैश बुक का ही एरर है। क्यों कैश बुक का एरर है? क्योंकि सामने वाला बैंक बढ़ चुका है, ठीक ठीक है, वो तो सही है, बैंक में तो कुछ भी गलत नहीं हुआ, वो क्रेडिट हो चुका है, तो वहाँ पे तो गलती हुई नहीं है, यानी कि ये बीआरएस में नहीं जाएगा, तो ये कहाँ जाएगा, कैश बुक में। सामने लिख भी दिया कि आपने जो है आपको इंटीमेशन मिला ही नहीं है अभी तक, तो जब आपको इंटीमेशन नहीं मिला यानी कि गलती आपकी, आपने मेंशन उसको नहीं कर रखा है, तो आपको मेंशन कर देनी चाहिए, यानी कि दो लाख चौंतीस हज़ार आठ सौ से आपको बढ़ जानी चाहिए। कैश बुक की गलती थी, दो लाख चौंतीस हज़ार आठ सौ से कस्टमर से रिसीप्ट था, उसको हमने दिखा दिया। अगला समझ में आया? ये बैंक सही रहेगा तो बैंक में छेड़छाड़, बीआरएस में छेड़छाड़ नहीं करेंगे, उसको सीधा कैशबुक में डालेंगे। अगर कैश सही है तो सीधे बीआरएस में। जैसे इसमें हम देखे थे कि छब्बीस लाख अस्सी हज़ार का हमने डिपॉजिट किया और गलत गलती किसकी है, बैंक की, क्योंकि वो बाद में उसको क्रेडिट माना तो बैंक समझे। ठीक, bank charges amounting eleven sixty has not been entered in the cash book. Cash book में भी इंटर्ड ही नहीं है, कोई चार्ज किया था बैंक, बैंक घट गया था और बैंक में एंट्री ही नहीं है, कैशबुक में एंट्री नहीं है, तो कैशबुक में एंट्री कर देते हैं, ग्यारह साठ से हटा हटा देते हैं इसको। तो ये देखिए भाई बैंक चार्जेस ग्यारह साठ से क्रेडिट साइड यानी घट गया कैश। बैंक क्रेडिट चालीस हज़ार टू नील इन एरर। अब चालीस हज़ार से बैंक ने नील को क्रेडिट कर दिया, हमारे कैशबुक की गलती है नहीं, ये तो बैंक की गलती है, तो ये बैंक अपना समझेगा, ये हमारी एंट्री नहीं है, तो इसको भी मैं नहीं लगा दिया। ये सारे बीआरएस के जिसमें मैंने नहीं लगा क्रॉस साइन लगा रखा है वो बीआरएस में जाएंगे। ठीक, अगला, अब bills of exchange for two lakh eighty thousand was dishonoured by Neel with his bank. ठीक है, डिजॉनर्ड हो गया यानी बैंक की गलती है। This was dishonoured on twenty eighth September but no entry has been made in the books of Neel. अब मैंने एंट्री नहीं की, डिजॉनर्ड पहले ही हुआ है, मुझे कर देनी चाहिए थी लेकिन मैंने एंट्री नहीं की, यानी कि मैंने कैशबुक में एंट्री नहीं की। पर्सनली अगर पूछ रहा है, यानी कि मैं तो कैशबुक बनाता हूँ, पासबुक तो बैंक बनाती है, तो मैंने एंट्री नहीं की, यानी कि दो लाख अस्सी हज़ार की हमें एंट्री कर देनी चाहिए थी। क्यों? क्योंकि ये डिजॉनर्ड हो चुका है, ये अमाउंट रिसीव नहीं हुआ है दो लाख अस्सी हज़ार का, तो डिजॉनर्ड हुआ है यानी कि वो घट जाएगा। हम एंट्री ही नहीं किए थे डिजॉनर्ड का, तो डिजॉनर्ड का हमने एंट्री कर दी। डिजॉनर्ड मतलब जो अमाउंट रिसीव नहीं होता, रिसीव नहीं होता, यानी कि क्रेडिट साइड, ये क्रेडिट साइड है और ये डेबिट साइड। डेबिट साइड मतलब जो भी रिसिप्ट होगा वो डेबिट साइड, और जो पे करना है दो लाख अस्सी हज़ार क्रेडिट साइड। क्यों गया मैं क्रेडिट साइड? क्योंकि डिजॉनर्ड हुआ, आप समझिए डिजॉनर्ड मतलब रिसीव ही नहीं हुआ था, रिसीव ही नहीं हुआ तो उसको हटा देंगे हम। अगला, चेक इश्यूड किया है तीस सितंबर तक but not presented for payment up to that date. ठीक है, मैंने कोई चेक इशू किया लेकिन बैंक पे ही नहीं किया, तो ये मेरी गलती है? नहीं, ये तो बैंक की गलती है, तो ये बैंक समझे। अब इतना समझ गए। अब जितने सारे हमने एंट्री कर रखी है, अब इन सारे एंट्रीज को जब आप प्लस माइनस करेंगे, मतलब बैलेंस करेंगे, तो आपको पता चलेगा कि ये आपका बैलेंस सीडी आएगा कितना, बाईस हज़ार चार सौ चौरासी balance as per cash book. यानी कि सारे कैश की जितनी भी गलतियां थी, जो जो गलती मैंने की थी बैंक ने नहीं की थी, तो वो कैश बुक में आ गई। अब balance as per cash book हम यहाँ पे दिखा दिए बाईस हज़ार चार सौ चौरासी। अब ये कैसा बैलेंस है? ये बैलेंस है ओवरड्राफ्ट। ओवरड्राफ्ट कैसे? अब बताइए, कैश बुक का डेबिट बैलेंस होता है, यानी कि जितना ज़्यादा डेबिट होगा उतना अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे डेबिट कम हुआ और क्रेडिट ज़्यादा हुआ, तब भी तो डेबिट साइड बैलेंस आया। ये समझ रहा आप? यहाँ पे ये मत समझिए कि ये डेबिट बैलेंस है, नहीं, नहीं ये क्रेडिट बैलेंस है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो डेबिट साइड क्रेडिट साइड है वो ज़्यादा है, तभी तो डेबिट साइड कम है और यहाँ पे बैलेंस है। अगर यहाँ पे बैलेंस आता मतलब ये ऊपर वाला अमाउंट कम होता इससे, ठीक है। तो दो लाख नवासी हज़ार दो सौ चौरासी क्रेडिट है और उससे कम लगभग दो लाख छियासठ हज़ार एंड समथिंग जो था, दो लाख छियासठ हज़ार ही आपका क्या रहा था, आपका क्रेडिट साइड आ रहा था, यानी क्रेडिट साइड कम है तो ओवरड्राफ्ट है। तो overdraft balance as per cash book अब हम लिख दिया, बीआरएस में सारा एंट्री करते जाएंगे। कैसे? आइए क्वेश्चन नंबर वन में, क्वेश्चन नंबर वन जो कि स्टार्टिंग में ही लिख दिया था कि चेक जो है छब्बीस लाख अस्सी हज़ार का डिपॉजिट हुआ है और क्रेडिट हुआ है बैंक ने, बाद में उसको क्रेडिट किया था। अगर बाद में वो क्रेडिट किया है यानी कि वो बढ़ा हुआ है, ठीक है। अब 30 सितंबर तक मैंने कलेक्ट नहीं किया तो नहीं किया तो उसको भी हम घटा देंगे, मतलब समझ रहे हैं। यहाँ पे साफ बोला कि वो जो है वो क्रेडिट कब किया है, credited by the bank on third October, यानी कि इकतीस तीस तारीख को जब हम अकाउंट बना रहे हैं तो उस तारीख को वो क्रेडिट नहीं किया था, तो हम तो उस तारीख को क्रेडिट मान लिए। क्यों? क्योंकि हम तो 29 तारीख को ही इसको हम डिपॉजिट कर दिए थे। तो जब आप 29 तारीख को डिपॉजिट किए होंगे तो आप इधर कैशबुक में छब्बीस लाख अस्सी हज़ार अट्ठाईस हज़ार बढ़ा दिए होंगे, तो उस चीज़ को अब क्या करना है आपको, अब उस चीज़ को घटा देना है। तो छब्बीस लाख अट्ठाईस हज़ार आपने घटा दिया, ठीक। तो टोटल करेंगे तो अब, अब टोटल कितना हो जाएगा, छब्बीस लाख पचास हज़ार चार सौ चौरासी। नहीं भी टोटल करेंगे तो कोई बात नहीं है, माइनस माइनस दोनों रहने दीजिए। ये ओवरड्राफ्ट बैलेंस है और ये फर्स्ट एंट्री। नेक्स्ट वन देख लीजिए जिस पे क्रॉस लगा है, और किसी पे क्रॉस लगा है, हाँ ये देखिए इस पे क्रॉस लगा है, यानी कि अभी बी आर एस में आता। ऑन सिक्स सितंबर बैंक क्रेडिटेड चालीस हज़ार टू नील इन एरर, नील को गलती से चालीस हज़ार वो एरर में क्रेडिट कर दिया, यानी गलती से नील को बढ़ा दिया, तो बैंक तो बढ़ गया होगा, तो हमको कैशबुक को भी क्या करनी चाहिए, चालीस हज़ार से बढ़ा देनी चाहिए। तो हमने क्या किया, चालीस हज़ार प्लस कर दिया यहाँ पे, ठीक, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन, और एक जो है वो यहाँ पे लगा हुआ है नो, यानी कि ये भी कैशबुक में नहीं बी आर एस का था। चेक इशू हुआ है तीस सितंबर तक, अभी तक पे नहीं किए हैं, तो अगर अभी तक हम पे नहीं किए हैं अपने बैंक, मैंने इशू कर दिया किसी को, ये लो मेरा चेक, और मैं कैशबुक में लिख दिया माइनस, अब बैंक ने उसको पे ही नहीं किया, यानी कि बैंक तो अभी भी ऊपर दिख रहा होगा, तो हमें भी इसको क्या, उससे मैच करने के लिए क्या करनी चाहिए, इसको भी ऐड कर देनी चाहिए ताकि हम भी ऊपर हो जाए। तो छब्बीस लाख बावन हज़ार भी ऐड कर दिया यहाँ पे, ठीक है, और नीचे चालीस हज़ार ऐड वो प्रीवियस वाला, तो टोटल जो आपका आएगा ओवरड्राफ्ट एज पर अब बैंक स्टेटमेंट इकतालीस हज़ार पाँच सौ सोलह, यानी कि अभी निगेटिव बैलेंस आएगा। समझ गए, हो गए, और कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, इतना इतना ही है आपका बी आर एस में। कितने मार्क्स के पूरा फुल मार्क्स करेंगे आप। खैर लौटते हैं हम उसी पे, और किधर गया, हाँ ये हो गया पूरा बी आर एस, आप समझ गए, इससे ज़्यादा पूछेगा नहीं, एक कैशबुक वाला एक बी आर एस वाला, उतना ही। आप डेप्रिसिएशन में सिंपल सा समझिए, यहाँ पे हम एसेट्स अकाउंट बनाते हैं। सिंपली मैं आपको बता दूँ, मैं यहाँ पे क्या हम लोग यहाँ पे क्या बनाते हैं, एसेट्स अकाउंट। तो एसेट्स अकाउंट मतलब क्या है, रियल अकाउंट। तो एसेट अगर बढ़ेगा तो वो किधर जाएगा, वो जाएगा डेबिट साइड, और अगर वो घटेगा, आइए नॉर्मल क्वेश्चन पे लेते हैं, अगर वो बढ़ेगा तो डेबिट साइड और अगर वो घटेगा तो वो क्रेडिट साइड। समझ गए, क्यों? क्योंकि एसेट अकाउंट हमको बनाना रहता है। यहाँ पे क्या है डेप्रिसिएशन में कि हमारा जो सामान है, जो एसेट है, मशीनरी है, उसका वैल्यू कुछ टाइम पे घटता जाता है और कुछ फिर कुछ घटने के बाद उसका वैल्यू बचता है, फिर घटता है एक साल के बाद फिर उसका वैल्यू बचता है। तो हम क्या करते हैं कि हम अर्ली हर साल साल भर पे हम बनाते हैं अकाउंट, मशीनरी अकाउंट, उसमें दिखाते हैं कि एक साल के बाद मेरे पास कितना डिप्रिसिएशन हो गया वैल्यू का और कितना उसका वैल्यू बचा हुआ है। जैसे डिप्रिसिएशन हो जाए तो उसका डेबिट साइड दिखाएंगे क्रेडिट साइड। क्रेडिट साइड क्यों? क्योंकि मशीनरी अकाउंट जो है एक एसेट अकाउंट है, एसेट बढ़ेगा तो इस साइड और अगर घटेगा तो इस साइड।
तो डेप्रिसिएशन किधर आना चाहिए, इस साइड, तो आ जाएगा इधर। और हम अर्ली बेसिस पे बनाते हैं, अगर जनवरी में हम स्टार्ट करते हैं ना, मान लीजिए ये जे है, जनवरी में स्टार्ट करते हैं तो दिसंबर में हम अंत करते हैं। आप क्वेश्चन में ऐसा नहीं कि जनवरी दिसंबर ही दे, वहाँ पे आपको दे सकता है मार्च और अप्रैल, मतलब मार्च में आप बंद कर देते हैं इकतीस मार्च को और एक अप्रैल को स्टार्ट करते हैं, तो इतना ध्यान रखिएगा। सिंपली आते हैं क्वेश्चन पे, कुछ भी यहाँ पे दिक्कत होने वाली नहीं है आपको। बोल दिया कि डिप्रिसिएशन जो है वो 2018 तक आप 10% लगाइए, किस पे, ओरिजिनल कॉस्ट पे, मतलब जो ओरिजिनल वैल्यू है उस पर, और बाद में जो 15% 2018 के बाद आप लगाइएगा और उस पर जो रिटर्न डाउन वैल्यू होगा, रिटर्न डाउन वैल्यू मतलब डिप्रिसिएशन लगाने के बाद जो वैल्यू बचेगा उस पर आपको अगले साल का डिप्रिसिएशन लगाना है, लेकिन जो मेन वैल्यू उस पर हर साल ही मेन वैल्यू पे डिप्रिसिएशन लगाना है 2018 तक, और उसके बाद जो भी घटता जाएगा वैल्यू उस पर। ठीक है, तो देखिए क्या होता है कि एक जनवरी को क्या है, फर्स्ट जनवरी 2015 को एक लाख साठ हज़ार का M S green channel purchase करते हैं एक मशीनरी। तो अगर आप सेकेंड हैंड मशीन आज परचेज किए हैं एक जनवरी को, तो एक जनवरी को आप एंट्री क्या करेंगे, ये एसेट आपके पास आया है तो एसेट अकाउंट बना रहे हो तो उसको डेबिट साइड आप दिखा दो कि एक लाख साठ हज़ार का मेरा आया है। और उस पर अगर आप कुछ खर्चे भी किए हो तो हमें पता है कि जो भी हम कैपिटल एसेट्स पे खर्चे करते हैं वो कैपिटल नेचर का होता है, वो कैपिटलाइज्ड हो जाता है, यानी दोनों एक ही हो जाते हैं। तो यहाँ पे टू बैंक अकाउंट लिख देते दो लाख भी तो दिक्कत नहीं होता, क्यों? क्योंकि खर्चा अगर आप कैपिटल एसेट्स पे कर रहे हैं एसेट्स पे, तो वो भी उसी में ऐड हो जाता है। तो दो लाख भी आप डायरेक्टली लिख सकते हैं टू बैंक अकाउंट यहाँ पे डायरेक्टली दो लाख। ठीक है, ये एक जनवरी की बात है। ठीक, और क्या होता है इसी साल सुन लीजिए, इसी साल अभी ईयर एंड नहीं होता है, स्टार्टिंग का इधर दिखाते हैं, एंडिंग का इधर दिखाते हैं। ठीक है, स्टार्टिंग का इधर, एंडिंग का इधर। आगे आते हैं, एक मशीनरी इसी साल फिर जुलाई में खरीदे हम अस्सी हज़ार का, ठीक, फिर से तो टू बैंक कर देते हैं। ठीक है, तो एक और एक जुलाई को टू बैंक हमने लिख दिया अस्सी हज़ार। अब, अब क्या होता है, अब हम, अब तो कुछ हुआ नहीं, अब तो हम ईयर एंड पे जाएंगे। क्यों? क्योंकि अभी इस साल कुछ नहीं हुआ, 2015 में और कुछ हुआ ही नहीं है। ये देखिए, फिर सीधी जो अगली बात थी वो 2017 की थी, तो हम 2015 का पहले हम बुक क्लोज कर लेते हैं। तो देखते हैं कि जब हम 2015 को दिसंबर को हम बुक क्लोज कर रहे हैं, यहाँ पे स्टार्टिंग तो यहाँ पे एंडिंग, तो हमें पता चला कि पहला जो है जो दो लाख का मेरे पास, उस पर कितना डिप्रिसिएशन लगाना है, दस परसेंट। क्वेश्चन में गिवन है दस परसेंट डिप्रिसिएशन, तो दो लाख का दस परसेंट बीस हज़ार, अस्सी हज़ार का दस परसेंट पूरे साल का आठ हज़ार, दस परसेंट आठ हज़ार। लेकिन क्योंकि ये जुलाई में खरीदा गया है तो इस पर कितने महीने का लगेगा, छः महीने का, तो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा चार हज़ार, यानी कि टोटल डिप्रिसिएशन आपका चौबीस हज़ार। अब आपका मशीन का वैल्यू कितना बचा होगा सोचिए, दो लाख का वो था, अस्सी हज़ार का ये था, तो दो लाख अस्सी हज़ार तो टोटल हम दिखा दिए कि ठीक है मेरा इतना था 2015 के अंत में, स्टार्टिंग में। और अंत में, अंत में आपका कितना वैल्यू बचा, अंत में इकतीस दिसंबर को आपका जो वैल्यू बचा बैलेंस शीट से एक लाख अस्सी हज़ार <coughs> आपका फर्स्ट का बचा, क्योंकि फर्स्ट पे बीस हज़ार डिप्रिसिएशन लग गया है तो कितना बचा एक लाख अस्सी हज़ार, और सेकंड पे चार हज़ार डिप्रिसिएशन लगा तो वो बच गया छिहत्तर हज़ार, यानी कि दोनों दो लाख छप्पन हज़ार बचा हुआ है। तो अगर ये इकतीस दिसंबर को दो लाख छप्पन हज़ार है तो ये एक तारीख को भी दो लाख छप्पन हज़ार ही रहेगा, ठीक है। तो एक अगले दिन जो है वो फिर से हम नया ईयर स्टार्ट किया दो हज़ार सोलह, उस दिन देखिए कि मेरा बैलेंस दो लाख छप्पन हज़ार है। अब हम दस परसेंट हमको पता है कि हम किस पे लगाते हैं, हमें लगाना है दस दस परसेंट दो हज़ार अट्ठारह तक, अभी तो सोलह ही चल रहा है ओरिजिनल कॉस्ट पे। तो ओरिजिनल कॉस्ट कितना है, दो लाख का है ये, और ये अस्सी हज़ार का, तो दो लाख का दस परसेंट बीस हज़ार, अस्सी हज़ार का दस परसेंट आठ हज़ार। अब आपको ऊपर चार हज़ार क्यों लिखा था, तो क्योंकि वो छः महीने का ही लगेगा ना, पिछले साल वो जुलाई में खरीदा गया, लेकिन दो हज़ार सोलह के स्टार्टिंग में डिप्रिसिएशन लगाने के बाद वो बच रहा था फुल वैल्यू, ठीक है, कुछ भी वैल्यू बचे। अब दो उसके बाद डिप्रिसिएशन के बाद बोला कि फिर से ओरिजिनल कॉस्ट पे लगा, तो ओरिजिनल कॉस्ट कितना है अस्सी हज़ार, और अब तो हमें बारह महीने का लगाना है, क्यों, क्योंकि बीच में तो ये खरीदा नहीं गया दो हज़ार सोलह के, ये तो स्टार्टिंग में दोनों मशीन है, तो दो लाख का दस परसेंट, ये दो लाख इसी पे हम लेंगे क्योंकि ये ओरिजिनल कॉस्ट पे था दो हज़ार अठारह तक, और अस्सी हज़ार का दस परसेंट आठ हज़ार, तो कितना हो गया अट्ठाईस हज़ार। अब अट्ठाईस हज़ार दो लाख छप्पन हज़ार में से घटा देंगे तो दो लाख छप्पन हज़ार हमारा बैलेंस शीट ही बचेगा जो अगले साल जाएगा, ठीक है। दो लाख छप्पन हज़ार से इस साल हमको क्लोज कर दिए, ठीक। तो दो लाख अट्ठाईस हज़ार फिर से हमारा अगले साल दो हज़ार सत्रह में स्टार्ट हो चुका है, और दो हज़ार सत्रह के सत्रह के सितंबर में लिखा है वहाँ पे, सितंबर के लास्ट में कि आप तीस हज़ार के और मशीन खरीद लिए हैं। तो अब बताइए अगर दो हज़ार सत्रह क्लोज होगा तो इस पर डिप्रिसिएशन कितने कितने मंथ का लगेगा, सिर्फ तीन महीने का लगेगा, क्यों, सितंबर में खरीदा गया तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर तीन महीने का इस पर डिप्रिसिएशन लगेगा, जो कि होगा सात सौ पचास रुपये, ठीक। अब क्या हुआ, दूसरा मशीन जो कि आपका अस्सी हज़ार का था उस पर डिप्रिसिएशन दस परसेंट आठ हज़ार पूरे ईयर का, और ये तो बीच में खरीदा गया है तो ये तीन महीने का। फर्स्ट वन जो है वो जुलाई में बिक गया, तो फर्स्ट वन अगर जुलाई में बिक गया तो अब आप बताइए कि उस पर जितना डिप्रिसिएशन लगा था और वो जितने में बिका और जितना का वो था वो सब चीज़ से हमें प्रॉफिट लॉस पता चलेगा। मान लीजिए दो लाख का वो था, वो तो क्वेश्चन में गिवन है कि दो लाख का था और क्वेश्चन में गिवन है कि आप एक लाख में बेचे हैं, तो दो लाख का था आप एक लाख में बेचे हैं तो आपको घाटा कितना हुआ, अब आप खुद सोचिए। अब आप बोलोगे नहीं एक लाख मेरा घाटा हो चुका है, लेकिन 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 अभी तक एक साथ को आप बेच दिए दो हज़ार सत्रह में, अभी तक उस पर डिप्रिसिएशन कितना लगा था आप ये चीज़ देख लीजिए, ठीक है। एक लाख में हम बेचे, क्वेश्चन गिवन है, बीस हज़ार तो शुरू में वो खत्म हो गया, बीस हज़ार, फिर से बीस हज़ार, चालीस हज़ार, और ये छः महीने फिर से यूज हुआ दो हज़ार सत्रह में, तो कितना हो गया दस हज़ार और, तो बीस बीस दस पचास हज़ार वो खत्म हो चुका था, यानी वो था डेढ़ लाख का ही, और बिका कितना में एक लाख में, यानी पचास हज़ार का हमारा लॉस हो गया। वो हमने दिखा दी कि एक लाख का मेरा था, पचास हज़ार हमारा लॉस हो गया, ठीक है। और उस पर इस साल का डिप्रिसिएशन दस हज़ार लगा है और आठ हज़ार जो है वो मशीनरी टू पे लगा है, और जो नया हम मशीनरी थ्री खरीदे उस पर सात सौ पचास लगा है, और अठारह हज़ार सात सौ पचास टोटल डिप्रिसिएशन लगा, और जो बैलेंस बच गया वो नवासी हज़ार दो सौ पचास, और मशीन वन तो ख़त्म हो चुकी है तो वो ख़त्म हो गई। मशीनरी वन कौन खत्म हुई, जो कि दो लाख में खरीदी गई थी, ये गिवन है क्वेश्चन में कि सितंबर इसको जो है आप जुलाई में दो हज़ार सत्रह में बेच दिए, ठीक है। तो बैलेंस जो है नवासी हज़ार दो सौ पचास इस साल बचा हुआ है। अब देखिए अब बोला तो क्या था कि 2018 से आपको डब्ल्यू डी भी यूज करना है, यानी कि जो इसका वैल्यू ये है ना, इसी पे डिप्रिसिएशन आपको लगाना है। पिछले साल जो वैल्यू बचा था तीनों का, उसी पे जो है आपको डिप्रिसिएशन लगाना है। तो साठ हज़ार तो किसका वैल्यू था, साठ हज़ार जो है अस्सी हज़ार का वाला आप खरीदे थे उसका साठ हज़ार बचा था। क्यों? क्योंकि बीस हज़ार डिप्रिसिएशन में लग गया था। इसका कैसे लग गया था, पिछली बार आप कितना लगाए थे, पिछली बार आप लगाए इस पर चार हज़ार फर्स्ट टाइम, फिर कितना आठ हज़ार, तो आठ चार बारह, फिर कितना लगाए आठ हज़ार, तो बीस हज़ार, बीस हज़ार तो जा चुका था। तो इसका वैल्यू कितना था, इसका वैल्यू साठ हज़ार है। और दूसरे जो तीस हज़ार में आप खरीदे थे इसका वैल्यू कितना बचा हुआ था, इसका वैल्यू था उनतीस हज़ार दो सौ पचास, इतना ही तो बचा था। क्यों? क्योंकि सात सौ पचास तो डिप्रिसिएशन लगा था। अब इस पर आपको डिप्रिसिएशन लगाना है पंद्रह परसेंट, तो इस पर जब आप पंद्रह परसेंट डिप्रिसिएशन लगाओगे तो साठ हज़ार का पंद्रह परसेंट आप लगाओ और, और कितने का, पूरे पूरे का लगाओगे, पूरे, क्योंकि ये इकतीस बारह दो हज़ार अठारह तक लगाना है, तो कितना आएगा आपका नौ हज़ार, पंद्रह परसेंट लगाओगे तो ठीक। अब पंद्रह परसेंट उनतीस हज़ार दो सौ पचास पे लगाओ तो कितना आ जाएगा forty three eighty seven point five, ठीक। तो इतना हम माइनस कर देंगे किसमें से, साठ हज़ार में से उनतीस हज़ार दो सौ पचास में से, तो कितना बच जाएगा ये इक्यावन हज़ार और ये चौबीस हज़ार आठ सौ बासठ जो जाएगा नेक्स्ट ईयर में, टोटल होकर नवासी हज़ार दो सौ पचास, और आपका जो है वो यहाँ पे आंसर हो जाता है, कहानी खत्म। पूरा डिप्रिसिएशन लगा दिया, उनका बैलेंस बच गया, कुछ भी नहीं था। अब आप पूछेंगे कि क्या ये करना जरूरी, देखिए ये अगर दस मार्क का क्वेश्चन रहता है तो एक से दो मार्क्स आपके इस वर्किंग नोट के मिलते हैं। अगर आपने वर्किंग नोट किया, अगर हम सही, अगर आपने वर्किंग नोट किया तो आपको नंबर मिलेंगे ही मिलेंगे, एक दो मिले मिलेगा ही मिलेगा। तो वर्किंग नोट आप अलग से भी दिखा सकते हैं, अगर नहीं भी दिखाएंगे यहाँ पे क्लियर सब कुछ दिख भी रहा है तो इस पर भी नंबर मिल जाते हैं। तो डिप्रिसिएशन का एक अच्छा क्वेश्चन था। दूसरा एक अच्छा क्वेश्चन देख लेते हैं, बहुत आसान है, इसमें आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि कोई भी दस हज़ार दस लाख का एक अमाउंट का मशीनरी है और वो दस साल तक डिप्रिशिएट होती है, ठीक है, रिसीडुअल वैल्यू नहीं बचता। तो फॉर्मूला क्या था, cost minus residual value by number of years. तो कॉस्ट दस लाख माइनस जीरो, क्योंकि कुछ भी रिसीडुअल वैल्यू नहीं है, डिवाइडेड बाई टेन, तो डिप्रिसिएशन कितना आया एक लाख। और ये कितने के लिए पूछ, कितने साल के लिए पूछ रहा है, चार साल के लिए। तो अगर चार साल के लिए ऐसे ही चलाएं स्ट्रेट लाइन पे तो कितना हो जाएगा डिप्रिसिएशन, चार लाख। तो चार साल के बाद आपका कितना अमाउंट बचेगा, तो दस लाख में से आप चार लाख हटा देंगे, तो एक लाख इंटू चार, क्योंकि एक लाख पर ईयर लग रहा है, तो आपका छः लाख बच जाएगा। चार साल के बाद आपका छः लाख बच गया, ठीक है, छः लाख बच गया। At the end of the fourth year, अब इसके बाद क्या हुआ, ये चालीस हज़ार से बढ़ गया चार साल के बाद, तो फिर ठीक है इसमें हम चालीस हज़ार और ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए छः लाख प्लस चालीस हज़ार ऐड किया तो कितना हो गया छः लाख चालीस हज़ार। अब क्या बोला, रिमेनिंग यूजफुल लाइफ जो है वो आठ साल का है और अभी भी कुछ भी नहीं दिखा कि रिसीडुअल वैल्यू क्या है। तो रिमेनिंग अगर आठ साल का है तो डिवाइडेड बाई एट कर देंगे, तो छः लाख चालीस हज़ार डिवाइडेड बाई एट तो कितना आ जाएगा, अस्सी हज़ार आपका डिप्रिसिएशन आ जाएगा फिफ्थ ईयर का। कहानी खत्म। और ये भी अगर सिक्स ईयर के लिए पूछ दे तो इंटू सिक्स कर देंगे और ये डिप्रिसिएशन का अमाउंट आ जाएगा, सिंपली डन। और डिप्रिसिएशन भी क्विकली हो गया, हाँ December 23 ये भी हो गया। अब अब देखिए आप डेप्रिसिएशन टोटल हो गया, क्विकली देखते हैं, इतना भी देख लेंगे तो आप जो है वो एग्जाम में अच्छे कर पाएंगे। Rectification of error, one second ऊपर ले लेता हूँ। अब रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर में, आ, सबसे पहले आपको समझा देता हूँ क्विकली कि टर्म्स कितने आते हैं। तो देखिए एक होता है error of principle. Error of principle आता है, मान लीजिए कोई भी आप एंट्री करते हैं तो बहुत सारे वहाँ पे एरर्स आते हैं, उनको हमको रेक्टिफाई करनी रहती है। तो जो गलतियाँ हैं वो कैसे कैसी हो सकती है, आपकी गलतियाँ जो है वो हो सकती है error of principle. Error of principle मतलब नाम में आपने गलती कर रखा है, करना था राम को डेबिट, आपने श्याम को डेबिट कर रखा है। तो भाई जब आप ट्रायल बैलेंस बनाएंगे तो उस पर कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं, वो तो डेबिट क्रेडिट पे बनता है। तो राम को भी डेबिट करेंगे तो डेबिट में दस हज़ार बढ़ेगा, श्याम को भी डेबिट करेंगे तो डेबिट में दस हज़ार बढ़ेगा। यानी कि आपको करना चाहिए था राम को डेबिट, आपने श्याम को डेबिट किया, ट्रायल बैलेंस को, को कोई दिक्कत होगा नहीं, क्योंकि वैल्यू वही दिखेगा, दोनों डेबिट साइड ही है। तो एरर ऑफ प्रिंसिपल मतलब नेम का ही जो एरर होता है वो। एरर ऑफ ओमिशन, अगर कोई ट्रांजेक्शन आपने इग्नोर कर दिया, लिखा ही नहीं, तो क्या होगा, आपने लिखा ही नहीं तो वो तो खत्म हो गया, उसका डेबिट भी नहीं क्रेडिट भी नहीं, तो इससे क्या होगा, ट्रायल बैलेंस तो मैच करेगा ही करेगा, it will not affect trial balance. मतलब आपको जो एंट्री करनी थी आपने एंट्री नहीं की। फर्स्ट में क्या था, आपने एंट्री की, नाम कुछ और लिखना था, कुछ और आपने लिख रखा, डेबिट ही करना था, आपने डेबिट ही किया है लेकिन कुछ और नाम लिख दिया, तो ट्रायल बैलेंस एग्री कर जाता है वहाँ पे। Error of commission, main error यही है, आपको लिखना था बीस रुपये डेबिट में, आपने लिखा दस रुपये डेबिट में, आपको क्रेडिट करना चाहिए था राम को, आपने डेबिट कर दिया राम को। तो ऐसे ऐसी चीज़ें जिसमें आप रॉन्ग बैलेंसिंग कर रहे हैं, रॉन्ग साइड डाल दे रहे हैं, रॉन्ग अमाउंट डाल दे रहे हैं, रॉन्ग अकाउंट को क्रेडिट कर दे रहे हैं जबकि उसको डेबिट करनी चाहिए थी, तो ये सारी जो है डबल रिकॉर्डिंग कर दे रहे हैं, तो ये सारे क्या हैं, आ, ये सारे ऐसे ऐसे एरर्स हैं जिसमें रॉन्ग अमाउंट रॉन्ग अकाउंट मतलब उल्टी पलटी कर दे रहे हैं आप, कम ज़्यादा कर दे रहे हैं, तो ये हो गया एरर ऑफ कमीशन, जो मेन होता है एरर। कंपेंसेटिंग एरर एक ऐसा एरर होता है जिससे सामने वाली एरर छुप जाती है, तो उसे कहते हैं कंपेंसेटिंग एरर। ऐसे एरर से क्या होता है, ट्रायल बैलेंस इससे भी एग्री कर जाएगा, अफेक्ट नहीं होगा, ठीक है। जिसको क्रेडिट करनी चाहिए थी किसी और को क्रेडिट कर दिए तो उस, उस केस में जो है वो आ जाता है। खैर सस्पेंस अकाउंट, अब अब देखिए क्या होता है कि ट्रायल बैलेंस जब आप बना लेते हैं तो उसके बाद कुछ एरर्स आपको पता चलता है कि ट्रायल बैलेंस के बाद मेरी एरर है, तो उस एरर को रेक्टिफाई करने के लिए हम क्या खोलते हैं, सस्पेंस अकाउंट, बस सिंपल। अब एक पॉइंट, जो भी एरर्स ट्रायल बैलेंस से पहले होगी, यानी कि मान लीजिए मुझे, मैंने जर्नल में पोस्ट ही नहीं, पोस्ट ही कर रहा था जनरल अकाउंट में और वो एरर आ गई, तो उसको हम क्या करेंगे। अब बताइए, अभी डबल एंट्री की एरर हुई नहीं है, एक ही एंट्री की एरर हुई हो, मान लीजिए डबल एंट्री में एरर नहीं, सिर्फ एक एंट्री में एरर, मतलब डेबिट क्रेडिट करनी चाहिए थी, सिर्फ डेबिट में प्रॉब्लम, तो आप क्या करेंगे वहाँ पे, तो जो डेबिट करनी चाहिए था आपको उसको सिर्फ आप बढ़ाकर डेबिट कर देंगे, क्रेडिट को छुएंगे भी नहीं। क्यों? क्योंकि अभी आप ट्रायल बैलेंस नहीं बनाए हैं। तो क्या करेंगे, एक ही अकाउंट को पकड़ेंगे जो गलत है और उसको हम अगर बढ़ाना होगा तो बढ़ा देंगे, अगर उसका क्रेडिट नेचर है और वो अगर कम क्रेडिट हुआ तो उसको और ज़्यादा क्रेडिट कर देंगे, कहानी खत्म। यहाँ पे सस्पेंस अकाउंट नहीं क्रिएट करेंगे, क्यों? क्योंकि इस ट्रायल बैलेंस के पहले की एरर्स हैं।
डायरेक्टली आप लिख देंगे कि हाँ डेबिट और कर दो, और अगर क्रेडिट कम रखा है तो क्रेडिट और कर दो, ऐसा। स्टेज टू, अगर आपने ट्रायल बैलेंस बना रखा है, ठीक है, लेकिन आपने फाइनल अकाउंट नहीं बना रखा, मतलब पी एंड एल और बैलेंस शीट नहीं बना रखा, तो उसके लिए आप सस्पेंस अकाउंट यूज कर लेंगे। जैसे कि देखिए बोल दे कि परचेज जो है वो घट गया है, तो पिछले में आप क्या लिख रहे थे कि सीधे परचेज को डेबिट कर दीजिए, क्योंकि उसका डेबिट बैलेंस है, डेबिट कर देंगे तो वो बढ़ जाएगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, परचेज को तो डेबिट करेंगे, सस्पेंस को दिखा दीजिए कि दूसरा अकाउंट जो इसमें इन्वॉल्व होगा वो सस्पेंस अकाउंट होगा, क्योंकि क्योंकि ये सस्पेंस अकाउंट के बाद की दिक्कतें हैं, पहले की नहीं है। सस्पेंस अकाउंट खुल चुका था तो अब आप सस्पेंस अकाउंट वहाँ पे यूज करेंगे। समझ रहे हैं बात को। कोई भी एरर, मान लीजिए अगर परचेज को घटाना था तो पहले में आप क्या कर रहे थे, सीधे परचेज को रिड्यूस कर दिए, क्रेडिट कर दिए, लेकिन यहाँ पे परचेज को क्रेडिट करेंगे लेकिन डेबिट यहाँ पे आपको करना पड़ेगा सस्पेंस अकाउंट को, इतना याद रखिएगा। और दूसरा जो है वही है, सस्पेंस अकाउंट को ही डेबिट क्रेडिट करेंगे, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखिएगा जो भी नॉमिनल अकाउंट्स होंगे, नॉमिनल नेचर के जो भी आइटम्स, उसके लिए आप यूज करेंगे क्या, P and L adjustment account, ये यूज करेंगे। मान लीजिए सेल को क्रेडिट करना चाहिए था तो आप सस्पेंस को डेबिट कर दीजिए और सेल्स को क्रेडिट कर दीजिए, और सेल्स की जगह पे जो आप क्रेडिट करें उसको पी एंड एल एडजस्टमेंट वहाँ पे लिख दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सेल्स नहीं लिखिए, परचेज नहीं लिखिए, इनकम नहीं लिखिए, एक्सपेंस नहीं लिखिए, वहाँ पे सिर्फ पी एंड एल एडजस्टमेंट, चाहे वो क्रेडिट हो या डेबिट हो। सिंपली आपको दिखा देते हैं क्वेश्चन। हाँ देख लीजिए, इसके लिए हम क्या करते हैं, पहले करेक्ट एंट्री फिर रॉन्ग एंट्री, और आपका जो है वो सब कुछ फिर बन जाती है, ठीक है। जो रॉन्ग एंट्री में डेबिट रहता है वो राइट साइड में आके क्रेडिट हो जाता है, करेक्ट एंट्री में आके क्रेडिट हो जाता है, इतना याद रखिएगा। तो देखिए, credit sale of 400 to Trivedi company was posted to the credit of their account. पहले आप ये सोचिए क्रेडिट सेल के त्रिवेदी को तो आप क्या जनरल एंट्री पास करेंगे, Trivedi account debit, Trivedi account debit to sales, यही तो एंट्री पास करेंगे, करेक्ट एंट्री। लेकिन रॉन्गली क्या हो गया है, आप क्रेडिट कर दिए हैं किसको, त्रिवेदी को, टू त्रिवेदी आप कर दिए हैं। तो ये रॉन्ग साइड वाला जब राइट साइड आएगा तो ये टू त्रिवेदी है और इधर आ जाएगा तो बाई त्रिवेदी हो जाएगा। मतलब समझ रहे हैं आप, त्रिवेदी इधर डेबिट है और उधर क्रेडिट है, तो ये क्रेडिट वाला इधर आएगा तो ये भी तो डेबिट हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, त्रिवेदी जो है वो दो बार मतलब बढ़ जाएगा त्रिवेदी। आप समझने की कोशिश कीजिए क्या होगा कि त्रिवेदी इधर डेबिट साइड में है, Trivedi account debit, real entry क्या पास होनी चाहिए, रियल एंट्री डेबिट होनी चाहिए। त्रिवेदी को हम सेल के क्रेडिट में, तो त्रिवेदी टू सेल्स। अब गलती हो गया कि हम उसको कर दिए टू टू त्रिवेदी, मतलब जो डेबिट होना चाहिए उसको क्रेडिट कर दिए। तो जब इसको हम क्रेडिट कर दिए तो इधर अगर हम लाएंगे तो ये त्रिवेदी यहाँ पे डेबिट हो जाएगा। तो जब ये डेबिट हो जाएगा, अब ये ऑलरेडी से डेबिट है तो ये अमाउंट तो दुगना हो गया त्रिवेदी का, तो ठीक है त्रिवेदी का हम दुगना कर दिए, त्रिवेदी अकाउंट डेबिट 800। अब सारे चीज़ें हम आपको समझा देते हैं। टू सेल्स, ये तो सेल्स जो है वो सेल्स रहेगा, लेकिन मैं क्या बोला था पहले के बार कि अगर ट्रायल बैलेंस अगर ये पहले एरर है, जैसे क्वेश्चन बोल रखा है कि ये जो है वो ट्रायल बैलेंस से पहले का एरर है, तो मैं बोला था कि जो अकाउंट इम्फेक्ट हो रहा है, जिसको बढ़ाना या घटाना चाहिए, उसको आप बढ़ा दो और बाकी वाले उससे कुछ आपको लेना देना नहीं है। तो सिंपली आप क्या करोगे, लिख दीजिए, कोई एंट्री मत पास कीजिए। और अगर बिफोर ट्रायल बैलेंस है तो आप लिख दीजिए कि डेबिट त्रिवेदी विद 800, कहानी खत्म। और अगर ये ट्रायल बैलेंस खुल रखा है तो आप क्या करेंगे, तो जब ट्रायल बैलेंस खुल रखा है तो मैं क्या बोला था कि बढ़ा तो दिए वो ठीक है, सामने वाले के लिए क्या करना, सस्पेंस अकाउंट खोल देना। तो यहाँ सेल्स पे क्या करेंगे आप, आप यहाँ पे सस्पेंस अकाउंट खोल देंगे। तो त्रिवेदी टू क्या कर देंगे, सेल्स अकाउंट और अमाउंट 800, क्यों, क्योंकि त्रिवेदी पहले से 400 था और एक क्रेडिट गलती से हुआ है वो भी इधर आकर डेबिट हुआ तो वो भी 400, तो 800 और सस्पेंस अकाउंट हो गया। अब यहाँ पे देखिए, अब सस्पेंस अकाउंट तो खुल चुका है, तो जब अगर सस्पेंस अकाउंट खुल चुका है तो कुछ अब करना ही नहीं। अब अगला पूछा कि कितना फाइनल अकाउंट के बाद अगर एरर हुई है तो, तो मैं आपको बोला था कि फाइनल अकाउंट के बाद जो है वो जो भी सारे एरर्स आएंगी, जो भी एरर्स आएंगी उसको आपको पी एंड एल एडजस्टमेंट में डालना है। कब, जब वो नॉमिनल अकाउंट के हो। अगर वो नॉमिनल अकाउंट के नहीं है तो वो जाएंगे सीधा पी सस्पेंस में ही। तो यहाँ पे अगर आप सोच रहे हैं कि ये सेल्स जो है वो नॉमिनल है तो उसको मैं डाल देता हूँ। देखिए क्वेश्चन बोला कि क्रेडिट कर दिया है दियर अकाउंट, मतलब त्रिवेदी को क्रेडिट कर दिया है और सेल्स तो ऑलरेडी क्रेडिट नेचर का ही होता है, टू सेल्स, समझ रहे हैं आप। तो सेल्स के बारे में कुछ भी नहीं बोला था, यानी कि सेल्स जो है वो करेक्टली पास था। तो टू सेल्स और इधर सेल्स आएगा तो बाई सेल्स, तो ये और ये सेल्स तो वैसे भी खत्म हो जाना था। राइट एंट्री और रॉन्ग एंट्री क्या हुआ था, राइट एंट्री आपको करना चाहिए था त्रिवेदी टू सेल्स, और आपने क्या किया, टू सेल्स तो वो तो है ही, गलती कहाँ हुआ, दियर अकाउंट यानी कि टू त्रिवेदी आपने कर क्रेडिट कर रखा है, यहाँ पे लिख रखा है। तो जब आप दो दो को क्रेडिट किए, टू सेल्स भी क्रेडिट कर दिए और टू त्रिवेदी भी, तो इधर सेल्स है और इधर भी सेल्स है, तो ये ये भी डेबिट, ये क्रेडिट साइड है और ये भी ये डेबिट साइड है, तो ये डेबिट साइड वाला क्रेडिट साइड आएगा तो दोनों कट जाएंगे सेल्स, और बचा कौन, सिर्फ त्रिवेदी क्रेडिट साइड, और इधर आएगा तो त्रिवेदी डेबिट साइड, तो सिर्फ त्रिवेदी बढ़ा हुआ है और कुछ भी क्रेडिट नहीं हुआ था, कुछ भी क्रेडिट नहीं तो सस्पेंस अकाउंट, तो सस्पेंस अकाउंट खोल दिया। अगर वहाँ पे सेल्स बच जाता तो वहाँ पे पी एंड एल एडजस्टमेंट लिख देते। तो पता चला आपको बिफोर ट्रायल बैलेंस कुछ भी नहीं करना था, तो जो आपको एरर है उसको आप बढ़ा दिए, कुछ भी एंट्री नहीं किया, सीधे लिख दिए कि डेबिट कर दो भाई 800 से और बढ़ा दो। दूसरा में पता चला कि सस्पेंस अकाउंट खोलना था तो हमने सस्पेंस अकाउंट खोला और बढ़ा दिया। तीसरे में भी पता चला कि आफ्टर फाइनल अकाउंट है तो P and L adjustment use करना है नॉमिनल के लिए, अगर नॉमिनल नहीं है तो सस्पेंस अकाउंट, तो सस्पेंस अकाउंट। वहीं दूसरा में देख लीजिए, दूसरा क्या है, पहला हो गया, दूसरा purchase of 420 from Mantri and company. पहले इतना समझ लीजिए, राइट एंट्री क्या होनी चाहिए, परचेज किए हैं आप, तो जब आप परचेज किए तो purchase to Mantri and company 420, और गलती आपने क्या की, आपने सेल मान लिया कि आपने सामने वाले को सेल किया है, pass through sales day book as 240 की, वो जो है वो सेल मान लिया आपने, परचेज किया था और आपने सेल माना और वो भी कम अमाउंट से। तो ये देखिए सेल कितना माना, Mantri and company to sales 240। अब मैं क्या बोला था कि इसको आपको इधर लाना है, तो मान लीजिए मंत्री एंड कंपनी डेबिट है, यहाँ पे क्रेडिट है और ये रॉन्गली में डेबिट है, तो इसको जब आप यहाँ लाओगे तो ये भी तो क्रेडिट हो जाएगा, ये इधर डेबिट है तो इधर आ जाएगा तो क्रेडिट, तो क्रेडिट साइड में ये और 240 ऐड हो जाएगा, ठीक है, 240 ये ऐड हो गया।
अब ये टू सेल्स है, इधर जाएगा तो बाई सेल्स यानी कि डेबिट हो जानी चाहिए, तो ठीक है उसको भी इधर डेबिट में लिख दीजिए, डेबिट साइड क्या कितना 240। तो अब आप सोचिए कि सेल्स डेबिट हो गया, इधर क्रेडिट में था, इधर इधर आया तो डेबिट में, तो सेल्स भी डेबिट, परचेज भी डेबिट और टू मंत्री मंत्री भी क्रेडिट, कितना से 600 कितना हो गया 660 हो गया, ये टोटल 660। और ऊपर भी देख रहे हैं कि हम 660 हो गया, यानी कि रॉन्ग एंट्री को हम राइट एंट्री में ला देते हैं रिवर्स करके इसका साइड, तो वो हो जाता है हमारा रेक्टिफाइड एंट्री। तो अब आप रेक्टिफाइड एंट्री देख लीजिए क्या होगा। तो रेक्टिफाइड एंट्री आपका होगा सेल्स अकाउंट डेबिट, समझ रहे हैं क्यों, क्योंकि मैं क्या बोला था कि एक अकाउंट में अगर दिक्कत हो तो उसको सिंपली आप लिख दीजिए स्टेटमेंट, अगर बिफोर ट्रायल बैलेंस है तो और स्टेटमेंट लिखकर करेक्ट कर दीजिए। लेकिन यहाँ पे क्या है, एक एंट्री में गलती नहीं है, दो दो तीन तीन में गलती है, तो सीधा सिंपल जैसे एंट्री है वैसे उतार देंगे। Sales account debit, purchase account debit, कहाँ कहाँ से, यहाँ से सेल्स अकाउंट डेबिट, ये परचेज अकाउंट डेबिट और टू मंत्री एंड कंपनी पूरा 660, ठीक। और अगर यहाँ पे अगर सस्पेंस अकाउंट भी खोलना है तो कहीं पे कुछ बचा थोड़े ना कि आप सस्पेंस अकाउंट खोलोगे, मतलब आप समझिए सस्पेंस अकाउंट कब खुलता है, जब कोई एक अकाउंट में एरर हो और सामने वाला सब कुछ सही हो। यहाँ पे तो देख रहे हैं कि सारे में गलती है, ठीक। तो सेल्स अकाउंट यहाँ पे भी डेबिट आफ्टर सस्पेंस अकाउंट और परचेज भी डेबिट, टू मंथली क्रेडिट हो गया। अब तीसरा देखिए परचेज सेल्स जो दोनों जो है नॉमिनल आइटम है, वो बोला था कि अब जब फाइनल अकाउंट बनाएंगे तो इन दोनों के लिए आप पी एन एल एडजस्टमेंट यूज करेंगे, तो परचेज भी डेबिट और सेल्स भी डेबिट, तो दोनों को आप P N L adjustment use कर लीजिए, दोनों का अमाउंट जोड़ दीजिए 660 टू मंथली 660, खत्म। अब कुछ बचा ही नहीं। और ये जो सामने वाली है ये ईजी है, आप देख लेंगे तो आपको ईजिली ये बन जाएगा। कुछ भी नहीं करना, आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ करेक्ट और इनकरेक्ट एंट्री पास, पास करनी है। हालांकि ये जो है मैं पीडीएफ में दे दूंगा तो आपको आसानी हो जाएगी। खैर वन सेकेंड आते हैं, आ, ये हो गया रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर। अगला चैप्टर पे चलते हैं, क्विकली चलेंगे ताकि आपको दिक्कत ना हो। अब आते हैं आपका क्या है, कंसाइनमेंट है, ओके ओके वन सेकेंड। हाँ तो देखिए कंसाइनमेंट में क्या होता है कि आप जो है वो एक कोई आदमी को सेलेक्ट करते हैं और बोलते हैं कि मैं तुमको अपना सामान भेज रहा हूँ, ठीक, और मैं कुछ, अब भाई भेज रहे हैं तो ऐसे तो नहीं कि डायरेक्टली भेज देंगे, और थोड़ा अगर नज़दीक ही भेजना रहेगा, बेचना रहेगा आपको, तो उतना तो आप जाकर ही बेच सकते हैं। यानी कि मतलब साफ है, आप किसी डिस्टेंस पे बेचना चाहते हैं तो उसके लिए आप क्या करेंगे, वहाँ पे कोई आदमी है जिसको आप भेजेंगे सामान। तो मान लीजिए आपने ट्रेन से भेजा सामान को, वहाँ पे सामान कुछ ख़त्म भी हो सकता है, कोई चुरा भी सकता है, या फिर वो नेचुरली डैमेज भी हो सकता है।
फिर जो सामान सामने वाले के पास पहुंचा वो बेचारा फिर कैरी करेगा और अपने गोडाउन में ले जाएगा और बाद में वो बेचकर आपको पैसे लौटा देगा। मतलब अब सिंपल सा है, एजेंट की तरह आप कंसाइनर हैं, आप गुड्स कंसाइन करते हैं सामने वाले को, किसी भी आप रेलवे से भेजे, जो जिससे भी आपको भेजना है, और सामने वाला क्या करता है उसको बाद में सेल कर देता है और सेल करने के बाद आपको पैसे दे देता है। अब इसमें स्टेजेस क्या क्या होती है, जब आप भेज रहे हैं ट्रेन से तो आप कुछ खर्चे करते हैं, पैसे तो लगाएंगे ना, फ्री में थोड़ा ना जाएगा। अब जब वो बेचारा उसको पकड़ता है सामान को, जितना उसके पास पहुंचा उस पर वो खर्चा करता है, फिर बाद में वो बेच देता है और जो पैसे बचता है वो आपको वापस कर देता है। हो सकता है कुछ कुछ चीज़ें ना बिकी हो तो वो उसी के पास क्लोजिंग स्टॉक रह जाता है। बस इतना ही हमें करनी है इसमें और कुछ नहीं है। और अकाउंट में हमें इस चीज़ को दिखा देना है। और ये वो क्यों करेगा, क्योंकि उसको कमीशन चाहिए और हम उसको कमीशन दे देते हैं। ठीक, अब देखिए क्या होता है, मैं सामान भेज रहा हूँ और मैं जो है अपने अकाउंट में क्या क्या एंट्री करूँगा वो चीज़ देख लीजिए। मैं जैसे ही सामान भेज रहा हूँ तो मैं तो प्रॉफिट पे ही भेजूंगा, प्रॉफिट पे ही भेजूंगा ना। तो मैं लिखा to goods sent on consignment, पहले हम दिखा दिया कि कॉस्ट पे, कि कॉस्ट पे कितना है, ठीक है। अब जैसे ही कॉस्ट पे दिखा दिए कि हमने कितना उसको भेजा है, बाद में उसके बाद हम क्या करेंगे, उस पर हम कुछ खर्चे हम करते हैं, क्योंकि ट्रेन से भेज रहे हैं तो ट्रेन का खर्चा जो भी लगा मुझे, मैंने उसको पे कर दिया। फिर सामने वाला कंसाइनी के भी कुछ खर्चे होते हैं, जैसे हम उसको कमीशन देंगे तो इसको हम ही देंगे, और जो बचा बच गया मतलब पैसा उसको सेल करने के बाद वो पी एंड एल में चल जाएगा। हालांकि पहले ये समझिए कि मैंने गुड्स सेंड किया उसका एंट्री करेंगे, मैंने कुछ खर्चे किया उसका एंट्री हम करेंगे, सामने वाले ने भी कुछ खर्चा करेगा, सामने वाला भी खर्चा करेगा उसका एंट्री करेंगे। अब सामने वाला बेच दिया तो सेल्स अकाउंट इधर दिखाएंगे जितना का बेचा, अगर उसके पास कुछ सामान बच गया तो वो इधर दिखा देंगे, बस कहानी खत्म। समझ गए। भेज रहे हैं तो यहाँ पे, और जो भी खर्चे हो रहे हैं वो यहाँ पे, सेल हो गया वो यहाँ पे एंट्री, और जो बच गया वो यहाँ पे एंट्री, बस। अब आप आइए सीधा क्वेश्चन में, हालांकि और भी चीज़ें दिखा देते हैं आपको। सामने वाला ऐसा इसलिए करता है ताकि आप उसको कमीशन दें। कभी कभी आप उसको ज़्यादा कमीशन देते हैं, अगर वो ज़्यादा अमाउंट पे बेच दे, आप उसको भेजे प्रॉफिट ऑलरेडी ऐड करके, मेरे पास एक लाख का सामान था मैंने भेजा डेढ़ लाख में और सामने वाला दो लाख में बेच दिया, तो उसके लिए थोड़ा सा और भी उसको दे देते हैं। तो ये होता है ओवरराइडिंग कमीशन। वही होता है डेल क्रेडिटर कमीशन। ये हम इसलिए क्रिएट करते हैं, मान लो बैड डेट हो गया भाई, लो थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले लेना कमीशन, अगर कोई सामने वाला तुमसे खरीद कर बैड डेट हो जाता है तो उसका तुम खर्चा बियर कर लेना खुद ही, ठीक है, पहले से ही पैसे ले लो, ये होता है। अब आप देखिए आगे आते हैं, कैलकुलेशन कुछ कुछ होती है। मान लीजिए कि कुछ स्टॉक उसके पास अनसोल्ड रह गया बेचारे के पास, तो अनसोल्ड अगर रह गया तो उसमें आप सोचिए कि मैं दस हज़ार भेजा था, ठीक है, और एक हज़ार चोरी हो गई, उसके पास पहुंचा नौ हज़ार, और उसमें से बेचारा आठ हज़ार बेच दिया, तो उसके पास टोटल कितना बचा है एक हज़ार। तो उस एक हज़ार जो उसके पास बचा उस पर उस किसका किसका खर्चा होगा।
मेरा खर्चा होगा क्योंकि जब मैं सामान भेज रहा था तब मैंने भाड़ा दिया, मैंने जो भी खर्चे किए गुड्स पे वो खर्चा, वो बेचारा रख रहा था, वो कैरी करके ले गया अपने गोडाउन तक, तो उसका भी खर्चा होगा उस पर, जो अभी क्लोजिंग स्टॉक है कुछ तो खर्चा होगा। अगर मान लीजिए मैंने दस हज़ार का गुड्स भेजा, उस पर एक हज़ार खर्चा किया था और उस, ठीक, तो एक हज़ार मेरा खर्चा दस हज़ार पे लगा था। अब अगर वो एक हज़ार गुड्स बचा हुआ है तो मेरा कितना उस पर खर्चा होगा, सौ रुपये। और सामने वाला भी अगर सेम ही खर्चा किया था, दस हज़ार का गुड्स वो लिया था तो बेचारा वो एक हज़ार खर्चा किया था, तो अब सारा सेल कर दिया वो, अब एक हज़ार उसके पास बचा हुआ है तो उस पर उसका भी सौ रुपये का खर्चा होगा। तो वो सारे खर्चे को ऐड कर देते हैं स्टॉक में जो होता है और वो हमारा स्टॉक का वैल्यू हो जाता है। लेकिन स्टॉक का याद रखिएगा, जो हम सामान भेज रहे थे वो प्रॉफिट भेज रहे थे, तो उसको पहले कॉस्ट पे लाएंगे, प्रॉफिट माइनस कर देंगे और अपना खर्चा और कंसाइनी का खर्चा ऐड कर देंगे, वही हो जाता है आपका वैल्यू ऑफ, अ, अनसोल्ड स्टॉक। ठीक, सिंपल, इतना समझ गए। आगे मैं आपको बताऊंगा कैसे। अब देखिए कुछ कुछ एबनॉर्मल लॉसेज होती है। एबनॉर्मल लॉसेज वैसे लॉसेज जो कि होनी नहीं चाहिए थे, कोई एक्सीडेंट हो गया तो हो गया, कोई चोरी हो गई, तो ये सारे केसेस हैं, ये सारे एक्सीडेंट, अ, एबनॉर्मल लॉसेज हैं। और मान लीजिए सामान जब कंसाइनी के पास पहुंचा ही नहीं है, ये सारे कब पॉसिबल है, जब कंसाइनी के पास पहुंचा ही नहीं, या फिर कंसाइनी के पास पहुंचने के बाद भी पॉसिबल है। तो अगर कंसाइनी के पास पहुंचकर ये सारी प्रॉब्लम हुई है तो उसमें हम कंसाइनर का भी खर्चा ऐड करेंगे, कंसाइनी का भी खर्चा ऐड करेंगे। लेकिन अगर ये अभी पहुंचा नहीं है, ट्रेन पे ही था सामान, और अगर वो लॉस हो गया तो वो लॉस पे खर्चा किसका लगा होगा, सिर्फ कंसाइनर का, तो उस पर कंसाइनर का खर्चा हम दिखा देंगे और जितने का था उतना दिखा देंगे सिंपली। अब देखिए कंसाइनर कौन कौन सा खर्चा करता है, बेचारा कैरेज आउटवर्ड जो भेज रहा है उस पर फ्रेट लगा दिया, इंश्योरेंस, पैकिंग का खर्चा, ये जब भेज रहा है तब का खर्चा है किसका, कंसाइनर का। वही कंसाइनी का खर्चा क्या क्या होता है, नॉन रिकरिंग नेचर का, क्लियरिंग चार्जेज, वो जब गुड्स को कैरी कर रहा है वो कस्टम ड्यूटी पे करता है, कैरेज इनवर्ड यानी कि जब तक वो डाउन तक ले जाता है वो सारे खर्चे वो बियर करता है। ये non recurring, non recurring nature है और यही जो है वो अब, अ, हम लॉसेज को कंसीडर करते हैं। और ये जो सारे लॉसेज हैं इसको हम डायरेक्टली पे कर देते हैं किससे, कंसाइनमेंट अकाउंट से। अब ऐसा हम क्यों करते हैं और इसको स्टॉक में और अब नॉर्मल लॉस में इंक्लूड करते हैं, क्यों करते हैं, नॉन रिकरिंग वाले जितने हैं वो स्टॉक के ले जाने के पहले के खर्चे हैं, एक ही बार होता है, बार बार उसको गुड्स थोड़े ना हम भेज रहे हैं। तो ये नॉन रिकरिंग वाले हैं और इन्हीं को हम कंसिडर करते हैं गुड्स से, क्यों, क्योंकि ये गुड्स से रिलेटेड है। और ये सारे जो है वो रखने के खर्चे हैं जो कि उसके पर्सनली है, उसके बिजनेस है, तो वो अपना बिजनेस वाला अलग से समझे, लेकिन मैं जो गुड्स भेजा हूँ गुड्स पे अगर खर्चा किया तो गुड्स वाला मैं समझूंगा। मतलब सिंपल है, ट्रांसपोर्ट से पहले जितना खर्चा किया वो एबनॉर्मली हम मान लेंगे कंसाइनी का खर्चा। एबनॉर्मल लॉस के लिए मैं बता दिया जो भी लॉसेज पहले होती है, आ, अगर कंसाइनी के पास पहुंचा ही नहीं है सामान और पहले ही हो गया तो उसमें सिर्फ और सिर्फ कंसाइनर का खर्चा जुटेगा, और अगर कंसाइनी के पास पहुंचने के बाद अब नॉर्मल लॉस हुआ तो दोनों के खर्चे ऐड होंगे। ये सारे आपको बाद में समझ में आ जाएगा, दिक्कत की बात नहीं है। वही मैं बोला कि जितना का सामान आपका नॉर्मल लॉस हुआ उसका अमाउंट लिख दीजिए, प्लस जितना आप खर्चा उस पर प्रोपोर्शनेटली किए थे उसका लिख दीजिए। अब सारा सामान तो खत्म नहीं ना हो गया, मान लीजिए मैंने दस हज़ार का सामान भेजा, एक हज़ार का खत्म हो गया, तो दस हज़ार पर जितना मैं खर्चा एबव किया था उसके मुकाबले मैंने एक हज़ार पर कितना खर्चा किया होगा वो दिखा दीजिए। और अगर ये कंसाइनी के पास पहुंचा तो कंसाइनी बेचारा उस पर कितना खर्चा किया था वो भी दिखा दीजिए और बात खत्म। जनरली कंसाइनर अबनॉर्मल लॉसेज जो है वो कंसाइनी के पास पहुंचने से पहले ही होती है। खैर अब आते हैं सीधे क्वेश्चन पे। तो देखिए क्या होता है, एक मिस्टर जील है जो कंसाइन करते हैं, यानी कि भाई साहब कंसाइनर है, मिस्टर जैक को कंसाइन किया है goods for sale at invoice price की, ठीक है भाई लो मैं इनवॉइस दे रहा हूँ, यानी कि प्रॉफिट इंक्लूड करके वो कुछ सामान भेज रहे हैं। मैं तुमको फाइव परसेंट कमीशन भी दूंगा सेल्स पे और बीस परसेंट और दूंगा, यानी ओवर राइडिंग कमीशन, अगर तुमने जो प्राइस तुमको मिला वो over and above the invoice price से एबव पर तुम बेचा तो, मतलब आप समझ रहे हैं कि मैंने अगर तुमको इनवॉइस पे दस रुपये का भेजा और अगर तुमने वहाँ पर बारह रुपये का बेचा तो दस रुपये पे तो मैं तुमको फाइव परसेंट दूंगा ही दूंगा एज यूजुअल। जो बारह पे भेजा, जो दो रुपये एबव उस पर मैं बीस परसेंट और दूंगा, ठीक है। गुड्स कितने का है, गुड्स का कॉस्ट है एक लाख का, या कंसाइंड किया गया है जिसपे और एक लाख पचास हज़ार का इनवॉइस है, मतलब पचास हज़ार का प्रॉफिट आप ऐड करके भेज रहे हो, सिंपल, ठीक। और एक लाख पचास हज़ार का आप गुड्स भेज रहे हो तो आप कंसाइनमेंट में दिखा दो, कुछ नहीं है। आप आइए to goods sent on consignment एक लाख पचास हज़ार। अब आप बोलोगे कि ऊपर तो कॉस्ट लिखा, कॉस्ट लिखा था, देखो भाई यहाँ पे कॉस्ट पे दिखाइए या फिर यहाँ पे अगर आप इनवॉइस पे दिखा रहे हैं एक लाख पचास हज़ार तो सामने लोडिंग लिखकर पचास हज़ार एक्स्ट्रा दिखा दीजिए जो आप प्रॉफिट पे भेजे, यानी कि प्रॉफिट इधर से माइनस कर लीजिए तो ये अचानक अपने आप पर कॉस्ट पे आ जाएगा। मतलब समझ रहे हैं, यहाँ पे मैं इनवॉइस पे दिखाया कि हाँ हमें डेढ़ लाख का सेंड कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे तो हमें ये भी तो पता है कि पचास हज़ार का हमारा प्रॉफिट है, तो प्रॉफिट को हम इधर दिखा दिए पचास हज़ार। ये हम प्रिपेयर करते हैं तो हमें टेंशन लेने की बात नहीं है, हम प्रॉफिट दिखा सकते हैं अलग, मेरा पचास हज़ार का जो इसमें प्रॉफिट इंक्लूडेड है, ठीक है। अब कहाँ से पता चला, साफ पता चला यार कि एक लाख का सामान था कॉस्टिंग, गुड्स कॉस्टिंग, और भेजे कितने में, डेढ़ लाख में पचास हज़ार का हमारा प्रॉफिट दिखा दिए। अब हम कुछ खर्चे किए हैं, द डायरेक्ट एक्सपेंसेस कितना, दस हज़ार, तो दस हज़ार किस कितने पे हम खर्चे किए हैं, डेढ़ लाख का जो इनवॉइस किए हैं उस पर, तो दस हज़ार टू बैंक अकाउंट कंसाइनर का एक्सपेंस दस हज़ार। आगे देख लेते हैं फिर क्या होता है, अकाउंट सेल्स वाज रिसीव्ड, बाद में पता चला कि अकाउंट सेल मतलब वो सेल कर दिया कंसाइनी ने, कितने का, एक लाख बीस हज़ार का, in respect of four fifth of the quantity of goods consigned to, बोला कि वो फोर फिफ्थ ही सेल किया है जितना हम सामान भेजे थे, ठीक, वन फिफ्थ अभी बाकी है उसके पास, लेकिन वो एक लाख बीस हज़ार में सेल किया, ठीक है। तो देख लेते हैं कि फोर फिफ्थ अमाउंट आखिर एक लाख बीस हज़ार का होता कितना है। फोर फिफ्थ अमाउंट जो बेचा है वो एक लाख बीस हज़ार में, वो एक्चुअली में कितना का भेजा, मैंने उसको भेजा था डेढ़ लाख का प्रॉफिट इंक्लूड करके, तो फोर फिफ्थ एक लाख बीस हज़ार हो रहा है और वो बेचा एक लाख बीस हज़ार में, यानी कि एबव इनवॉइस प्राइस वो बेचा नहीं है। मान लीजिए पूरा अमाउंट अगर वो एक लाख बीस हज़ार में बेचता तब तो घाटा पे बेचता, लेकिन फोर फिफ्थ यानी कि वो एक लाख बीस हज़ार बेचा है डेढ़ लाख का, और वो भी एक लाख बीस हज़ार में, तो कोई एबव वो बेचा नहीं है। तो जब वो एबव नहीं बेचा तो इस पर फाइव परसेंट कमीशन लगेगा, और जो बोला था कि इनवॉइस प्राइस से एबव में बेचता तो उसको बीस परसेंट और मिलता, वो बीस परसेंट नहीं मिलेगा, तो सिर्फ इसको कितना मिलेगा, फाइव परसेंट। तो एक लाख बीस हज़ार का फाइव परसेंट कितना हो जाएगा, एक लाख बीस हज़ार का फाइव परसेंट आई थिंक छः हज़ार, ठीक। तो छः हज़ार हम लिख दिए कि टू जैक कमीशन, ये कितना, छः हज़ार, ठीक। और क्या है, उसने कुछ एक्सपेंसेस भी किए हैं, देख लीजिए क्या उसने एक्सपेंसेस किए, his actual expenses were three thousand, तो ठीक है उसका एक्सपेंसेस भी हम दिखा देते हैं कि लो भाई तुम्हारा एक्सपेंसेस भी है थ्री थाउजेंड, और तुम्हारा जो फाइव परसेंट जितना का तुम सेल किए हुए एक लाख बीस हज़ार का बाई सेल्स यहाँ पर दिखा दी, उस पर फाइव परसेंट हम लगा दिए छः हज़ार तुम्हारा एक और कमीशन का अमाउंट, ठीक। अब अब क्या होता है, वो सेल भी कर दिया, कमीशन भी उसको मिल गया, और वो सेल कितना किया, फोर फिफ्थ, यानी कि वन फिफ्थ अभी भी तो उसके पास बाकी ही है, समझ रहे हो आप, स्टॉक तो उसके पास है, वन फिफ्थ बाकी है ना, तो वन फिफ्थ निकालेंगे जब आप किसका, एक लाख पचास हज़ार का, और उस पर आप खर्चे जोड़ेंगे किसका किसका, कंसाइनर का और कंसाइनी का भी। मतलब आप समझ रहे हैं, कंसाइनर भेजा था डेढ़ लाख का, उस पर खर्चा किया था दस हज़ार, सामने वाले ने खर्चा किया था तीन हज़ार, सामने वाला मतलब कंसाइनी, और वन फिफ्थ स्टॉक बचा हुआ है तो वन फिफ्थ से इंटू कर दिए, यानी कि इतना का स्टॉक बचा हुआ है बत्तीस हज़ार छः सौ। समझ रहे हो आप। अब आप बोलोगे कि ऐसे कैसे डायरेक्टली तुम अमाउंट उठाए और डाल दिए। सुनिए, अब इसमें भी प्रॉफिट इंक्लूडेड है, मैं यहाँ पे कॉस्ट वैल्यू नहीं लिया हूँ, देख रहे हैं आप, एक लाख पचास हज़ार डायरेक्टली लिख लिया। अब मान लीजिए मैं किसी को गुड्स कंसाइन किया और वो नहीं बिका है अभी, मैं प्रॉफिट सोच कर रखा था, वो नहीं बिका, वो सामान मेरे पास आएगा तो क्या प्रॉफिट भी मेरे पास आएगा? नहीं, वो तो कम आनी चाहिए ना। तो जितनी वैल्यू उससे कम आनी चाहिए थी उसको हम इधर दिखा देते हैं, और वो कैसे दिखाते हैं, दिखाते हैं अभी आपको। एक लाख पचास हज़ार का टोटल हम भेजे थे जिसमें प्रॉफिट सोच लेते हो, प्रॉफिट कितना सोचे थे, पचास हज़ार, और वन फिफ्थ हमारा बिका नहीं है, यानी कि इस पर ऑलरेडी प्रॉफिट जो है वो दस हज़ार का बिका नहीं है, तो स्टॉक रिजर्व दस हज़ार का इधर क्रिएट कर दिए। और जो एक लाख पचास हज़ार का टोटल है, दस हज़ार हम भेजे हैं, तीन हज़ार सामने वाला खर्चा किया है और दस हज़ार हम खर्चे किए थे डेढ़ लाख पे, और उसका वन फिफ्थ अनसोल्ड है, तो दिखा दिया बत्तीस हज़ार छः सौ अनसोल्ड है। लेकिन इस पर हम सारे तो प्रॉफिट वाले अमाउंट है ना, क्योंकि जब भेज रहा था तो वो इनवॉइस पे भेजा है, डेढ़ लाख हमने कंसिडर किया, एक लाख हमने कंसिडर नहीं किया। अब यहाँ पे स्टॉक रिजर्व आप नहीं भी क्रिएट कर सकते, लेकिन क्वेश्चन में अगर गिवन है तो आपको क्रिएट करना पड़ेगा। क्वेश्चन में नहीं लिखता कि आपको स्टॉक रिजर्व क्रिएट करना है, लेकिन अगर वहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक बचता है तो आपको स्टॉक रिजर्व क्रिएट करना पड़ेगा। तो स्टॉक रिजर्व किस पे, जो आप, आ, आपका प्रॉफिट है, जो लोडिंग है एक्स्ट्रा जो आप भेजे थे, तो इसका वन फिफ्थ करेंगे, क्योंकि वन फिफ्थ ही आपका लेफ्ट बचा है, तो दस हज़ार तो वो आ गया इसमें। अब सब कुछ डेबिट क्रेडिट करने के बाद आपके पास तेईस हज़ार छः सौ का प्रॉफिट बचता है। तो ये जो प्रॉफिट बचेगा, ये जो प्रॉफिट है तेईस हज़ार छः सौ का, ये आपका प्रॉफिट है एक्चुअली में, ठीक है, और कुछ नहीं करना। और आगे बोल दिया था कि कंसाइनी का अकाउंट बना दीजिए, तो सिंपल कंसाइनी जो एक लाख बीस हज़ार में बेचारा बेचा है, ठीक, तो टोटल पैसा तो उसके पास एक लाख बीस हज़ार ही है, प्लस उसने तीन हज़ार कंसाइन खर्चा किया था तो वो हम तीन हज़ार दे देंगे, छः हज़ार का उसका कमीशन बनता है क्योंकि एक लाख बीस हज़ार का बेचा था और फाइव फाइव परसेंट तो छः हज़ार। और उसने एक लाख बोल रहा है कि उसने दे दिया है हमें, मान लीजिए क्वेश्चन में गिवन है तो एक लाख दे दिया, तो एक लाख वो भी क्रेडिट कर दिया, और जो बैंक ग्यारह हज़ार वो और हमें देगा, बस कहानी खत्म। ये दोनों अकाउंट बनाना बहुत कंपलसरी हो जाती है। तो कंसाइनमेंट का जो मेन क्वेश्चन था वो मैं आपको बता चुका हूँ। हालांकि ये भी क्वेश्चन बिल्कुल वैसा ही है, लेकिन इसमें सिंपल ये है कि आपका जो ट्वेंटी परसेंट ओवर सरप्लस है, शायद यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट ओवर सरप्लस मिल जाएगा एज ए कमीशन। क्यों? क्योंकि ऊपर वाले में हम देखे थे कि जो इसमें क्या है, इसमें ये है कि इनवॉइस से अगर आप ज़्यादा में बेचोगे तो जितना में ज़्यादा में बेचोगे उस पर ट्वेंटी परसेंट अलग से हम देंगे तुमको, क्या ओवर राइडिंग कमीशन, ठीक। तो ऊपर वाले में देखे थे कि वो फोर फिफ्थ बेचा था, तो फोर फिफ्थ एक लाख बीस हज़ार का इनवॉइस बन रहा था और बेचा भी एक लाख बीस हज़ार में था, तो वहाँ पे उसको एबव ट्वेंटी परसेंट मिलेगा नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पे मिलेगा क्योंकि यहाँ पे वो ज़्यादा में बेचा है, ठीक है। तो देख लेते हैं इसका भी, दस हज़ार पीसेज है, हंड्रेड पीस आउट ऑफ छः हज़ार पीसेज जो है वो कंसाइन किए गए हैं, तो हम किसको लेकर चलेंगे, सिर्फ ये छः हज़ार वाले को ही लेकर चलेंगे, क्योंकि जो गुड्स कंसाइन है उसी को तो कंसाइनमेंट में दिखाएंगे, ठीक। छः हज़ार गुड्स को कंसाइन किया गया है at the rate one twenty पर सारी, हम कंसाइन किए छः हज़ार का एट द रेट वन ट्वेंटी, तो सीधा कंसाइनमेंट में लिख देते कि छः हज़ार का हम भेजे हैं भाई at the rate one twenty, seven lakh twenty thousand, ठीक। अब इस पर कितना प्रॉफिट में भेजे हैं वो आपको बाद में पता चल जाएगा। खैर, the consignor paid three thousand for packing and freight. अब सामने वाला भेजने वाला तीन हज़ार पैकिंग एंड फ्रेट का भी खर्चा किया, तो वो भी दिखा दिए कि ठीक है ये लो। और mister White sold five thousand saris at one twenty five पर साड़ी, बताइए उसको बेचना कितना वन ट्वेंटी पे चाहिए था, उसने बेचा कितना पे वन ट्वेंटी फाइव में, यानी कि उसको एबव ट्वेंटी परसेंट जो लिखा हुआ है कि फाइव परसेंट तो नॉर्मल सेल्स पे आप देंगे कमीशन और ट्वेंटी परसेंट एबव देंगे, वो एबव के लिए एलिजिबल हो गया। तो कितना बेचा फाइव थाउजेंड, यानी वन थाउजेंड अभी वो बेचा नहीं है, समझ रहे हैं, छः हज़ार भेजे थे ना, तो फाइव थाउजेंड वो सेल कर दिया and incurred R S thousand selling expenses, ठीक है, सेलिंग एक्सपेंसेस एक हज़ार किया तो लो सेलिंग एक्सपेंसेस भी एक हज़ार हम दिखाई देते हैं उसका, ठीक है। अब जो वो सेल किया है वो पाँच हज़ार क्या है at the rate one twenty five, पाँच हज़ार at the rate one twenty five, तो वो हम दिखा दिए कि पाँच हज़ार at the rate one twenty five, छः लाख पच्चीस हज़ार का वो सेल किया। और कमीशन इस पर फाइव परसेंट, तो छः लाख पच्चीस हज़ार का फाइव परसेंट अगर आप निकालेंगे तो इकतीस हज़ार दो सौ पचास। बोला कि अगर वो एबव पे कुछ बेचा है तो उस पर भी उसको ट्वेंटी परसेंट मिलनी चाहिए, तो कितना एबव पे बेचा है, तो आप सिंपली उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए कि वो जो एबव नीचे कहाँ पे आ गया मैं, वन सेकेंड, कितना एक्स्ट्रा पे बेचा, सिंपली वो बेचा at the rate five extra पे बेचा है, ठीक, एट द रेट फाइव ही तो एक्स्ट्रा पे बेचा है, वो फाइव थाउजेंड है और at the rate five extra पे यानी कि पच्चीस हज़ार एक्स्ट्रा पे, ठीक है, तो पच्चीस हज़ार पे बीस परसेंट और दे देते हैं, तो ट्वेंटी परसेंट और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, तो पच्चीस हज़ार एक्स्ट्रा पे बेचा तो पाँच हज़ार ये और एक कमीशन इकतीस हज़ार दो सौ पचास वाला ये नॉर्मल, तो कितना हो गया टोटल छत्तीस हज़ार दो सौ पचास, ये हो गया इसका कमीशन सिर्फ, ठीक। अब, अब जो गुड्स उसके पास एक हज़ार का कितना था गुड्स बे, वन सेकेंड वन सेकेंड, हाँ एक हज़ार का अनसोल्ड स्टॉक बच गया था, एक हज़ार का बच गया था ना, क्यों पाँच हज़ार का सामने वाला छः हज़ार का भेजा है, आप एक हज़ार का बेचे हो, एक हज़ार आपके पास बचा है, आपने पाँच हज़ार बेच दिया, तो एक हज़ार जो बचा हुआ है आपके पास उस पर क्या निक-, निकलेगा, उसको हम जो ट्वेंटी परसेंट मतलब जितना उस पर कॉस्ट था उस कॉस्ट को हटा देंगे, प्रॉफिट हटा देंगे और कॉस्ट पे उसको ले आएंगे जो भी था स्टॉक। तो by goods sent on consignment कितना है छः हज़ार का कितना लगा था गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट छः हज़ार का बीस परसेंट, एक लाख बीस हज़ार। ये कहाँ से? अच्छा ये लोडिंग है यार, यहाँ पे लोडिंग वाला इधर ला दिया। ओहो, मैं बोला था आपको कि ऊपर जो है, जो आप जब आप इनवॉइस पे भेजते हो तो उसको आपको किस पे लाना पड़ता है, कॉस्ट पे। तो कॉस्ट के लिए आप डायरेक्टली ऊपर कॉस्ट लिख दो या फिर आप एक लाख बीस हज़ार माइनस कर दो इसे। ये समझ रहे हो, ये इसका है जो स्टार्टिंग में लोडिंग लिखते हैं ना, जैसे ये इनवॉइस का है, हम इनवॉइस पे भेजे थे छः हज़ार at the rate one twenty, लेकिन यह है किस पे, इसको हमको लाना है कॉस्ट पे, तो छः हज़ार एट द रेट ट्वेंटी पर ट्वेंटी कर दिए। क्यों? क्योंकि ट्वेंटी एक्स्ट्रा पे भेजा है। जैसे क्वेश्चन में आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि वो जो है वो ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा पे बेचा है, ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा पे भेजा है। क्यों? क्योंकि लिया था एट द रेट हंड्रेड पर सारी, और जब कंसाइन किया सामने वाले के पास तो वो किस में एट द रेट वन ट्वेंटी, यानी कि ट्वेंटी एबव। तो ट्वेंटी जब एबव भेजा भेजा तो एट द रेट ट्वेंटी के साथ तो यहाँ दिखा देंगे, लेकिन जो हंड्रेड ट्वेंटी के साथ यहाँ दिखाएं वो जो ट्वेंटी एबव है वो यहाँ दिखा दिए एज ए लोडिंग, लोडिंग दिखा दिए, खत्म। अब स्टॉक बच रहा था उसके पास एक हज़ार। अब आप आइए नीचे देखिए कैसे हमने कैलकुलेट किया उसको। एक हज़ार उसके पास स्टॉक था, बच गया है सामने वाले के पास, तो एक हज़ार एट द रेट वन ट्वेंटी ये हमारा हमारा इनवॉइस प्राइस है जिसको हमने भेजा है। अब इस पर जो है वो खर्चे भी हुआ है, कितना खर्चा हुआ है अब आप देखिए कि जब भेज रहा था तो कंसाइनर ने कितना खर्चे किए हैं, कंसाइनर ने खर्चे किए हैं और तीन हज़ार। तो तीन हज़ार वो किया है फुल वैल्यू पे। फुल वैल्यू पे मतलब जब छः हज़ार वो भेजा तो उस पर तीन हज़ार खर्चा किया, समझ रहे हो आप, छः हज़ार सारी भेजा तो उस पर तीन हज़ार यानी कि फिफ्टी परसेंट, तो एक हज़ार उस पर बचा है तो इस पर कितना पैसा इसका लगा होगा, पचास रुपये लगा होगा इसका, मतलब हाफ लगा होगा, fifty five hundred sorry five hundred लगा होगा। तो वो फाइव हंड्रेड हमने इसमें दिखा दिया और एक लाख बीस हज़ार प्लस फाइव हंड्रेड कितना हो जाएगा, एक लाख बीस हज़ार पाँच सौ। ये सारा किसका है, इनवॉइस का, आई एन भी, यहाँ पे हम कॉस्ट नहीं ले रहे हैं। एक हज़ार का सामान था, at the rate twenty one twenty हम भेजे थे तो एक लाख बीस हज़ार। सामने वाला तीन हज़ार खर्चा किया था छः हज़ार पे, तो एक हज़ार पे कितना खर्चा करेगा, सिंपल जो एक हज़ार बचा हुआ है तो तीन हज़ार छः हज़ार पे तो एक हज़ार पे पाँच सौ, तो पाँच सौ रुपये हम दिखा दिए। टोटल इनवॉइस कितना है, एक लाख बीस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार पाँच सौ, ये हमारा इनवॉइस। अब आपको पता है कि जो स्टॉक बचा हुआ है उसको भी आपको कॉस्ट पे दिखानी चाहिए। जैसे स्टार्टिंग में भेजे थे तो इसको आप कॉस्ट पे दिखाएं, इधर लोडिंग दिखा दी, तो अगर इधर कुछ बच रहा तो इसका लोडिंग इधर आएगा, तो स्टॉक रिजर्व इधर आ गया वन थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट। कौन सा वन थाउजेंड, जो अब एक हज़ार एक्स्ट्रा भेज बचा हुआ है, तो एक हज़ार का एट द रेट ट्वेंटी ही तो है, एबव पे भेजा था, तो एट द रेट ट्वेंटी अब बीस हज़ार यहाँ दिखा दिए, समझ गए। तो ये आपका हो गया। हालांकि आपको इस चीज़ से ऐसे भी समझिए कि यहाँ पे लोडिंग जो आप दिखा रहे थे छः हज़ार इंटू ट्वेंटी, तो ये छः हज़ार जो आपका था एट द रेट ट्वेंटी से एबव था, ये छः हज़ार स्टॉक पे, तो यहाँ पे एक हज़ार एट द रेट ट्वेंटी करेंगे तो एक हज़ार पे, तो एक हज़ार एट द रेट ट्वेंटी करके इधर ला दिए, खत्म, टोटल बन गया। अब सामने वाला का जब बुक बनाएंगे तो उसमें हम दिखा देंगे कि कितना कितना उसने सेल किया है, क्या किया है।
सेल डेटर कितना का है, छः लाख पच्चीस हज़ार का वो सेल किया है, उसमें देख लेते हैं। सेलिंग एक्सपेंसेस एक हज़ार है, कमीशन उसका छत्तीस हज़ार दो सौ पचास जो ऊपर आया, भेज दिया उसने पाँच लाख, तो उसके पास बचा हुआ है सतासी हज़ार सात सौ पचास, कहानी खत्म। तो कंसाइनमेंट का ये क्वेश्चन आसान था। और अगला क्वेश्चन देखेंगे तो वो भी वैसा ही है, कुछ भी दिक्कत की बात नहीं है इसमें भी। अब हालांकि इसमें अबनॉर्मल लॉस पहले हो गया है, तो जो अबनॉर्मल लॉस हुआ है उसमें कंसाइनर का खर्चा आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इन्वेंट्री आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है। अगला final account, I think so, one second one second one second, final account है क्या है, एनपीओ है क्या, एनपीओ, यस। तो एनपीओ, अब एनपीओ को रिवाइज कर लेते हैं क्विकली और एक दो घंटे में ख़त्म कर देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, सारा चैप्टर हो जाएगा, छोटे कुछ भी नहीं, सारा कॉन्सेप्ट की बात करें। तो देखिए एनपीओ में क्या करते हैं, एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होती है जो कि चलती कैसे है, इसको कुछ फंड मिलता है, कुछ इसको कोई लिगेसी प्रोवाइड कर देता है, गवर्नमेंट ग्रांट दे देती है, तो इस पर क्या है, एक एनपीओ चलती है। तो अब एनपीओ कोई अगर कंपनी चल रही है जिसका काम है लोगों का मदद करना फ्री में, ठीक है, उसका बिजनेस पर्पस नहीं है, उसका प्रॉफिट पर्पस नहीं है, तो वो क्या क्या अकाउंट बनाती होगी, तो वो अकाउंट बनाती है इनकम एक्सपेंडिचर और रिसीट एंड पेमेंट की, कितना हमें टोटल अमाउंट रिसीव्ड हुआ रिसीट एंड पेमेंट में और कितना हमें रेगुलर खर्चे हो रहे हैं वो एक्सपेंडिचर में। अब आप समझिए रिसीट एंड पेमेंट और इनकम एक्सपेंडिचर में कि इनकम, प्रॉफिट, लॉस या फिर रेगुलर खर्चे जो हो रहे हैं वो इनकम एक्सपेंडिचर में, और रिसिप्ट एंड पेमेंट में जितने जा रहे हैं और जितने आ रहे हैं सारे रिसिप्ट एंड पेमेंट में, यानी कि कैश जो आया जो गया वो रिसिप्ट एंड पेमेंट है। इसमें क्या है, जो खर्चा है, जो होने वाला है, जो नहीं हुआ, जो होने वाला है वो इनकम एक्सपेंडिचर में, मतलब समझिए। और ये जो है ये, ये रिवेन्यू नेचर का होता है। रिवेन्यू नेचर मतलब इसमें वैसे वैसे खर्चे यहाँ पे दिखाएंगे आप जो कि बार बार होते हैं। तो अब आप बोलोगे जो बार बार नहीं होते उनको कहाँ दिखाएंगे, तो जो एक्चुअली में बार बार नहीं होते, जो कैपिटल नेचर का जो मुझको रिसीव हुए हैं, ठीक है, या फिर जो मैं पे कर रहा हूँ, तो वो दिखा देंगे आप सिंपल बैलेंस शीट में। जैसे मान लीजिए कि कोई मुझे डोनेशन रिसीव हो गया, ठीक है, तो वो कैपिटल नेचर का है, तो कहाँ जाएगा, वो जाएगा बैलेंस शीट में। बाकी सारे खर्चे जो है वो रेगुलर नेचर के, वो इनकम एक्सपेंडिचर में, और इस जो एक्चुअली में रिसीव और एक्चुअली में पे किए गए हैं वो रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट में। सिंपल यही हम करते हैं। और यहाँ पे तीन अकाउंट बनता है, इनकम एक्सपेंडिचर और एक इनकम एक्सपेंडिचर बैलेंस शीट और एक ओपनिंग बैलेंस शीट जिससे हम कैपिटल फंड निकाल लेते हैं। दिक्कत की बात नहीं है, सारा जो है वो इसमें आ जाएगा। जैसे देखिए अब डोनेशन, डोनेशन में अगर आपको स्पेशली दे दिया है कि स्पेशल इसी चीज़ के लिए यूज करना है, तो ये क्या है, ये आपके लिए लाइबिलिटी है, तो ये कहाँ पे जाएगा, बैलेंस शीट में। कहाँ पे, liability side. General donation, general donation है, ऐसे ही मिल गया, बार बार आपको मिल रहा है, तो ये कहाँ पे जाएगा आपको, अब अगर जनरल डोनेशन है, छोटा सा है, तो ये इनकम एक्सपेंडिचर में, और अगर एक बहुत बड़ा अमाउंट दिया गया आपको तो ये लाइबिलिटी है और जनरल डोनेशन में। यहाँ पे लिख देगा कि ये जो है वो कैपिटल नेचर का है, तो कैपिटल नेचर का जो लिखेगा उसको बैलेंस शीट में, लीगेसी जो है वो बैलेंस शीट में ये मैसेज हमेशा जाती है। एंट्रेंस और एडमिशन फी ये बार बार आप लेते हैं तो ये इनकम एक्सपेंडिचर में जाती है। लाइफ मेंबरशिप एक ही बार लाइफ में मिलेगा आपको, कैपिटल एक्सपेंडिचर है तो कहाँ पे जाएगा, कैपिटल इनकम है तो आपको जाएगा बैलेंस शीट में, ठीक। वहाँ पे सब कुछ देख देगा। स्पेशल फंड बैलेंस शीट में, क्योंकि स्पेशल पर्पज़ के लिए ये वहाँ पे गिवन रहेगा कि आपको कहाँ यूज करना है। अगर उसमें लिख देगा कि कैपिटल नेचर का तब डायरेक्टली बैलेंस शीट में ले जाएंगे। खैर, और सब्सक्रिप्शन आपको बार बार सरकार आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं, सिंपली चंदा, तो ये क्या हो गया, ये आपका रेगुलर नेचर का हो गया, ये जगह इनकम एंड एक्सपेंडिचर में। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन देख लीजिए, कुछ दिक्कत की बात नहीं है। क्वेश्चन गिवन है, यहाँ पे एक बैलेंस शीट दे दिया, ओपनिंग बैलेंस शीट, और इसमें दे दिया कि आपका कैपिटल फंड इतना बच जाता है और इतने सारे खर्चे आप करते हैं, इतने सारे आपके पास एसेट्स हैं, सॉरी इतने सारे आपके पास एसेट्स हैं और थोड़ी सी ही लाइबिलिटी थी, तो इतना जो है आपका कैपिटल फंड बचा हुआ है पिछले साल 2017 के अनुसार। और 2018 के अनुसार आपको रिसिप्ट एंड पेमेंट कितना हुआ है वो देख लीजिए। ये तो एसेट्स लाइबिलिटी दिखा दिया, अब देखिए रिसिप्ट इतने सारे पे किए हैं आप, क्योंकि इधर पेमेंट साइड ही होता है, पेमेंट साइड, और ये सारे आप रिसिप्ट किए हैं, समझ रहे हो, ये सारे रिसिप्ट और ये सारे पेमेंट, क्योंकि रिसिप्ट के डेबिट साइड में सारे रिसिप्ट होते हैं और उधर होते हैं पेमेंट। तो इतने सारे रिसिप्ट हुए और आपके उतने सारे आपने पे कर रखा है। अब बात है सीधा क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या कहता है कि इनकम एक्सपेंडिचर बताइए। उससे पहले जो एडजस्टमेंट दिया, पहले हम एडजस्टमेंट को देख लेते हैं। Membership subscription included ten thousand received in advance. अब जो सब्सक्रिप्शन ऊपर गिवन है ना, क्वेश्चन में सब्सक्रिप्शन गिवन होगा दो लाख, इसमें दस हज़ार एडवांस है, तो एडवांस को क्या करते हैं, माइनस करते हैं, और एडवांस अगर कोई सब्सक्रिप्शन हम रिसीव कर लिए तो ये लाइबिलिटी है, तो ये दो साइड जाएगा, एक जाएगा इनकम एक्सपेंडिचर में क्योंकि ये रेगुलर नेचर का है मेंबरशिप, तो दो लाख मेंबरशिप तो जाएगा इनकम एक्सपेंडिचर में, कहाँ रिसिप्ट साइड में, ये देखिए किधर गया, हाँ दो लाख है मेंबरशिप और दस हज़ार एडवांस में है, तो दस हज़ार हमने यहाँ से माइनस कर लिया और इसको हमने दिखा दिया कहाँ, बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड, लाइबिलिटी साइड ही दिखेगा ना, दस हज़ार एडवांस है, सब्सक्रिप्शन एडवांस था ना, हाँ, तो अगर सब्सक्रिप्शन एडवांस है तो कहाँ गया टेन थाउजेंड सब्सक्रिप्शन एडवांस क्या था क्वेश्चन में, टेन थाउजेंड एडवांस ही था ना, one minute one minute, ten thousand received in advance, हाँ तो ये लाइबिलिटी साइड जानी चाहिए। मेंबरशिप सब्सक्रिप्शन जो है वो दस हज़ार एडवांस में है, तो दस हज़ार एडवांस में है, कहाँ गया, नहीं दिखा है क्या, सैलरी ड्यू इन, अच्छा नीचे बैलेंस शीट में होगा ना, ओहो दस हज़ार। मेंबरशिप सब्सक्रिप्शन इन एडवांस देख लीजिए दस हज़ार लाइबिलिटी साइड यहाँ पे दिख गया, दिख रहा है आपको दस हज़ार, ये लाइबिलिटी साइड है, दस हज़ार हो गया। ओके, और इनकम एक्सपेंडिचर में भी जाएगा, क्यों? क्योंकि इनकम एक्सपेंडिचर में सब्सक्रिप्शन जो है वो गिवन है दो लाख, तो उसमें से दस हज़ार वो माइनस हो जाएगा, तो ये भी खत्म हो गया। पहले हम देख लेते हैं एडजस्टमेंट, उसके बाद जो है वो आपको अपने आप सारा क्वेश्चन बन जाएगा। Provide for outstanding rent, rent due है चार हज़ार, सैलरी ड्यू है तीन हज़ार। तो जब एक्सपेंसेस ड्यू रहते हैं तो ये हो जाते हैं लाइबिलिटी, ठीक, और ये दोनों इनकम एक्सपेंडिचर में से हो जाते हैं प्लस, तो चार हज़ार और तीन हज़ार ये हो गए सात हज़ार आपके लाइबिलिटी, और ये माइनस हो जाएंगे रेंट और सैलरी से, प्लस हो जाएंगे रेंट और सैलरी में, क्योंकि वो ड्यू है कहाँ पे, इनकम एक्सपेंडिचर में, क्योंकि रेंट जो है वो इनकम एक्सपेंडिचर का है। तो रेंट चार हज़ार आउटस्टैंडिंग, तो दोनों जोड़कर बानवे हज़ार, सैलरी छियासठ हज़ार ऊपर गिवन है और तीन हज़ार जोड़ दिए sixty nine thousand. Okay, next adjustment, books को डेप्रिशिएट किए टेन परसेंट के साथ इंक्लूडिंग एडिशंस, यानी कि बुक की वैल्यू गिवन है और कुछ एडिशन हुआ है। बुक की वैल्यू कितनी है, चार लाख है, ठीक है, चार लाख यहाँ पे दिया है बैलेंस शीट में, और लास्ट ईयर के बाद जो मेरा करंट ईयर है उसमें क्या हुआ है, मैंने कुछ बुक्स और खरीदे होंगे, ये देखिए छः लाख, तो चार लाख और छः लाख, चार लाख और साठ हज़ार कितना हो गया, चार लाख साठ हज़ार। इस पर आपको कितना लगाना है, चार लाख साठ हज़ार पे दस परसेंट, तो कितना छियालीस हज़ार का डेप्रिसिएशन। तो छियालीस हज़ार का डेप्रिसिएशन कहाँ जाएगा, छियालीस हज़ार का आप डेप्रिसिएशन यहाँ पे दिखा देंगे कि बुक्स पे जो आपका डेप्रिसिएशन लगा है छियालीस हज़ार, समझ रहे हैं, ठीक। अब ये बैलेंस शीट से माइनस जाएगा चार लाख साठ हज़ार जो बुक है उसमें से आपका डेप्रिसिएशन साठ छियालीस हज़ार माइनस जाएगा, तो चार लाख चौदह हज़ार आपका बुक्स बच गया। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट एडजस्टमेंट क्या है, इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स और फर्नीचर, उन दोनों पे डेप्रिसिएशन लगाना है टेन परसेंट से, ठीक है। Electrical fittings and furniture, electrical fittings डेढ़ लाख, फर्नीचर पचास हज़ार, इस पर दस परसेंट पंद्रह हज़ार और पाँच हज़ार, ठीक है, पंद्रह हज़ार और पाँच हज़ार, तो पंद्रह हज़ार इलेक्ट्रिकल फिटिंग पे और पाँच हज़ार इस पे। अब बैलेंस शीट से भी ये दोनों माइनस हो जाएंगे, पंद्रह हज़ार और पाँच हज़ार। इधर क्या बैलेंस शीट, हाँ, फर्नीचर से पंद्रह पाँच हज़ार माइनस और आ, ये जो है फिटिंग से पंद्रह हज़ार माइनस, इसका वैल्यू एक लाख पैंतीस हज़ार बच गया, ठीक। अगला एडजस्टमेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट जो एंट्रेंस फी है उसको आप कैपिटलाइज कर दीजिए। देखिए क्वेश्चन में दे दिया कैपिटलाइज, यानी कि एंट्रेंस फी जो ऊपर गिवन है उसका सेवेंटी परसेंट कहाँ पे जाएगा, इसका सेवेंटी फाइव परसेंट आपका चला जाएगा बैलेंस शीट में। सेवेंटी फाइव परसेंट इसका जब आप करेंगे यानी कि वन फोर्थ माइनस करेंगे तो ट्वेंटी टू थाउजेंड कितना बचेगा, twenty two thousand five hundred बचेगा। क्या ये कैपिटल में जाएगा, यानी कि वो बैलेंस शीट में चला जाएगा, ठीक है। तो बैलेंस शीट में देख लेते हैं कितना आया, इंटरेस्ट फी ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड, यानी कि बाकी जो है पचहत्तर सौ वो क्या है आपका, वो आपका रेगुलर हो गया। तो रेगुलर नेचर का अगर वो हो गया तो उसको आप कहाँ दिखाएंगे, आप दिखा देंगे entrance fee income and expenditure में तीस हज़ार का पच्चीस परसेंट पचहत्तर सौ, क्योंकि जो कैपिटल किया उसको हमने बैलेंस शीट में भेज दिया है।
अब ये सब कुछ हो गया। Interest is to be calculated at the rate five percent per annum including purchases made on one ten two thousand seventeen. अब मान लीजिए कोई अक्टूबर एक को आप खरीदे थे चालीस हज़ार का और एक पहले से भी है, तो दोनों पे इंटरेस्ट लगाना है। तो ये जो एक अक्टूबर को खरीदे तो पूरा अक्टूबर, पूरा नवंबर, पूरा दिसंबर, इस पर तो थ्री मंथ का लगेगा, थ्री मंथ का और एट द रेट फाइव परसेंट। तो पहले आप फाइव परसेंट अगर चालीस हज़ार पे लगाएंगे तो आपको कितना बचेगा, दो हज़ार, ठीक है, दो हज़ार। और कब तक, मार्च तक बनाना है क्या, मार्च तक बनाना है, सॉरी, तो मार्च तक बनाना है तो ये तीन महीना नहीं, यहाँ पे छः महीने होनी चाहिए, सिक्स मंथ, सिक्स मंथ। तो सिक्स मंथ का आप निकालिए कितना हो जाएगा, चालीस हज़ार का पाँच परसेंट दो हज़ार, और वो छः महीने का, यानी कि एक हज़ार तो ये हो गया, ठीक, एक हज़ार यहाँ पे आ गया, वन थाउजेंड। और पहले से देख लेते हैं कि कितना था क्या सिक्योरिटी, ठीक है, पहले से सिक्योरिटी देख लेते हैं, एक लाख पचास हज़ार, एक लाख पचास हज़ार का पहले से था, तो एक लाख पचास हज़ार का पहले से था, इस पर फाइव परसेंट लगाएंगे तो कितना आ जाएगा, पिछहत्तर सौ, ठीक है, पचहत्तर सौ, यानी कि एक हज़ार ये और पचहत्तर सौ वो, ओके, सेवेंटी फाइव हंड्रेड। तो ये पहले से मतलब जो मेन है डेढ़ लाख वाला उस पर पचहत्तर सौ और एक हज़ार जो अभी एडिशन में और हम इन्वेस्टमेंट किए हैं उसका सिक्योरिटी, तो दो, दोनों कितना हो गया एट्टी फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो एट्टी फाइव हंड्रेड कहाँ जाएगा, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। लेकिन और उससे पहले देख लेते कुछ रिसीव्ड भी किया है क्या, तो क्वेश्चन में साफ लिखा है interest on security receipt side देख लीजिए आप यहाँ पे रिसिप्ट साइड कि आप आठ हज़ार रिसीव कर चुके हो, टोटल बन कितना रहा था एट्टी फाइव हंड्रेड, यानी पाँच सौ का ड्यू है, समझ रहे हो आप, पाँच सौ का ड्यू है और टोटल रिसीव आपने कितना कर रखा है एट थाउजेंड ऑलरेडी रिसीव कर रखा है और फाइव थाउजेंड इस साल का ड्यू है, यानी एटी फाइव हंड्रेड जो है वो पहले आप दिखाइए यहाँ इनकम एक्सपेंडिचर में कि एट थाउजेंड तो हम रिसीव कर लिए हैं और फाइव हंड्रेड हमारा ड्यू है, तो एटी फाइव हंड्रेड टोटल हमारा बन रहा था। तो जो ड्यू अमाउंट बचता है वो एसेट साइड में जाता है, हमें भी पता है, तो एसेट साइड में हमको फाइव हंड्रेड दिखा दिया गया कि रूड इंटरेस्ट मेरा फाइव हंड्रेड है, हो गया। और भी कोई एंट्री बची एडजस्टमेंट की? कोई एडजस्टमेंट की एंट्री नहीं। अब आप सीधा आइए ऊपर और सब कुछ डालते जाइए। कैसे, कैपिटल फंड सात लाख तिरानवे हज़ार पहले डालिए, ओके, कैपिटल फंड सात लाख तिरानवे हज़ार, ये किसमें, कैपिटल में सात लाख तिरानवे हज़ार, ओके। और, और दोनों अकाउंट का जो है वो अच्छे से देख लेते हैं। एक्सपेंस पेएबल सात हज़ार, ठीक है, एक्सपेंस पेएबल सात हज़ार है, आइए एक्सपेंस पेएबल सात हज़ार किधर गया, एक्सपेंस पेएबल सात हज़ार, अच्छा उसका एंट्री हो चुका है क्या, एक्सपेंस पेएबल सात हज़ार था, one second one second one second one second, balance sheet, अच्छा इस ये तो कैपिटल फंड वाला, ये तो ओपनिंग का है, ओपनिंग वाला थोड़ा ना क्लोजिंग में जाएगा, ओह सॉरी हो गया, ये तो ओपनिंग बैलेंस शीट का है, कोई बात नहीं। बैलेंस बीडी एक्सपेंस पेबल जो है उसको तो दिखा दिए होंगे ना, एक्सपेंस पेबल वो तो ओफ, बैलेंस शीट का आइटम क्यों हम दिखाएंगे यार, अगेन I am forgetting, ये तो बैलेंस शीट का आइटम है, ये ड्यू है प्रीवियस ईयर का। ओके, जो कैपिटल फंड इसका जो मेन बैलेंस है उसमें तो ये ऑलरेडी इंक्लूडेड होगा सात लाख तिरानवे हज़ार में, वो तो जा चुका है, फिर उससे क्या मतलब, इससे कोई मतलब नहीं। अब आइए देखिए, कैश है यहाँ पे और बैंक में भी है और हैंड में भी, दोनों में भी पैसा है, पच्चीस हज़ार और पच्चीस हज़ार। अब इसको नीचे दिखाते हैं बैलेंस शीट में, तो आइए कोई बात नहीं है। बैलेंस शीट किधर गया, हाँ कैश इन हैंड और कैश एट बैंक किधर है। अच्छा, जो पेमेंट किए उसको कैश से माइनस कर दिया, जो पेमेंट किए हैं कैश का जितने भी मतलब कैश से रिलेटेड है पेमेंट वाला, जैसे एक्सपेंस पेड, तो उसको जो है वो माइनस कर लिया, इसलिए यहाँ पे दिखा रहा है कैश एट बैंक बीस हज़ार और कैश इन हैंड ग्यारह हज़ार तीन सौ, यानी कि उसने माइनस कर लिया, जितने भी पेमेंट वाले अमाउंट है उनको माइनस कर लिया है। आप आसानी से माइनस नहीं भी करते तो टोटल अमाउंट आप दिखा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्यों? क्योंकि ये रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट है, कैश एट बैंक है पच्चीस हज़ार, कैश इन हैंड है पच्चीस हज़ार, टोटल पचास हज़ार एग्जैक्टली आप दिखा सकते थे। और सुन लीजिए, एंट्रेंस फी हो गया, ये हो गया, sale proceeds of old paper, ये कहाँ जाएगा, इनकम एक्सपेंडिचर में पंद्रह सौ, ये देखिए इनकम एक्सपेंडिचर में आ गया, और ये वाला तो हो गया ना। और, और, और sale proceeds old paper, hire of lecture hall बीस हज़ार, ये भी कहाँ जाएगा, इसी में जाएगा बीस हज़ार, ये देखिए इनकम एक्सपेंडिचर में रिसिप्ट साइड मतलब इनकम साइड। और ये हो गया इलेक्ट्रिकल चार्जेस बहत्तर सौ, किसमें, इसी में इनकम में, इनकम एक्सपेंडिचर में बहत्तर सौ। पोस्टेज स्टेशनरी पाँच हज़ार है, टेलीफोन चार्जेज उसमें पाँच हज़ार है, तो वो हो गया ठीक। और कुछ भी आपका नहीं बच रहा। जब आप टोटल करेंगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे डेफिसिट आ रहा था आपका सोलह हज़ार सात सौ का, तो जब डेफिसिट आ रहा है सोलह हज़ार सात सौ का, तो बैलेंस शीट में सोलह हज़ार सात सौ से डेफिसिट भी आप माइनस कर देंगे। ये सारा तो लिख चुके हैं, ठीक, कुछ भी बचा नहीं, सारा आइटम्स आपका मेंशन हो चुका है, सारा आइटम। तो जब सारा आइटम मेंशन हो चुका है तो आपके पास जो बैलेंस शीट जो है वो मैच कर चुका है, देख रहे ये मैच कर गया, ठीक। और, और ये तो सेकंड क्वेश्चन है, इसको आप अभी कर लेते उसमें तो कुछ बाहर है ही नहीं, उस, वो तो बहुत ईजिली हो जाएगा। समझ गया पूरा, समझ गया क्वेश्चन। मेनली क्या है उसमें समझने की चीज़ें हैं, जो पेमेंट आप कर दिए उससे कैश को जो है वो माइनस कर दिया, इस कैश को किधर गया, बैलेंस शीट का जो कैश है उसमें से वो जो पेमेंट जो इतना भी हुआ है उन सब अमाउंट को माइनस कर दिया यहाँ पे, इसलिए वैल्यू कम दिखाया, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप डायरेक्टली भी अलग अलग भी करके दिखा सकते हो। दूसरा देखिए क्या बोला है कि सब्सक्रिप्शन का अमाउंट दिया है और स्पोर्ट्स मटेरियल का भी अमाउंट दिया है, दोनों का दिया हुआ है, और बोल रहा है आपको क्या कि दोनों का कैलकुलेट कीजिए कितना अमाउंट जो है वो इनकम एक्सपेंडिचर में जाएगा और कैसे ये बैलेंस शीट में अपीयर करेंगे क्लोजिंग बैलेंस शीट में इकतीस तीन दो हज़ार अठारह, क्योंकि ये पता चला कि इकतीस तीन दो हज़ार अठारह क्लोजिंग है और ये ओपनिंग है। सुनिए, पहले बात कर लेते हैं सब्सक्रिप्शन की। तो सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड हुआ है तीन लाख पचहत्तर हज़ार, ठीक। अब आपको पता है कि करंट ईयर का एडवांस माइनस करते हैं, प्रीवियस ईयर का एडवांस प्लस करते हैं। इतना जान गया ना तो फिर ड्यू तो अपने आप ही हो जाएगा। जैसे देखिए amount due for sports material previous year का है तो इसको माइनस कर देंगे और करंट ईयर का है तो इसको हम प्लस कर देंगे। अगर ड्यू है प्रीवियस ईयर का, अरे ये तो स्पोर्ट्स मटेरियल में कर दी, ओफो ये स्पोर्ट्स मटेरियल में, सॉरी सब्सक्रिप्शन का पहले कैलकुलेशन करना है ना, वन सेकेंड। अगर आपको सब्सक्रिप्शन का पहले कैलकुलेशन करना है तो सबसे पहले हम सब्सक्रिप्शन का कैलकुलेट कर लेते हैं, वन सेकेंड। हाँ, तो सब्सक्रिप्शन का ये है ड्यू, प्रीवियस ईयर का ड्यू हम क्या करते हैं माइनस, करंट ईयर का ड्यू हम क्या करेंगे plus, subscription receipt previous year का एडवांस है तो उसको हम क्या कर लेंगे प्लस, और अगर करंट ईयर का एडवांस है तो माइनस। ये सारे प्लस माइनस तीन लाख पचहत्तर हज़ार में आप कर दीजिए तो आ जाएगा आपका, अ, subscription amount in the income and expenditure account. देखिए सारे प्लस माइनस करने के बाद आपका आ गया तीन लाख चौरासी हज़ार सब्सक्रिप्शन का हो गया। अब आइए आप मटेरियल पे, तो मटेरियल का परचेज दे दिया है आपका दो लाख पच्चीस हज़ार, ठीक, दो लाख पच्चीस हज़ार। अब अमाउंट प्रीवियस ईयर का ड्यू है सड़सठ हज़ार पाँच सौ, तो प्रीवियस ईयर का ड्यू माइनस करंट ईयर का ड्यू प्लस, तो ये दोनों को जब आप प्लस माइनस कर देंगे तो आपका टोटल परचेज अमाउंट जो है आ जाएगा किसका, मटेरियल का टोटल परचेज अमाउंट। कैसे देख लीजिए, मटेरियल का दो लाख पच्चीस हज़ार है, सड़सठ हज़ार पाँच सौ माइनस किए और सत्तानवे हज़ार पाँच सौ जोड़ दिए, तो जो एक्चुअल पेमेंट आया, जो परचेज आया वो आया दो लाख पचपन हज़ार। अब हमें पता है कि मटेरियल कंज्यूम कैसे, मटेरियल कंज्यूम ही तो जाती है इनकम एक्सपेंडिचर में, यही पूछा कि सब्सक्रिप्शन कैसे जाता है, तो वो तो हमने नेट दिखा दिया। अब मटेरियल कैसे जाता है, तो मटेरियल कंज्यूम्ड ऐसे जाता है, परचेज, परचेज अमाउंट निकाल लेते हैं जो हमने ऊपर फाइंड कर लिया, ठीक, परचेज, और उसमें जो है प्रीवियस ईयर का ड्यू माइनस कर लेते हैं और करंट ईयर का ड्यू प्लस कर लेते हैं स्टॉक का, ठीक, आप समझ गए। स्टॉक का जो है वो अब अमाउंट जो है वो प्लस कर लेते हैं, ओपनिंग स्टॉक जो है प्लस करते हैं, सॉरी ओपनिंग स्टॉक प्लस करते हैं और क्लोजिंग स्टॉक माइनस करते हैं। ये तो अमाउंट का था, ये किसका, ये अमाउंट का है, ये अमाउंट जो हम पे किए हैं, और जो हमारा स्टॉक है स्टॉक का कैलकुलेशन हम नीचे कर लेते हैं। तो टोटल हमारा अमाउंट कितना है, दो लाख पचपन हज़ार हमारा पेमेंट अमाउंट है। अब जब आप स्टॉक पे जाते हो, स्टॉक पे तो देख रहे हैं कि कितना स्टॉक मटेरियल का यूज हुआ है। तो स्टॉक जो है पचहत्तर हज़ार का स्टार्टिंग में गिवन है। स्टॉक ऑफ मटेरियल देख लीजिए पचहत्तर हज़ार वहाँ पे है। क्वेश्चन किधर गया, हाँ पचहत्तर हज़ार प्रीवियस ईयर का है और क्लोजिंग है इतना। तो purchase plus opening minus closing, ये मटेरियल कंज्यूम है। तो परचेज दो लाख पच्चीस हज़ार माइनस अमाउंट जो है प्रीवियस ईयर का माइनस ओपनिंग प्लस मटेरियल, ओफो फिर से उधर चले गए, Opening plus purchase minus closing, तो ये सारे आइटम्स ऊपर गिवन है, तो ये कितना हो जाएगा आपका 2,17,500। ये आ गया आपका इनकम एक्सपेंडिचर में जाएगा। किधर जाएगा इनकम एक्सपेंडिचर के, ये जाएगा डेबिट साइड। इनकम एक्सपेंडिचर के कहाँ जाएगा, डेबिट साइड। अब आप फिर से सुन लीजिए, सब्सक्रिप्शन अमाउंट आपको टोटल निकालना था, हमने प्लस माइनस कर दिया करंट ईयर और, और पास्ट ईयर का। जब आप मटेरियल में जा रहे हो तो पहले हमने मटेरियल का देखा कि पेमेंट कितना हमने किया है, क्योंकि इसका फॉर्मूला होता है purchase plus opening minus closing. तो परचेज में हम देखें कि एक अमाउंट तो 2,25,000 गिवन है, माइनस कुछ ड्यू है तो उसको ड्यू है तो उसको हमने माइनस किया, और कुछ करंट ईयर का तो उसको हमने प्लस किया, ये आ जाएगा purchase, purchase plus opening, purchase plus opening minus closing. तो इससे हमारा आ गया मटेरियल कंज्यूम्ड। इसको हम दिखा दिए इनकम एक्सपेंडिचर के डेबिट साइड और सब्सक्रिप्शन वाला क्रेडिट साइड। और पूछ रहा था कि बैलेंस शीट में कहाँ जाएगा कौन कौन अमाउंट, तो बैलेंस शीट में एक तो ये जाएगा स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल 31 तारीख वाला, ठीक, अमाउंट तो नहीं जाएगा वो हमें सब कुछ हो गया। सब्सक्रिप्शन जो ड्यू है liability side, subscription advance, subscription due जो है वो एसेट साइड, ये वाला वैल्यू एसेट साइड जाएगा, 2018 का ही पूछा, ये एसेट साइड और ये जाएगा लायबिलिटी साइड। बस बात खत्म। देख लीजिए सब्सक्रिप्शन अकाउंट बना दिया कि इतना जो है इनकम एक्सपेंडिचर में जाएगा, स्पोर्ट्स मटेरियल में इतना, स्पोर्ट्स मटेरियल में इतना जो है आपका इनकम एक्सपेंडिचर में डेबिट होगा। और बैलेंस शीट में देख लीजिए सब्सक्रिप्शन जो है 5250 वो वाला दिखा दिया, अमाउंट जो ड्यू स्टॉक मटेरियल है ओपनिंग वाला आ, वो दिखा दिए, और मतलब इस बार वाला जो भी है अमाउंट ड्यू है जो स्पोर्ट्स मटेरियल के लिए, अमाउंट जो ड्यू होता है वो हमारे लिए क्या है, लायबिलिटी ही तो है। सब्सक्रिप्शन जो रिसीवेबल है ड्यू है अभी रिसीव नहीं हुआ, और जो क्लोजिंग स्टॉक है वो दिखा दी, बस कहानी खत्म। ये क्वेश्चन बिल्कुल उसी की तरह है, कुछ भी चेंजेस इसमें नहीं है, ये आराम से बन जाएगा। इसमें लिख दिया कि इंटरेस्ट फी को कैपिटलाइज कर दीजिए और सिंपल सा एक फॉर्मूला दे, आ, एक इनकम एक्सपेंडिचर दे रखा है, और क्या बनाना था इसमें, इनकम एक्सपेंडिचर ही बनाना था और बैलेंस शीट और एडजस्टमेंट इसमें दिया भी नहीं है, तो ये आसानी से बन जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब आते हैं sales of goods on approval basis पे। सेल्स ऑफ गुड्स, हाँ second, sales of goods and approval basis पे जब आप आएंगे तो इसमें सिंपली आपको दो तीन बात याद रखनी है। एक बात ये याद रखिएगा कि जैसे ही सामान भेजी जाती है ना तो उसको एक्चुअल सेल की तरह रिकॉर्ड किया जाता है, ठीक। जैसे ही सामने वाला भेजेगा ना, सामने वाले पे सेल्स ऑन रिकॉर्ड बेसिस में मतलब क्या है कि मैं पहले भेजूंगा आपके पास और जब आप ले जाएंगे तो मैं मान लूँगा पहले ही सेल, बाद में आप एक्सेप्ट भी करेंगे तो मैं दोबारा एंट्री नहीं करूँगा, क्यों? क्योंकि मैं ऑलरेडी सेल मान चुका हूँ। अगर आप रिटर्न करेंगे तो मैं उसको सेल्स रिटर्न फिर एंट्री कर लूँगा, और अगर आप कुछ नहीं कह रहे हो तो उसको भी पहले मैं सेल्स रिटर्न मान लूँगा, अगर आपके पास वो सामान बचा हुआ है तो, और उसको कॉस्ट पे रिकॉर्ड कर लूँगा अपने पास कि हाँ वो बिका नहीं, वो मेरा खर्चा वापस आ गया।
मेरा जितने का गुड्स था वो वापस आ गया, उसमें कोई प्रॉफिट नहीं है। बस तीन ही चीज़, पहला मैं भेजूंगा तो उसको सेल्स रिकॉर्ड करूँगा, दूसरा अगर आपने रिटर्न किया उसको रिटर्न मानूंगा, अगर आपने कुछ रिटर्न नहीं किया, आपके पास अभी भी बाकी है, विद इन टाइम आपने नहीं किया, तो उसको भी मैं रिटर्न मान लूँगा और उसको मैं क्या मान लूँगा, कॉस्ट पे रिकॉर्ड कर लूँगा, कॉस्ट पे रिकॉर्ड करूँगा, जितने मैं भेजा था उस पर रिटर्न रिकॉर्ड नहीं करूँगा। तो पहली चीज़ है कि कभी-कभी क्या होता है, वो तो कॉस्ट की बात रखी, उससे पहले कि आप कभी-कभी भेजते हैं, सामने वाला रिटर्न किया, एक्सेप्ट किया, ये सारे, तो इस सबको आपको क्या करना है, अलग-अलग दिखाइए, इंडिविजुअली दिखाइए कि ये लोग इस, इसका आप एंट्री कैसे करेंगे एक अकाउंट में, और इंडिविजुअली दिखाने के बाद एक कलेक्टिवली दिखाइए कि कितना टोटल रिकॉर्ड आपके पास है आपके बिजनेस में और कितना टोटल रिटर्न हुआ और कितना टोटल सेल हुआ। मतलब समझिए, पहला आप ये अकाउंट बनाइए जिसमें आप दिखाइए कि आपका कौन कौन सा कस्टमर है जो एक्सेप्ट किया, रिटर्न किया, क्या किया, सब कुछ दिखाइए सारे कस्टमर के नाम के साथ। एक आप टोटल दिखाइए, नाम इग्नोर कीजिए, टोटल बताइए कि कितना उसने एक्सेप्ट किया, कितना उसने रिजेक्ट किया। सिंपल, जैसे इस किस में आप देखेंगे तो एक, दो, तीन, चार एंड पाँच और छः, दे आर सिक्स बायर्स, ठीक है। तो अगर वो छः बायर्स हैं और कोई कुछ लोग परचेज कर रहे हैं, कुछ लोग हाफ परचेज कर रहे हैं, कुछ लोग दो हज़ार रिटर्न कर रहे हैं बारह हज़ार में से, कुछ लोग सारे रिटर्न कर ले रहे हैं, कुछ लोग नहीं रिटर्न कर रहे हैं, ठीक। तो इन सब का एंट्री हम कैसे पास करेंगे, और टाइम जो है वो अलाउ है फिफ्टीन डेज, पंद्रह दिन हम उनको दे रखे हैं कि इसके बाद जो है वो सेल मान लिया जाएगा, और अगर आपने उसको एक्सेप्ट नहीं किया तो पंद्रह दिन का मैं आपको दे रहा हूँ, वरना आप उसको मैं रिटर्न ले लूँगा सिंपली। तो जब देखिए इंडिविजुअली हमने दिखा दिया कि जो है वो ए बी सी है, उसके पास दस हज़ार हमने भेजा, दस हज़ार वो सोल्ड कर लिया, रिटर्न बिल्कुल भी नहीं किया। तो मेन कॉलम हम क्या बनाते हैं, सोल्ड और रिटर्न और बैलेंस कि कितना कितना क्या क्या हुआ। सामने वाला पंद्रह हज़ार का भेजे थे, वो पंद्रह हज़ार दोनों रिटर्न कर दिया, तो पंद्रह हज़ार रिटर्न कर दिया। एक ने दो हज़ार रिटर्न किया, दस हज़ार एक्सेप्ट किया, एक ने सोलह हज़ार एक्सेप्ट कर लिया और एक ने ग्यारह हज़ार एक्सेप्ट कर लिया। अरे एक ने कुछ भी नहीं कहा, ये कुछ भी नहीं कहा, तेरह हज़ार वाला जी चाहिए तो तेरह हज़ार वाला को बैलेंस में ही रहने दिए ना, वो सोल्ड में ले गए ना रिटर्न में। अलग अलग हम दिखा दिया। नेट दिखाना हो तो, तो सारे रिटर्न पंद्रह दो सत्रह हज़ार रिटर्न इधर, ठीक है रिटर्न। अब टोटल सेल्स देख लेते हैं कितना है, सोल्ड दस हज़ार, दस बीस छब्बीस छियालीस ग्यारह सैंतालीस हज़ार का टोटल एक्सेप्टेंस है, तो ठीक है सैंतालीस हज़ार का एक्सेप्टेंस जो बच गया वो तेरह हज़ार का यहाँ देखें, यहाँ पे पार्टी नाम, पार्टी का नाम नहीं लिखे और लिख दिए, और टोटल जो सेल था वो सतहत्तर हज़ार का था, ये देख लीजिए। बस कहानी खत्म, दोनों अकाउंट बना चुके हैं, एक इंडिविजुअल और एक विदाउट इंडिविजुअलाइजिंग। मेरे कॉस्ट वाला कि भेजें आप, तो हमने कहा कि आप सेल की एंट्री पास करते हैं, तो जैसे क्वेश्चन में था कि आप जो है भेजें अस्सी हज़ार का, कोई दिक्कत की बात नहीं, अस्सी हज़ार का हमने भेजा ना, trade receivable account debit to sales अस्सी हज़ार, हम मान लिए कि सेल हो गया मेरा। अगर आप बाद में एक्सेप्टेंस भी देंगे तो ऑलरेडी इसमें इंक्लूडेड है, मैं पहले ही सेल की एंट्री पास कर दूंगा। गुड्स कुछ रिटर्न हो गया, कितने का, पैंतीस हज़ार का, ठीक है, गुड्स आपने रिटर्न कर दिया पैंतीस हज़ार का, तो मैं सेल्स रिटर्न की एंट्री कर लिया, sales return account debit to trade receivable पैंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, सारी एंट्री, दो एंट्री हो गई, ठीक है, रिटर्न कर लिया। आगे देखिए Receive letter for approval of thirty five thousand कि पैंतीस हज़ार का मैं अप्रूवल देता हूँ, तो आप बताइए किसका, क्या आप इसका एंट्री पास करेंगे? बोलेंगे अरे भाई अस्सी हज़ार मैं भेजा था, ठीक है, पैंतीस हज़ार तुम रिटर्न कर दी, अभी भी तुम्हारे पास मेरा आ, कितना बचा पैंतालीस हज़ार, और उसमें पैंतीस हज़ार का तुम एक्सेप्टेंस दे रहे हो, वो तो ऑलरेडी अस्सी हज़ार वाले में इंक्लूडेड है, क्योंकि पूरा अस्सी हज़ार का एंट्री सेल का मान लिया, तो फिर पैंतीस हज़ार की मुझे एंट्री करने की जरूरत नहीं है। फिर क्या हुआ, पंद्रह हज़ार का उसने कुछ नहीं बोला, तो पंद्रह हज़ार का अब भी बिका भी नहीं है। तो जब वो पंद्रह हज़ार का नहीं बिका, यानी कि वो उस पर राइट्स किसका है, मेरा है, तो मैं उसको रिटर्न मान लूँगा। क्यों? क्योंकि वो तो बिका नहीं है, तो रिटर्न मान लिया पंद्रह हज़ार का, पंद्रह हज़ार का। लेकिन क्या वो एक्चुअली मेरा पंद्रह हज़ार का रिटर्न है? अब आप खुद सोचिए, जब आप भेज रहे थे तो उस पर प्रॉफिट लिख कर भेज रहे थे, यहाँ पर साफ लिखा है कि कॉस्ट जितना आप भेजे ना उस पर पच्चीस परसेंट आप प्रॉफिट इंक्लूड किए हैं, ठीक, कॉस्ट प्लस ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो अगर आप पच्चीस परसेंट उस पर प्रॉफिट भेज कर भेजे थे, तो जब आप लाओगे तो क्या आपको प्रॉफिट के साथ आपके पास आएगा क्या? नहीं, वो तो प्रॉफिट के साथ आएगा नहीं, तो आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट जो कॉस्ट पे है, यानी कि वन बाई फोर ऑन कॉस्ट, यानी one by three, one by five on sale, तो वन बाई फाइव ऑफ पंद्रह हज़ार आपको माइनस करना पड़ेगा। तो पंद्रह हज़ार में से वन बाई फाइव कितने कीजिए, पंद्रह हज़ार का वन बाई फाइव कितना जाएगा, ती, तीन हज़ार होगा, तो तीन हज़ार माइनस कर दिए तो बारह हज़ार हमारा गुड्स जो एक्चुअली में स्टॉक में जाएगा वो बारह हज़ार का जाएगा। तो inventory with customer to trading account twelve thousand जा चुका है। बस इतना ही करना रहता है। हालांकि इससे भी सिंपल एक और आपको दिखा देता हूँ, हालांकि ये तो ऊपर वाले के जैसा ही है, आ, इसमें था नहीं नहीं वो जो है वो इन्वेंट्री का है, ठीक। तो हो गया कहानी ख़त्म। अब दूसरा देख लीजिए एक और क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट है, यहाँ पे अप्रूवल पे भेजा गया है कितना, सिक्सटी फाइव हंड्रेड गुड्स। तो जब वो भेजा होगा तो वो तो सेल्स की एंट्री पास कर लिया होगा कि ट्रेड रिसीवेबल या फिर मिस्टर आदित्य और मिस्टर बकीराम टू सेल्स, इन्हीं लोगों को भेजा है वो, कितना पैंसठ सौ। लेकिन क्या हुआ, this goods were sent और थर्टी परसेंट प्रॉफिट पे भेजा था, यानी कि पैंसठ सौ में थर्टी परसेंट प्रॉफिट है। इंटीमेशन वो लोग भेजे हैं एक्सेप्टेंस का पच्चीस अप्रैल को, और हम बना कब रहे हैं इकतीस मार्च को। तो इकतीस मार्च को हम क्या किए होंगे, हम इनको रिटर्न मान लिए होंगे। तो sales account debit to trade receivable, हम इसको रिटर्न मान लिए होंगे। तो पहले तो हम दिखा दिए कि इनवॉइस पे हम रिटर्न मान लिए, लेकिन हमको दिखाना किस पे चाहिए, हमें दिखाना चाहिए कॉस्ट पे, यानी कि जो थर्टी परसेंट हम एबव भेजे थे तो वो थर्टी परसेंट हम माइनस कर लेंगे, यानी हंड्रेड बाई वन थर्टी करेंगे पैंसठ सौ का, तो आपका जो है वो आ जाएगा पंद्रह सौ। तो पंद्रह सौ आप माइनस कर लेंगे, क्यों? क्योंकि पैंसठ सौ में आप पंद्रह सौ प्रॉफिट पे भेजे थे और वो भी बिका नहीं है, यानी कि आप उस गुड्स को आप अपने इन्वेंट्री में इंक्लूड कर लिए, वापस ला लिए उस जिसका कॉस्ट पाँच हज़ार था। मतलब समझ रहे हैं, बेचे हैं आप सोच करके मैं तो प्रॉफिट मुझे अर्न होने वाली है, ये लो पैंसठ सौ, लेकिन वो अभी एक्सेप्ट नहीं हुआ था। आपको उस दिन जिस दिन एक्सेप्ट नहीं हुआ है और आप बुक क्लोज कर रहे हो क्योंकि एक्सेप्ट बाद में हुआ है, तो क्या करनी चाहिए, आप उसको रिकॉर्ड करके अपने बुक में दिखाओगे कि इतने का मेरे पास सामान है, तो क्या प्रॉफिट कर, ऐड कर कर दिखाओगे? नहीं, क्योंकि वो तो बिका नहीं है, तो प्रॉफिट कहाँ से ऐड करना। तो प्रॉफिट को माइनस करोगे तो प्रॉफिट जब आप माइनस करोगे तो फाइव थाउजेंड बचेगा। फाइव थाउजेंड कैसे, हंड्रेड बाई वन थर्टी करो, hundred by one thirty into sixty five hundred, तो पंद्रह सौ आएगा, यानी कि पैंसठ सौ में पंद्रह सौ का प्रॉफिट है, तो पंद्रह सौ प्रॉफिट माइनस कर दिया, पाँच हज़ार पे रिकॉर्ड कर लिया। बाद में जो है, अब आप मान लीजिए टाइम खत्म हुआ तो हमने सेल्स रिटर्न की एंट्री पास कर ली, अब अगर वो एक्सेप्ट करेगा कोई तो उसका फिर से हमें सेल मानना पड़ेगा। आदित्य इंटीमेशन भेजा कि पच्चीस तारीख को मैं एक्सेप्ट कर ले रहा हूँ, तो ठीक, तो अगर तुम एक्सेप्ट करो तो ये लो ट्रेड रिसीवेबल टू सेल्स, मान लिया हमने कि ठीक है सेल हो गया। सामने वाला बोल रहा है कि बक्की राम जिसके पास ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड का था वो रिटर्न कर रहा है। तो अब आप बताइए, जैसे ही मेरा डेट खत्म हुआ था मेरे भाई, मैं उसमें पैंसठ सौ का ऑलरेडी रिटर्न की एंट्री पास कर चुका, तो फिर से रिटर्न करूँगा कि एंट्री पास करूँगा? नहीं पास करूँगा, तो वो हो गया ख़त्म, खत्म इतना ही था। और बोला कि बैलेंस शीट में कैसे दिखाओगे, ऊपर स्टॉक एक है गिवन है पैंसठ सौ का, आप भेजे कितना में थे, उसमें से पैंसठ सौ आप कंसाइंड किए थे, जिसमें से आपका पाँच हज़ार का आ चुका है, बस एंट्री खत्म। और ये इन्वेंट्री ट्रेड क्वेश्चन में ही गिवन है पचास हज़ार, और ये भी क्वेश्चन में ही गिवन है पचहत्तर हज़ार, और पैंसठ हज़ार को कंसाइन किया था, पाँच हज़ार का आपका इन्वेंट्री में आ चुका है, तो टोटल जो है एक लाख तेईस हज़ार पाँच सौ का बैलेंस शीट में, कहानी खत्म। इन्वेंट्री का भी हो गया। अब बिल्स ऑफ एक्सचेंज, देखिए बिल्स ऑफ एक्सचेंज में आप सिंपली इतना समझिए कि दो पार्टी होती है, एक दूसरे पे बिल साइन करते हैं, बस कहानी खत्म। और साइन करने के तरीके होते हैं, जैसे देखिए एक होता है बिल्स ऑफ एक्सचेंज, मैं आया, मैं एक सेलर हूँ, आप बायर हैं, आप परचेज करके गए क्रेडिट पे, ठीक, मैं आपसे एक्सेप्टेंस ले लिया बिल का, आप हमको बिल दे दिए, अब उस बिल से मैं पेमेंट ले सकता हूँ बैंक में, उस बिल को मैं चाहूँ तो तीसरे पार्टी को भी दे सकता हूँ। ये बायर और सेलर की बात कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पे भी पैसे की बिल जो है वो पैसे उस पर अमाउंट मेंशन रहता है और मैं पैसे ले सकता हूँ बैंक से, क्योंकि मैं बायर से एक्सेप्टेंस ले चुका हूँ। एक होता है accommodation of bill. Accommodation of bill क्या होता है, उसमें डेज ऑफ ग्रेस नहीं आती। जैसे बिल ऑफ एक्सचेंज का ड्यू डेट आता है उसमें तीन दिन और एक्स्ट्रा दिया जाता है, वो डेज ऑफ ग्रेस होता है। लेकिन अकोमोडेशन ऑफ बिल में डेज ऑफ ग्रेस नहीं आता। क्यों क्यों नहीं आता ये बताता हूँ। दो बड़े बड़े ट्रेडर्स हैं, दोनों को पैसे की जरूरत है, तो दोनों एक दूसरे पे बिल साइन करते हैं। यहाँ पे बायर सेलर नहीं है, कोई सामान नहीं बेच रहे हैं क्रेडिट डेबिट पे, वो दोनों बिल एक पेपर साइन करते हैं, उस पर अपना अमाउंट डालते हैं, बैंक से को देकर जमा करके पैसे ले लेते हैं और दोनों आपस में बांट लेते हैं और बाद में ड्यू डेट पे उसको पे कर देते हैं बैंक को। बस कहानी खत्म, इतनी सी है। पहला क्या था, पहला है आपका कि बिल है, तो बिल जब होता है तो आप क्या करते हैं, थ्री डेज ऑफ ग्रेस आप ऐड करते हैं। लेकिन जब अकोमोडेशन ऑफ बिल होता है, मतलब जो जब जब दो बायर सेलर नहीं बल्कि जो दो ट्रेडर आते हैं तो वो ये डेज ऑफ ग्रेस इंक्लूड नहीं होता। बस इतनी सिंपल सी बात है। और इतना तो आपको भी पता है कि जब हॉलीडे आ जाता है बीच में तो एक दिन पहले पे करना रहता है, और अगर बीच में एक्सीडेंट या फिर किसी भी वजह से कुछ अगर बंद होना पड़ा, ट्रांजेक्शन नहीं हो पा रहा, तो एक दिन के बाद आप कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए कुछ कुछ टर्म्स पढ़ लेते हैं। रिटायरमेंट क्या है, मान लीजिए बिल मैं साइन कर दिया था, ठीक, कि आप दस तारीख को आप पे कर देना मुझको, और अगर आप उसको आप पाँच तारीख को ही पे कर रहे हो तो मैं हो सकता है थोड़ा सा आपको रजिस्ट्रेशन दे दूँ, कम पैसे आपसे लूँ, तो ये हो जाता है रिटायरमेंट, यानी कि सामने वाला जो है वो कम ही पैसे पे रिटायर कर लिया। रिन्यूअल, अब मैंने आपको बिल साइन किया था दस हज़ार का, अब आप मेरे पास दौड़ते दौड़ते आए ड्यू डेट को बोले कि नहीं नहीं मैं नहीं पे, पे कर पाऊँगा, सौ रुपये और जोड़ दो लेकिन डेट बढ़ा दो, तो वो क्या हो गया, हो गया रिन्यूअल। उसमें हम क्या करते हैं, ओरिजिनल बिल जो है वो शुरू वाला काट देते हैं, फिर नया बिल साइन करते हैं, उसमें थोड़ा सा इंटरेस्ट हम ऐड कर देते हैं।
डिस्काउंटिंग, अब मैं बैंक में ले गया आपका बिल और पैसे उसे निकाल लिया, तो थोड़ा सा बैंक भी चार्ज काटता है और पैसे हमें दे देता है, तो ये हो गया डिस्काउंटिंग। डिजॉनर्ड, अगर आपने जो मुझे बिल दिया था उसको मैं बैंक में ले गया और उतना आपका पैसा है ही नहीं आपके अकाउंट से निकालने को, तो ये हो जाता है डिजॉनर्ड। और आप जो जिसको मैं बिल दिया था, जिसने एक्सेप्ट किया था, वही उसका जो है वो अगर चार्ज भी लगता है तो पे करेगा। इंडोर्समेंट, आपने मुझे बिल दिया था, अब मैं इसको थर्ड पर्सन को भी दे सकता हूँ, ठीक। आगे आइए सीधे क्वेश्चन पे। अकोमोडेशन वो बिल में बता चुका हूँ कि एक ट्रेडर दूसरे ट्रेडर पे साइन करता है और ड्यू डेट पे दोनों जो है वो पे कर देते हैं। यहाँ पे परचेज ऑफ सेल की कोई आ, बात नहीं होती है। सीधा आइए नीचे क्वेश्चन पे। इंसॉल्वेंसी, इंसॉल्वेंसी क्या है? सामने वाला जब पे नहीं कर पाता पैसा तो उसे इंसॉल्वेंसी कहते हैं। अब मैं मान लूँ हूँ कतरक, अब मेरे बुक्स ऑफ अकाउंट में एंट्री करनी है, सुन लीजिए। मैं एक्सेप्ट किया हूँ, मतलब बिल्स पेबल एक्सेप्ट किया हूँ to Basu for twenty five hundred accept किया था मैं बिल, और बाद में मैं उसको पे भी कर दिया, और पे कितना किया, सिर्फ एक हज़ार, यानी पंद्रह सौ अभी पे नहीं किया। और पंद्रह सौ के लिए बोला कि एक नया बिल साइन करो जिस पे पचास रुपये और साइन कर दो, यानी पंद्रह सौ पचास रुपये का नया बिल साइन करो। अब सारे का एंट्री कैसे करेंगे, तो देखिए पहले तो आप पच्चीस सौ का बिल कैंसिल करवाए हैं, डिस्चार्ज कर दिया आप बाई कैश पेमेंट ऑफ एक हज़ार, तो बिल्स पेबल अकाउंट डेबिट पच्चीस सौ टू कैश वन थाउजेंड, समझ रहे? अलग अलग भी आप करेंगे तो पता आपको चलेगा। Bills payable account debit to cash one thousand, ठीक। अब आगे देखिए क्या बोला, डिस्चार्ज करने के बाद नया बिल मैं एक्सेप्ट किया हूँ, बैलेंस अमाउंट प्लस फिफ्टी रुपये ऑफ इंटरेस्ट, यानी पंद्रह सौ पचास का नया बिल्स पेबल मैं एक्सेप्ट किया हूँ, तो टू बिल्स पेबल अकाउंट पंद्रह सौ पचास का नया, और इसमें जो बच गया वो हो गया इंटरेस्ट, जो नेक्स्ट इंटरेस्ट पे हम उसको एक्सेप्टेंस दिए हैं अगला न्यू बिल का, तो वो पचास। आप अलग अलग भी करेंगे तो यही एंट्री होगी, कोई दिक्कत की बात नहीं, एक ही में मैं कर दिया। अगर आप धीरे धीरे सुनोगे तो आपको पता चला होगा कि सारी जो एंट्री सही है। अब देखिए मिस्टर गुप्ता जो है वो एक्सेप्टेंस दिए थे चार हज़ार का, which was endorsed by Katrak to mister M. अब मैं मिस्टर एम को जो है वो आ, जो मेरे पास बिल्स रिसीवेबल बना था वो मैं मिस्टर एम को दे दिया हूँ। तो जब मिस्टर एम को मैं दे दिया हूँ तो सामने वाला डेटर किसका रह जाएगा, मिस्टर एम का। तो मैं एंट्री क्या करूँगा कि G Gupta to M Gupta, कि देखो भाई डेटर साहब तुम्हारा एक्सेप्टेंस था, तुम मेरा डेटर था, ठीक, लेकिन अब जो है वो क्रेडिटर हो चुका है एम गुप्ता, अब आप तुमको एम गुप्ता को पेमेंट करना है, ठीक। लेकिन हुआ क्या है, तो ये डिजॉनर्ड हो गया और नोटिंग चार्ज भी देना है। तो नोटिंग चार्जेस मैं बोला था कि जो है ड्रॉवी जो मेन है वही पे करता है, तो नोटिंग चार्जेस भाई साहब कौन पे करेंगे, तो नोटिंग चार्जेस पे करेंगे आपके जी गुप्ता साहब ही, क्योंकि यही एक्सेप्टेंस दिए थे। तो जी गुप्ता टू एम गुप्ता चार हज़ार बीस, चार हज़ार बीस, समझ में आ गया। ये मेरे बुक्स ऑफ अकाउंट में ये एंट्री हो रही है, मेरे कतरक, कतरक मैं हूँ और मैं इसकी एंट्री करूँगी, इतना ध्यान रखिएगा। अब क्या हुआ, बाद में वो पेमेंट भी हो गया, तो एम मेहता कैंसिल हो गया और बैंक अकाउंट से वो पैसा चला गया, कितना, चार हज़ार बयालीस, चार हज़ार बयालीस, खत्म हो गया, ठीक। वहाँ पे क्वेश्चन में है कि बाद में मेंशन हो गया। तीसरा पॉइंट देख लेते हैं, और तीसरा पॉइंट वेयर इज दैट, हाँ दलाल जो रिटायर किए हैं 2000 का bill drawn on him by Katrak for R S ten discount. सामने वाला जो है दस रुपये डिस्काउंट पे मुझसे बिल पहले ही ले लिया, यानी कि मुझे बैंक में कितना मिला 1990, तो bank account debit discount account debit to bills receivable, जो बिल मुझे मिला था उसी को तो डिस्काउंट करवाना है। हाँ तो bank account debit discount account debit, क्योंकि बैंक और डिस्काउंट हमेशा एक साथ चलते हैं, तो बिल्स रिसीवेबल 2000 खत्म हो गया। समझ में आ रहा? अगला देखते हैं फोर्थ पॉइंट। फोर्थ पॉइंट क्या है कि मेरे पास कुछ बिल्स पेबल था 5000 का, पटेल भाई साहब पे बकाया था 5000 का, ऐसे समझिए, by Patel Modi's acceptance to Katrak. अब जो है मैं बिल्स पेबल क्रिएट कर रखा था कि मुझे जो है पे करना है पटेल को। अब एक मोदी पटेल, पटेल मोदी है जी, जिनको मुझे पे करना था 5000, मतलब आप समझ रहे हैं मेरे पास बिल्स रिसीवेबल का ही 5000, बिल्स पेबल भी है 5000। मैंने अपना बिल्स पेबल सामने वाले के बिल्स रिसीवेबल से कैंसिल कर लिया, यानी कि जो मुझ पर लाइबिलिटी थी वो मैंने अपने एसेट से ख़त्म कर ली। तो बिल्स पेबल मैं अपना ख़त्म कर लिया बिल्स रिसीवेबल के साथ, तो बिल्स पेबल खत्म हो गया बिल्स रिसीवेबल के साथ। अब आप बोलोगे बिल्स रिसीवेबल को ही डेबिट कर दो, अरे भाई रिसीव करने वाले से और थोड़े ना रिसीव किए हैं, हम रिसीव करने वाले को कैंसिल कर दिए हैं, तो रिसीव को कैंसिल करना तो उसको क्रेडिट ही करना पड़ेगा, तो B R cancel payable debit खत्म। और क्या है, हाँ ये देख लीजिए एक अच्छा सा क्वेश्चन है, जर्नल एंट्री यहाँ पे पास करनी है और किसके बुक में, booster in book of mister A, ठीक है। Mister B accepted a bill, यानी कि सामने वाला अगर बिल एक्सेप्ट किया तो मेरे पास बिल्स रिसीवेबल बन गया, तो बी ने एक्सेप्ट किया तो bills receivable account debit to B, दस हज़ार, दस हज़ार का वो एक्सेप्ट किया। ओके देखिए धीरे धीरे पढ़ते जाएंगे सारा बनता जाएगा। ऑन सत्रह अगस्त फॉर थ्री मंथ्स, ठीक है तीन महीने के लिए ए ऑन सत्तर कितना है, फर्स्ट अगस्त two thousand seventeen for three months, ठीक है तीन महीने के लिए वो एक्सेप्ट किया है, तो लिख दिए सत्रह जो अगस्त है, अगस्त 2017 यही टाइम है, हाँ फर्स्ट अगस्त दो हज़ार सत्रह। टी हिज क्या है, this was T his this was for the amount which B owed to A, ठीक है देना था। On the same date mister A got the bill discounted at the bank for ninety eight thousand, मतलब जब बिल मैं प्रेजेंट करने गया तो नाइन्टी एट थाउजेंड मिला और नाइन्टी एट हंड्रेड मिला और टू हंड्रेड क्या हो गया आपका, आपका टू हंड्रेड डिस्काउंट हो गया, तो बैंक अकाउंट डेबिट हमें मिला और जो बिल्स रिसीवेबल था वो कैंसिल कर दिया दस हज़ार का। आगे देखिए क्या हुआ अगला, इतना तक एंट्री हो गया। On due date B approached A for the renewal of bill, बोला कि देखो भाई मैंने नाइन्टी एट हंड्रेड नहीं दे पाऊंगा, रिन्यू करो। ए बोला कि ठीक है मैं रिन्यू तो कर दूंगा लेकिन दो हज़ार तुम अभी दो और जो इंटरेस्ट है तीन महीने का वो बारह परसेंट के रेट से दो ऑन द रिमेनिंग अमाउंट, दो हज़ार घटा दीजिए, ठीक है, और आठ हज़ार जो बाकी है उस पर आप रिमेनिंग जो है वो आप क्या देंगे, आठ हज़ार का तीन महीने और बारह परसेंट के रेट से आप दीजिए आप इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट यानी कि बी अकाउंट डेबिट हमारा डेटर बन गया है बी, कितने का, टू इंटरेस्ट दो सौ चालीस, दो सौ चालीस का, और हमने पुराना वाला जो था दस हज़ार वाला वो हमने आ, क्या किया, देखिए बी अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट, क्यों? क्योंकि बी का acceptance is to be renew, यानी कि बी जो है फिर से एक्सेप्ट करने वाला है, तो बी हमारा फिर से डेटर बन गया दस हज़ार का, और वो बोला है कि दो, दो सौ चालीस और दूंगा इंटरेस्ट के साथ, वो हो गया। अब टोटल उसको देना कितना था, दो हज़ार तो अभी देना है और इंटरेस्ट वाला दो सौ चालीस, तो इसको आप एक साथ भी कर सकते हैं, अलग अलग हमने कर दिया। कैश अकाउंट डेबिट उसको देना है बाईस सौ चालीस, बिल्स रिसीवेबल नया साइन क्या है वो आठ हज़ार का, दस हज़ार वाला कैंसिल हो गया है, और टू बी दस हज़ार दो सौ चालीस। हालांकि यहाँ पे बैंक अकाउंट नहीं, यहाँ पे क्या होनी चाहिए, यहाँ पे होनी चाहिए टू बी आर अकाउंट, क्यों? क्योंकि बिल्स रिसीवेबल मेरा ख़त्म हो गया है और बी फिर से हमारा डेटर बन गया, टू बिल्स रिसीवेबल अकाउंट, ठीक है, दस हज़ार का। यहाँ पे कैंसिलेशन का एंट्री हुआ, कैंसिल किया हमने दस हज़ार वाला, ऊपर वाला जो मेन था दो सौ चालीस का, उस पर इंटरेस्ट ऐड किया, ठीक, तो दो सौ चालीस का इंटरेस्ट, और नया उसमें से मैं दो हज़ार चालीस जो बाईस सौ चालीस टोटल हुआ, क्यों? क्योंकि दो हज़ार और मांग रहा हूँ और इंटरेस्ट भी मांग रहा हूँ तीन महीने का, तो तीन महीने का इंटरेस्ट दो सौ चालीस और दो हज़ार और मांग लिया तो कितना हो गया बाईस सौ चालीस, और जो नेक्स्ट जो मैंने साइन किया वो आठ हज़ार का हमने साइन कर दिया, टोटल दस हज़ार दो सौ चालीस। आगे देखिए, थ्री मंथ के लिए साइन किया, न्यू बिल वो फिर से तीन महीने के लिए एक्सेप्ट किया, ठीक है, these arrangements were carried out, और बाद में उससे सिर्फ फोर्टी परसेंट ही मिल पाया, सिक्सटी परसेंट हमारा बैड डेट हो गया, यानी कि इसमें से हमें कितना मिला, हमें आठ हज़ार में से आठ हज़ार जो था उस, उस, उस दिन bank account debit to bills receivable, क्यों बैंक में हमने प्रेजेंट किया तो हमें इतना हमने डाल दिया एंट्री कि B account bank account debit to bills receivable, क्योंकि बी इंसॉल्वेंट हो गया, तो बी जब इंसॉल्वेंट हो गया तो बी को ही हम डेबिट करेंगे ना, वही तो हमारा डेटर था, तो B account debit to bills receivable, यानी बिल्स रिसीवेबल तो कैंसिल हो गया, ठीक है, क्योंकि बी इंसॉल्वेंट हो गया तो बिल्स तो गया मेरा, और वो डेटर कौन था, बी था, तो कितना का आठ हज़ार का, आठ हज़ार का ही नया साइन हुआ था, ये देखिए, ठीक, दो हज़ार का था उसको तो हमने इंस्टेंट कैश ले लिया था, और इंटरेस्ट भी जो हम बनाए थे वो भी इंस्टेंट कैश ले लिए थे, आठ हज़ार का नया साइन किए थे, और उससे रिसीव कितना हुआ, सिर्फ फोर्टी परसेंट, तो एट थाउजेंड का फोर्टी परसेंट थर्टी टू हंड्रेड में रिसीव हुआ, अड़तालीस सौ हमारा बैड डेट और टोटल हमारा आठ हज़ार का था, कहानी खत्म। आगे देखेंगे तो इससे भी आसान क्वेश्चन है, बिल्कुल सिमिलर ही है, तो वो आराम से बन जाएगा। अगला देख लेते हैं आपका अकाउंट करेंट है क्या, one second one second, what is happening, ये आपका अकाउंट करेंट का है, ओके, खैर उसको छोड़ते हैं। एवरेज ड्यू डेट इस पे आते हैं, कोई खुल क्यों नहीं रहा, वन सेकंड वन सेकंड, पढ़ तो रहे हैं यार, प्रसन्नता चैट नहीं पढ़ रहे भैया। प्रो राटा इम्पोर्टेंट है, हाँ इम्पोर्टेंट है, उससे भी क्वेश्चंस आते हैं। खैर आते हैं सीधा क्वेश्चन पे जिस पे थे, किधर गया सारा। One second, one second, is it responding और not? One second, one second, just just wait. Okay, थोड़ा सा one second, one second, one second. अरे यार दो घंटे में हमको लाइव ख़त्म करनी थी। एक सेकेंड मैं पॉपअप में रखता हूँ आपको। अकाउंट करेंट देखना था, ओके आइए। सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंसेस या टेक्निकल प्रॉब्लम्स। खैर अकाउंट करेंट पे आते हैं। तो देखिए अकाउंट करेंट में सिंपली क्या करते हैं, यहाँ पे क्या है, एक म्यूचुअल ट्रांजैक्शन होती है। मैंने आपसे परचेज किया, आपने मुझसे परचेज किया, आपने कुछ पे किया, मैंने कुछ आपसे रिसीव किया, ये सब कुछ होता है। लेकिन एक पॉइंट ऑफ टाइम हम डिसाइड करते हैं कि टोटल हमारा जो है वो इंटरेस्ट आखिर हो कितना रहा है, इंटरेस्ट हमारा हो कितना रहा है, हम इंटरेस्ट कैलकुलेट करते हैं। एवरेज ड्यू डेट में हम क्या करते हैं, एक डेट स्पेसिफाई करते हैं जहाँ हमें पेमेंट करना है। यहाँ पे हम इंटरेस्ट आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं कि किस डेट पे हमको या आपको कितना पे करना है, ठीक। तो इसका मेन जो है जो क्वेश्चन उसका जो कॉलम पहले दिखा देते हैं कि आपको क्या करना रहता है।
आपको क्या करना रहता है, वन सेकंड वन सेकंड, कॉलम किधर गया, अरे यार, हाँ, पहले आप लिखते हैं ड्यू डेट, फिर आप काउंट करते हैं कि जिस दिन तक का एक अमाउंट स्पेसिफाइड है कि इस दिन तक आपका कितना अमाउंट बन रहा है। प्रोडक्ट यानी ये कहाँ से बनेगा, ड्यू डेट के बाद जितना डेट आया उसमें आप अमाउंट को मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो आ जाएगा आपका प्रोडक्ट। हालांकि उल्टा दे दिया, प्रोडक्ट को इधर कर देनी चाहिए थे। ड्यू, ड्यू डेट और वहाँ से कितना डेट बच रहा है आपका, जो अमाउंट ऊपर स्पेसिफाइड है उतना अमाउंट में आप गुना कर देंगे तो आपका आ जाएगा प्रोडक्ट। सिंपली ये डेबिट और ये क्रेडिट यही चलेगा। क्वेश्चन दिखा देते हैं आपको। पहले फॉर्मूला, फॉर्मूला क्या है, जो भी आपका अमाउंट वहाँ पे बैलेंस में बचेगा, समझ रहे हैं, प्रोडक्ट का अमाउंट, तो प्रोडक्ट का अमाउंट डिवाइडेड बाई हंड्रेड क्योंकि परसेंटेज निकालना है, और total date in respect of one divided by three sixty five और रेट ऑफ इंटरेस्ट जो, जो भी आठ परसेंट दस परसेंट रहेगा उसको लगा देना है। मतलब समझिए अगर मंथली है तो वन बाई ट्वेल्व, अगर डेट में है तो वन बाई थ्री सिक्सटी फाइव, कुछ भी दिक्कत की बात नहीं है। फॉरवर्ड बैकवर्ड क्वेश्चन वैसा नहीं पूछता, डायरेक्टली पूछता है अकाउंट करेंट से, तो सीधे देख लेते हैं। जैसे कि इसमें देख लीजिए यहाँ पे क्या है, अकाउंट करेंट प्रिपेयर करना है to be rendered by A to B, यानी कि B in account current with A है, और रेट क्या लगाना है दस परसेंट। अब यहाँ पे कोई अमाउंट आएगा जिसपे हमें रेट लगाना है दस परसेंट और डेज लगा देंगे तो one divided by three sixty five और हमारा जो है वो निकल जाएगा कितना अमाउंट होगा। खैर, balance owing from B, B he account current में है और बी पे बाकी है कितना छः सौ, और कब, एक जुलाई को, तो एक जुलाई को टू बैलेंस बी डी और छः सौ, जुलाई में होते हैं टोटल इकतीस दिन। अब बताइए जो बनाना है आपको वो बनाना है इकतीस दिसंबर तक एज पर द क्वेश्चंस। देख लीजिए किधर गया क्वेश्चन, हाँ एज पर द क्वेश्चन आपको जो है वो कब का बनाना है, इकतीस दिसंबर को बनाना है। तो इकतीस दिसंबर को हमने लिख दिया कि इकतीस दिसंबर को बना रहे हैं at the rate ten percent per annum जैसे क्वेश्चन बोला। अब इकतीस दिसंबर तक जब आप जाएंगे जुलाई वन से, तो आपका जो है अब जोड़िए, जुलाई में पूरे इकतीस दिन, अगस्त में तीस दिन, सितंबर तीस, अगस्त में इकतीस, सितंबर तीस, अगस्त में हाँ तीस होता है, जुलाई में इकतीस, तीस, अगस्त सितंबर में तीस, अक्टूबर इकतीस, नवंबर तीस, दिसंबर इकतीस, वन एटी फोर डेज, तो वन एटी फोर डेज हमने लिख दिया। अब देखिए ये तो बैलेंस बाकी था, ठीक, इतना याद रखिएगा कि पहला जो डेट होता है ओपनिंग ना, इसमें हम पूरे मंथ वाला डेट हम काउंट करते हैं। देखिए नेक्स्ट सत्रह जुलाई को क्या हुआ, गुड्स सोल्ड टू बी, हम खुद अकाउंट बना रहे हैं और गुड्स हमने सेल किया है बी को, तो B account debit to sales होगा ना, तो बी अकाउंट अगर डेबिट और बी का ही हम अकाउंट बना रहे हैं तो डेबिट साइड में सेल्स लिख देंगे, समझ रहे हैं? जो डेबिट हो रहा है ना, सामने वाला अगर डेबिट हो रहा है बी ही अकाउंट करेंट में, और बी अगर डेबिट होगा तो इस साइड, और क्रेडिट होगा अगर जिसमें बी वो इस साइड।
और सत्रह जुलाई से जब आप चलेंगे तो एक सौ सड़सठ दिन, सिंपली सत्रह जुलाई है तो सत्रह दिन इससे माइनस माइनस आप कर लीजिए तो एक सौ सड़सठ बचेगा, तिरासी सौ पचास आ जाएगा अमाउंट। प्रोडक्ट कैसे, अमाउंट पचास है, पचास गुने एक सौ सड़सठ amount eighty three fifty. Cash received from B यानी कि cash account debit to B एक अगस्त को, तो cash account debit to B यानी कि बी क्रेडिट साइड, तो कैश लिखकर बाई कैश अकाउंट सिक्स फिफ्टी यहाँ पे लिख दीजिए क्रेडिट साइड आ गया। जहाँ बी क्रेडिट होगा तो क्रेडिट साइड, बी डेबिट होगा तो डेबिट साइड, इतना ध्यान रखिएगा। जो अकाउंट करंट में होता है उसका सामने वाली पार्टी का एज ए डेटर समझ लीजिए ट्रीट करें। Goods sold to B, goods B को सोल्ड सेल किए तो B account debit to sales, तो बी अकाउंट डेबिट तो सेल्स इधर आ जाएगा, देखिए टू सेल्स उस तारीख को सात सौ, और यहाँ से इकतीस, सबको इकतीस दिसंबर तक ही जाना है, जो भी ट्रांजेक्शन होगा इकतीस दिसंबर, और कोई ट्रांजेक्शन अगर इकतीस दिसंबर को पार कर जाएगा तो हो जाएगा रेडिंग, ठीक हो गया। गुड्स सोल्ड टू बी फिर तीस अगस्त को तो चालीस, तो तीस अगस्त को चालीस हमने लिख दिया, तीस अगस्त को चालीस, और दिन यहाँ से इकतीस दिसंबर तक एक सौ तेईस बच रहा है तो एक सौ तेईस गुने चालीस उनचास सौ बीस, समझ रहे हो आप। और यहाँ पे ये वाला okay, cash received from B, तो B account cash account debit to B, तो कैश लिख के थ्री फिफ्टी, कैश लिखकर थ्री फिफ्टी रिसीव हो गया। और दिसंबर तक जाने में एक सौ इक्कीस दिन बच रहा था हमारा। सितंबर के B accepted a bills at three months date, अब मतलब बिल्स सामने वाला एक्सेप्ट किया है, सिंपल समझिए, बिल्स अगर एक्सेप्ट किया है और वो कितने का एक्सेप्ट किया है, टू फिफ्टी का, तो bills receivable account debit to B, यही होता है ना जनरल एंट्री, जब सामने वाला एक्सेप्ट कर लेता है तो वो हम, हमारा बिल्स रिसीवेबल जो है वो मेन बन जाता है मेरा एसेट, और वो सामने वाला कैंसिल हो जाता है, तो वो क्रेडिट हो रहा है तो बी, तो क्रेडिट में यहाँ पे लिख दिया बिल्स रिसीवेबल। दिसंबर चार को ये ट्रांजेक्शन हुआ है टू फिफ्टी, तो सत्ताईस दिन बच रहा है, सत्ताईस चार इकतीस होता है, सड़सठ सौ पचास। और सुनिए, गुड्स बाउट फ्रॉम बी यानी कि purchase account debit to B, तो यहाँ पे भी परचेज लिख देंगे और क्रेडिट साइड ही जाएगा क्योंकि बी क्रेडिट हो रहा है थर्टी, ये देखिए बाई परचेज अकाउंट हो गया। अब अगला goods sold to B, B को सेल करें तो B account debit to sales, तो यहाँ पे डेबिट हो रहा है बी, तो इधर सेल्स में लिख देंगे, इधर बी टू सेल्स ट्वेंटी, और उनचास दिन बच रहा है क्योंकि नवंबर ट्वेल्व की बात है, देख लीजिए यहाँ पे। हाँ, दिसंबर फोर्टीन को क्या हुआ, December fourteen cash received from B, अगर कैश उससे रिसीव हो रहा है हमें तो क्या हो जाएगा इसका एंट्री, कैश टू बी, यानी कि यहाँ पे बी जो क्या हो रहा है क्रेडिट, तो क्रेडिट साइड में चले जाते हैं, क्रेडिट साइड में आ गए बाई कैश अकाउंट, सेवेंटी डेज बच रहा है इस साल का, ख़त्म, तेरह सौ साठ, ठीक है। तो ड्यू डेट वाला हम लेकर चलते हैं, इसमें जितना ड्यू डेट दे रखा है, जैसे यहाँ पे देखिए थ्री मंथ्स का ड्यू डेट था, तो आप जोड़िए एक सितंबर में तीन महीने आप ऐड कीजिए तो कितना हो जाएगा, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, चार दिसंबर, तो उसमें टोटल डेट बचेगा कितना, ट्वेंटी सेवन डेज, तो वही ट्वेंटी सेवन डेज हम यहाँ लिए थे, ठीक है।
हो गया सब कुछ। जब आप कर देंगे इतना, तो जब आप प्रोडक्ट टोटल करेंगे ना, प्रोडक्ट टोटल, तो ये ज़्यादा निकलेगा, ये ज़्यादा और ये कम। इसमें बैलेंस निकल रहा होगा आपका सड़सठ जीरो उनासी, ये आपका इसका बैलेंस होगा, ठीक है। बैलेंस अमाउंट को भी आप बैलेंस नहीं कीजिएगा, मेन चीज़ है आपको प्रोडक्ट को पहले बैलेंस करना है। तो जितना प्रोडक्ट सड़सठ जीरो उन्नीस आया तो कित क्या आप किए होंगे, आप किए होंगे सड़सठ जीरो उन्नीस, one second I am showing you, सड़सठ जीरो उन्नीस नब्बे है, अच्छा ओहो क्या हो रहा है यार। खैर ये जो अमाउंट है इसमें आप टेन परसेंट लगाए होंगे, जैसे एज पर क्वेश्चन जो टेन परसेंट रेट पूछा है, टेन परसेंट और डिवाइडेड बाय थ्री सिक्सटी फाइव, इतना अगर आप करेंगे तो आपका जो अमाउंट है थ्री सिक्सटी फाइव में लेकर चल रहा हूँ यहाँ पे एंजम्पशन, वो आएगा, देखिए यहाँ पे लिख भी दिया डिवाइडेड बाय थ्री सिक्सटी फाइव, अट्ठारह पॉइंट अड़तीस। अब आप अमाउंट कॉलम को टोटल कीजिए तो ये चौदह सौ अट्ठाईस पॉइंट समथिंग आएगा। अब इसके बाद यहाँ पे मैं वन लिख देता हूँ, इसके बाद आप क्या कीजिए, इसको खींच कर ले जाइए यहाँ पे और देखिए कि अमाउंट कॉलम में कितना बैलेंस बच रहा है। तो अमाउंट कॉलम में इतना बैलेंस बचेगा जब आप अमाउंट कॉलम टोटल करोगे अड़सठ पॉइंट अड़तीस। ऐसा नहीं कि स्टार्टिंग में या प्रोडक्ट को भी बैलेंस यहाँ पे कर देना और अमाउंट को भी बैलेंस, नहीं, प्रोडक्ट को बैलेंस करोगे तो यहाँ पे हमेशा बचेगा और ये जो बचेगा इसी में हम थ्री सिक्सटी फाइव से डिवाइड करेंगे और रेट से मल्टीप्लाई और आपका जो अमाउंट है वो अमाउंट कॉलम में यहाँ पे डाल देंगे, क्योंकि इंटरेस्ट हमारा अमाउंट पे हमेशा क्रिएट होता है और क्रिएट करने के बाद देखेंगे कि कितना अमाउंट बच रहा है। ये अकाउंट करेंट का सिंपल सा क्वेश्चन, कुछ इसमें ऐसा एक्स्ट्रा नहीं था, ठीक है। ये देखिए सामने वाला भी है वही है, लेकिन इसमें मेन है रेड इंक वाला। रेड इंक वाला क्या है कि जो आपका यहाँ पे रेड इंक हो जाता है, दिन डेट जो है एक्सपायर कर जाता है, जैसे पंद्रह मार्च को आपको बनाना है, ठीक, और आपका जो है वो एक्सपायर हो जा रहा है, मतलब डेट आगे चले जा रहे हैं, तो उसको क्या करना है, ट्वेंटी नाइन डेज मान लीजिए इसमें आगे चला गया था, अप्रैल मार्च ही नहीं अप्रैल के भी पार हो गया था, तो जब वो ट्वेंटी नाइन डेज कितना है, हाँ ट्वेंटी नाइन डेज आगे चला गया था, तो इसको क्या करनी चाहिए थी, हम बिल्स रिसीवेबल को करते हैं डेबिट, डेबिट होना चाहिए था, तो मैं अमाउंट में डेबिट में लिख दिया, लेकिन क्योंकि ये अप्रैल में चला जा रहा था, लेकिन हम अमाउंट पंद्रह मार्च को ही बना रहे थे, तो वहाँ से पंद्रह मार्च से अप्रैल तक जितना आगे गया रि, रिवर्स साइड में हम उसको प्रोडक्ट कॉलम में दिखा दिए। यहाँ पे अमाउंट कॉलम रिवर्स में अमाउंट कॉलम खाली रहेगा, डेट्स को तो हम कुछ करते नहीं है, लेकिन यहाँ पे अमाउंट कॉलम रहेगा स्टार्टिंग वाले में, जो इसका रियल एंट्री है। बस इतनी चीज़ ही याद करने की चीज़ थी, समझ गए। अकाउंट करेंट। अब कुछ बचा एवरेज ड्यू डेट, ठीक है, एवरेज ड्यू डेट देख लेते हैं, उसमें क्या एवरेज ड्यू डेट। अब आप एवरेज ड्यू डेट को समझिए, एवरेज ड्यू डेट में क्या है, आ, ये कुछ नहीं करना है, आप खरीदे हैं सामान, किस डेट पे जो है अब हमारा जो है वो पेमेंट कर देनी चाहिए ताकि अच्छे से सब कुछ हो जाए, और उस ड्यू डेट को मतलब एक ऐसा स्पेसिफिक डेट जिस पे हमने बहुत सारे परचेज सेल्स किए हैं, परचेज किए हैं, उनका अमाउंट आपको मुझ पे बाकी है, एक स्पेसिफिक डेट जहाँ पे मैं आपका पेमेंट कर दूँ वो होता है एवरेज ड्यू डेट। निकालते कैसे हैं, निकालते ऐसे हैं कि हम बेस डेट एक ले लेते हैं, बेस डेट और ऊपर प्रोडक्ट लेते हैं और नीचे अमाउंट ले लेते हैं, बस खत्म हो जाती है। प्रोडक्ट क्या होता है वो दिखा देते हैं, और इंटरेस्ट जैसे उसमें कैलकुलेट करते थे अकाउंट करेक्टर वैसे ही कैलकुलेट करेंगे। मान लीजिए आपको बहुत सारा डेट दे रखा है कि ठीक है आपने ट्रांजैक्शन इस दिन को किया, आपका ड्यू डेट इतना है, फिर आपने यहाँ से ट्रांजैक्शन किया था, आपका ड्यू डेट ये है, फिर आपने ट्रांजैक्शन किया, फिर आपका ड्यू डेट किया है, ऊपर क्वेश्चन में गिवन रहेगा। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि आठ मार्च को क्या हुआ, Mehnaz accepted the following bill drawn by Shahnaz, सामने वाली बिल को एक्सेप्ट कर रही है, कितना four thousand four four months, ठीक। सिक्सटीन मार्च को एक्सेप्ट की five thousand for three months, सात अप्रैल को वो छः हज़ार फॉर फाइव मंथ्स और सत्रह मई को पाँच हज़ार फॉर थ्री मंथ्स। सिंपली आप समझिए इसमें हम क्या करते हैं, हम एक डेट उठाते हैं जिसको हम कॉमन मान लेते हैं और उसके बेस पे हम अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट फाइंड करते हैं। उसके बाद जो भी आता है तो प्रोडक्ट बाई अमाउंट कर देते हैं और बेस डेट जो हम स्टार्टिंग में ले रखे थे उसको ऐड कर देते हैं और जितने डेज आते हैं वही हमारा हो जाता है एवरेज ड्यू डेट। और अगर उस पर इंटरेस्ट सेव करने की बात कर रहा है तो वहीं से अमाउंट जो ऊपर गिवन है उस टोटल अमाउंट में जो एवरेज ड्यू डेट आया उससे हम फाइंड कर लेते हैं। हालांकि उतना डिफिकल्ट नहीं है, अब आप समझिए क्वेश्चन को। ऊपर ड्यू डेट गिवन था ग्यारह तारीख को, उन्नीस तारीख को, दस तारीख को, सारे ड्यू डेट। अमाउंट कितना, चार हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार, पाँच हज़ार, यानी टोटल बीस हज़ार। अब बेस डेट अर्लियर को हम लेते हैं, अर्लियर को क्यों लेते हैं, ताकि कैलकुलेशन में आसानी हो जाए। जैसे सबसे अर्लियर जो ड्यू डेट है वो उन्नीस छः का है, तो उन्नीस छः को हमने मान लिया बेस डेट। तो बेस डेट जब आप मान लिए उन्नीस छः को, उन्नीस छः दो हज़ार अठारह का बेस डेट मान लिए, तो बेस डेट में अमाउंट आपका कितना है, जीरो, क्योंकि आज ड्यू की अमाउंट कितना रहेगा, जीरो ही रहेगा अगर यही बेस डेट और आ, आपका ड्यू डेट भी है तो ये जीरो, तो जीरो में आप पाँच हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो। लेकिन यहाँ से उन्नीस छः से जब आप ग्यारह सात तक जाएंगे, यहाँ से यहाँ तक, तो बाईस दिन लगेगा, और बाईस दिन लगेगा तो बाईस दिन और चार हज़ार अमाउंट तो अट्ठासी हज़ार। यहाँ से आप यहाँ तक आएंगे तो आपको एटी थ्री डेज़, यहाँ से फिर से आप यहाँ से यहाँ तक आएंगे तो आपको सिक्सटी टू डेज़। तो ये सारे अमाउंट्स को आप नंबर ऑफ डेज से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका है आठ लाख छियानवे हज़ार, आठ लाख छियानवे हज़ार आपका टोटल प्रोडक्ट और आपका जो अमाउंट था वो बीस हज़ार। तो total product by total amount क्या होता है फार्मूला प्लस बेस डेट। तो बेस डेट उन्नीस तारीख को मान लिए थे ये वाला, ये उन्नीस तारीख को ड्यू डेट को ही हम लेकर चलते हैं, ट्रांजैक्शन डेट को तो नहीं लेकर चलेंगे। आठ लाख छियानवे हज़ार बटा बीस हज़ार, ये हो गया प्रोडक्ट, ये हो गया अमाउंट। टोटल आपका डेज कितना आया उन्नीस छः दो हज़ार अठारह में पैंतालीस दिन आप ऐड करेंगे तो आ जाएगा तीन अगस्त दो हज़ार अठारह। अब क्वेश्चन में बोला कि आप इंटरेस्ट सेव करना चाहते हैं एक सौ संतावन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वन फिफ्टी सेवन का इंटरेस्ट सेव करना चाहते हैं तो ठीक है, करना चाहते हैं वन फिफ्टी सेवन का, हम देख लेते हैं। पहले देखते हैं कि जो हमारा बीस हज़ार टोटल अमाउंट है उस पर अगर हम रेट लगाते हैं तो कितना अमाउंट बचेगा। तो रेट लगाएं अगर हम टोटल ये जो अमाउंट है बीस हज़ार का, उस पर जो हमारा रेट गिवन है तो आया छत्तीस सौ, थर्टी सिक्स हंड्रेड, ठीक। अब आप सोचिए कि हम इसको in respect of three sixty five days किस दिन को हम इंटरेस्ट एक सौ संतावन रुपये बचा सकते थे। यहाँ पे तो डेज ही पूछ रहा है, तो डेज पूछ रहा है तो डेज को मान लीजिए एक्स, क्योंकि हमें पता नहीं था, या फिर वाई यहाँ पे जैसे मान लिया वाई बाई थ्री सिक्सटी फाइव, और कितना हमें बचाना है छत्तीस सौ। छत्तीस सौ कहाँ से आया, बीस हज़ार का अठारह परसेंट ऊपर क्वेश्चन में बोल दिया है कि अठारह परसेंट रेट है। तो जैसे मल्टीप्लाई किए तो ये आया वन कितना है आपका वहाँ पे एक्स मान लीजिए, तो एक्स या वाई मानिए, जो मानिए उतना मान लीजिएगा तो आपका आएगा सिक्सटीन डेज। यानी कि विद इन सिक्सटीन डेज अगर आप पे कर देते हैं sixteen days earlier than the average due date, तो आपको जो है वो बच जाएगा पैसा एक सौ संतावन रुपये। वन सेकेंड, समझ गए इस चीज़ को। यहाँ पे जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए बन जाता है क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन हर बार पूछता है एवरेज ड्यू डेट का, लेकिन यही एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें थोड़ा सा आपको समझने की जरूरत होती है। एवरेज ड्यू डेट भी कैलकुलेट करते हैं, प्लस और क्या करते हैं, एवरेज ड्यू के ड्यू डेट के साथ साथ हम आ, ये भी कैलकुलेट करते हैं कि किस दिन को हमारा इंटरेस्ट सेव हो जाएगा। तो इसके लिए हम सिंपली यही करते हैं कि आ, आ, इसके लिए हम ये करते हैं कि जो हमारा टोटल अमाउंट है उस पर हम रेट लगा देते हैं, ठीक। तो उससे हमारा क्या हो गया कि इतना एक अमाउंट आ गया जिसको हमको बचाना है। अब छत्तीस सौ आ गया, अब छत्तीस सौ आ गया तो उसको किस डेट पे जो है ये बच सकता है, तो जब डेट फाइंड करना है वहाँ से, तो आप वहाँ पे डेट को जो है एक्स लीजिए बाई थ्री सिक्सटी फाइव कीजिए और जो छत्तीस सौ उसमें मल्टीप्लाई कीजिए, आपका आ जाएगा डेट, उस दिन को आप बचा लेंगे। और ये ड्यू डेट भी वाला भी क्वेश्चन था, तो ड्यू डेट भी क्लियर, और इंटरेस्ट भी बचाना था, इंटरेस्ट भी क्लियर, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और, और इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं हो सकती। इन्वेंट्री, इन्वेंट्री जो है वो सबसे आसान चैप्टर है, सबसे आसान, मतलब बिना कुछ बताए भी मैं इन्वेंट्री का पूरा सोल्यूशन आपको करवा सकता हूँ। वन सेकेंड, क्या है, एक सेकेंड फॉरवर्ड के साथ अकाउंट में मैंने MTP सीरीज 2 भी किया था, टाइमर लगा के पचास मार्क्स आए थे, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं। भैया ACCOUNTS की कॉन्सेप्ट क्लियर तो हैं, तो आपको क्या लगता है कि क्या करना चाहिए? वापस मॉड्यूल क्या है, मॉड्यूल कर लो, काफ़ी है module. I will suggest only module. Modules, modules are the keys. Module से जो है आपको एट्टी टू नाइन्टी क्या नाइन्टी फाइव परसेंट क्वेश्चन भी हो सकता है कि देखने को मिले, एट्टी परसेंट तो हमेशा आपको देखने को मिलता है। खैर, I am coming back to my life. Noise हो रही है क्या? ओके, नो प्रॉब्लम, नहीं नॉइज नहीं हो रही। आते हैं इन्वेंट्री। अभी इन्वेंट्री में हमको क्या करना है वो समझ लीजिए आप। इन्वेंट्री में कुछ भी नहीं, हमें ये दिखाना रहता है, सुन लीजिए, सिर्फ सिर्फ मैं यहाँ पे ज़्यादा बोलने की कोशिश करूँगा कि मेरे पास कितना का स्टॉक बचा हुआ है कॉस्ट पे। सिंपल, मैंने लाया, मैंने बेचा, मैंने प्रॉफिट पे जोड़ कर भेजा, सामने वाले ने रिटर्न कर दिया, तब उसको कॉस्ट पे ही दिखाना है, प्रॉफिट हटाना है, बस। मतलब जो भी स्टॉक हम दिखाएंगे उसको कॉस्ट पे दिखाएंगे, बात खत्म। यही है आपका इन्वेंट्री। क्वेश्चन देखेंगे डायरेक्टली, आइए सीधा क्वेश्चन, कोई दिक्कत की बात नहीं, इतना समझ गए ना, काफ़ी है।
जैसे इसमें था कि हमारे पास गोडाउन में अभी मैंने देखा कि पचास हज़ार का मेरे पास स्टॉक है, हम, हमको अब इकतीस मार्च को गुड्स आ, मतलब अकाउंट क्लोज करनी चाहिए थी, लेकिन इकतीस मार्च के बाद मैं देख रहा हूँ कि आ, क्या क्या ट्रांजेक्शन्स हुई है और मुझे कब का क्लोज करना है, कैलकुलेट करना है, इकतीस मार्च का ही। इकतीस मार्च के बाद में जो भी हुए हैं उनको सबको रिटर्न मानना होगा। अगर स्टॉक गए होंगे तो उसको लाना होगा, अगर लाए हैं तो उसको भेज देना होगा। मतलब समझ रहे, अगर मैं बाद में सेल करता हूँ और अभी मुझे पता है कि कितना का सेल हुआ है, यानी कितना का स्टॉक मेरे पास कम है, तो क्या आज से पिछले दिन वो सेल सेल हुआ होगा? नहीं, पिछले दिन तो वो इंक्लूडेड होगा, तो उसको वापस लाना होगा, यानी कि जो सेल हुआ होगा उसको वापस लाना होगा और जो परचेज हुआ उसको भेज देना होगा, माइनस करना होगा, सिंपल। तो देखिए क्या रहेगा, पाँच हज़ार का मेरे पास स्टॉक दिखा रहा है, ठीक है, दिखा रहा है पाँच हज़ार का, तो लिख लिए, पचास हज़ार का दिखा रहा है, सॉरी, हम लिख लिए कि ठीक है पचास हज़ार का मेरे पास स्टॉक दिखा रहा है, ओके। अब देखते हैं क्या हुआ है इकतीस मार्च और पंद्रह अप्रैल के बीच में, क्योंकि हम बुक्स क्लोज कर रहे थे इकतीस मार्च को ही। सेल किए हैं इकतालीस हज़ार का, ठीक है, कैश सेल्स रह जाए जो भी, और नीचे पढ़ रहे हैं कि उसमें सेल्स रिटर्न हो गया है एक हज़ार का, यानी कि हम टोटल जो है बाद में सेल किए हैं चालीस हज़ार का, ठीक। तो चालीस हज़ार का जब आप नेट सेल आप किए हैं, यानी कि आपका स्टॉक वो चालीस हज़ार से कम दिखा रहा है। इकतीस तारीख को ये कम दिखा रहा होगा? नहीं, ये इकतीस तारीख को चालीस हज़ार से ज़्यादा दिखा रहा होगा। लेकिन ये तो सेल वैल्यू है, सेल वैल्यू मतलब जब भी आप सेल करते हो तो उसको प्रॉफिट इंक्लूड करके भेजते हैं, तो इसमें से प्रॉफिट घटाना होगा। वो पता कैसे चलेगा? आपको पता चलेगा लास्ट में। लास्ट में कहीं भी क्वेश्चन में लिखा रहेगा कि आप उसको प्रॉफिट पे भेजे थे, किस चीज़ पे भेजे थे। यहाँ पे लिखा है कि आप ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट पे भेजे हैं, तो जब आप सेल किए हैं बीस परसेंट प्रॉफिट पे बाद में, तो बाद में तो आपका स्टॉक कम दिख रहा है, लेकिन इकतीस तारीख को तो वो स्टॉक होगा। तो क्या अभी वो जिसको चालीस हज़ार में आप बेचे वो चालीस हज़ार का होगा? नहीं, पहले वो कम का होगा, आपने प्रॉफिट ऐड करके भेजा, कितना कम का होगा? ट्वेंटी परसेंट आप उसमें से लेस कर लीजिए, यानी कि वो एट्टी परसेंट पे दिखाइए। तो चालीस हज़ार का अस्सी परसेंट कितना हो गया? चालीस हज़ार का अस्सी परसेंट बत्तीस हज़ार, बत्तीस हज़ार का था वो, आठ हज़ार वो आपका प्रॉफिट था, बीस हज़ार आप प्रॉफिट उसमें ऐड किए थे, क्योंकि क्वेश्चन में लिख रखा है कि जो भेजे हैं, जो सेल हुआ है उसमें बीस परसेंट प्रॉफिट जो है वो ऑलरेडी इंक्लूडेड है। तो भाई अभी सेल हुआ तब ना वो हमारा चालीस हज़ार का दिख रहा है, अगर ये सेल नहीं हुआ होता तो वो जो है बत्तीस हज़ार का ही था मेरे पास, ठीक। इकतीस तारीख को बत्तीस हज़ार का था। अगला देख लेते हैं, आराम आराम से करेंगे, कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। परचेज़ किए पाँच हज़ार चौंतीस का। अब बताइए, अगर मैंने कोई परचेज किया है, सामान मैंने परचेज किया, मुझे उससे प्रॉफिट कुछ होगा? परचेज कर रहा हूँ, नहीं, मेरा उतना एक्चुअल कॉस्ट लगा, अब उसको सेल करूंगा ज़्यादा में, तो परचेज किया हूँ पाँच हज़ार चौंतीस का, तो पाँच हज़ार चौंतीस सिंपली मैं दिखा दूंगा वहाँ पे कि देखो भाई पाँच हज़ार चौंतीस का जो मैं अभी परचेज कर रहा हूँ, जो ज़्यादा दिख रहा है वो इकतीस तारीख को नहीं दिखना चाहिए, तो इकतीस तारीख को पाँच हज़ार चौंतीस घट गया, ठीक, ओके। अब आपको क्यों घटा दिया? अरे भाई इकतीस तारीख को ये परचेज जो अभी स्टॉक में इंक्लूडेड है वो इकतीस तारीख को थोड़ा ना इंक्लूडेड होगा, ये तो पंद्रह अप्रैल की बात है, इकतीस मार्च के बाद की बात है। परचेज रिटर्न हुआ है नहीं, ये तीन हो गया। पंद्रह मार्च को और क्या हुआ, ये देखिए पंद्रह मार्च की बात कर रहा है, समझ रहे हैं, हम इकतीस मार्च की एंट्री कर रहे थे, अब रियल एंट्री होगा।
दस हज़ार गुड्स हम सेंड किए थे सेल्स ऑन रिटर्न बेसिस पे, अप्रूवल दिए थे फोर वीक के लिए, रिटर्न हो गया forty percent of the goods on दस अप्रैल। अच्छा, बाद में रिटर्न हुआ, approving the rest the customer was below sixty April. बोल रहा है कि रिटर्न जो हुआ है ना दस हज़ार का, फोर्टी परसेंट तो रिटर्न हो गया था किस दस अप्रैल को, तो बाद में वो रिटर्न हुआ था, पहले तो हुआ था नहीं। यानी कि बाकी जो सिक्सटी थाउजेंड का स्टॉक है वो सेल्स है। मतलब आप समझिए अभी का जो है, मतलब इकतीस तारीख के बाद की मैं बात कर रहा हूँ, फोर्टी परसेंट तो रिटर्न है, ठीक, ओके रिटर्न है, सिक्सटी परसेंट मेरा सेल है, तो सिक्सटी परसेंट अगर निकालेंगे तो ये कितना आ रहा है आपका, आपका छः हज़ार आ रहा है। दस हज़ार का सिक्सटी परसेंट आपका से छः हज़ार। सिंपल सा मैं इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि इस तरीके से आप कॉन्सेप्ट समझेंगे तो आप इन्वेंट्री के सारे क्वेश्चन कर जाएंगे। तो सिक्सटी परसेंट अभी मेरा सेल है कब का, ये अप्रैल में, और मार्च का ही हमको अकाउंट बनाना है। तो छः हज़ार का जो सेल हम दिखा रहे हैं, तो अगर इसको अगर हम सेल नहीं करते तो ये कितने का होता सामान। अब हम सेल कर रहे हैं तो बीस परसेंट प्रॉफिट पे कर रहे हैं, तो छः हज़ार का बीस परसेंट कम कर देंगे तो छः हज़ार का अस्सी परसेंट यानी कि अड़तालीस सौ का ये स्टॉक पहले से होगा इकतीस तारीख तक। कितने का होगा, अड़तालीस सौ का। ये देखिए दिखा भी दिया यहाँ पे अड़तालीस सौ का, समझ रहे हैं। ऊपर नीचे भी आप कर सकते हैं, पहले जैसे ये लेस नीचे दिखाया इसलिए किया, हालांकि आप ऊपर नीचे कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो अड़तालीस सौ का जो है वो अभी सेल बाद में हुआ है, कौन, अप्रूवल बेसिस वाला, तो बाद में हुआ तो उसको सेल में इंक्लूड कर लिए, इकतीस तारीख को ये सेल में होगा अड़तालीस सौ। आगे देखिए, a trader has received goods, अभी मुझे गुड्स भी रिसीव हुआ है आठ हज़ार का in March for sale on consignment, जिसमें से twenty percent goods have been sold, पहले ही बिक गया, और fifty percent by the fifteenth April. This sales are not included in the above sales, ये सेल्स में इंक्लूडेड नहीं है। अब आप समझ रहे हैं, सेल्स में इंक्लूडेड नहीं है का मतलब क्या है, ये ये सेल्स नहीं माने गए हैं। तो जब माने नहीं गए हैं यानी कि स्टॉक में इंक्लूडेड होंगे ऑलरेडी, तो हमको इसको क्या करनी चाहिए, हमें तो इसको स्टॉक से हटा देनी चाहिए। मतलब समझिए ये बोल रहा है कि जो बाद में भी आप सेल किए हैं, मान लीजिए मैंने बाद में सेल किया, ठीक है, कितने का सेल किया, ट्वेंटी परसेंट और फिफ्टी परसेंट, सेवेंटी परसेंट का हमने सेल किया। बोला कि इसको आप रिकॉर्ड नहीं किए हैं, अगर इसको आप रिकॉर्ड में कर लेता बाद में पंद्रह अप्रैल को तो क्या करता, फिर इकतीस मार्च में जाने के लिए इसको माइनस करता, लेकिन क्योंकि इसको रिकॉर्ड नहीं किए तो मुझको माइनस किसको करनी चाहिए, बाकी रेस्ट थर्टी परसेंट को, यानी कि उसको सेल हम मान चुके होंगे। क्या बोला कि these are not included in the above sales, तो ट्वेंटी परसेंट और थर्टी परसेंट को सेल माना ही नहीं गया है, यानी कि ये तो ऑलरेडी वहाँ पे स्टॉक पे दिख रहे होंगे। स्टॉक पे जो चीज़ मैंने बेचा ही नहीं वो तो मेरे पास स्टॉक में होगा, लेकिन जो थर्टी परसेंट, क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट और फिफ्टी परसेंट के बारे में बोल दिया, लेफ्ट थर्टी परसेंट के बारे में नहीं बोला, वो जो है वो सेल हुए हैं, उसका कोई यहाँ पे एंट्री नहीं है। ये सब तो सेल नहीं हुए, मुझे पता है ये सब सेल नहीं हुए, लेकिन पिछले वाला सेल हुआ था आठ हज़ार वाला, आठ हज़ार में से थर्टी परसेंट, तो उसका हमको सेल में दिखाना होगा। मतलब आप समझिए फिर से कि बीस परसेंट और पचास परसेंट आगे जाकर सेल हुआ या फिर पहले भी सेल हुआ, उसको हम इंटर नहीं किए हैं, तो मान लीजिए अगर कोई बाद में सेल हुआ उसको इंटर नहीं किया तो उसको घटाने की थोड़ा ना जरूरत है, जो जैसे होगा वैसे होगा। स्टॉक मेरे पास था, मैंने बेच दिया उसको और मैंने उसको बुक में से माइनस ही नहीं किया, तो वो तो उतना का उतना ही रहेगा, कोई दिक्कत की बात है नहीं। गलती यहाँ पे दिखानी है कि गलती को कैसे सही करनी है। अब जो लेफ्ट थर्टी परसेंट जो एक्चुअल में सेल हुआ है आपका बाद में, उसको आपको क्या करना होगा, उसको आपको यहाँ से गायब करना होगा। यानी कि टाइम के बाद सेल कौन हुआ होगा, थर्टी परसेंट, तो आठ हज़ार का थर्टी परसेंट चौबीस सौ, इसको आपको हटाना होगा। ऊपर वाले को तो हटाने की जरूरत है, वो ऑलरेडी इंक्लूडेड है, क्यों? क्योंकि वो रिकॉर्डेड ही नहीं है। लेकिन जो रिकॉर्ड हो गया है एज ए सेल और वो बाद में सेल हुआ है, यानी कि बाद में वो घटा हुआ दिखा रहा है, पीछे पिछले बात तो अगर वो घटा हुआ है तो इधर क्या करने का, घटाने का, मतलब समझ रहे हो, unsold stock out of the goods received on consignment basis, fifty percent और ट्वेंटी परसेंट तो वो तो सेल हो चुका है, तो उसकी तो कुछ एंट्री करनी, जो अनसोल्ड है तो उसको क्या करना होगा, हमको हमको उसको सेल करना होगा। तो जब आप सेल करेंगे उसको थर्टी परसेंट को, तो वो चौबीस सौ सेल माना जाएगा आपका। बोलेगा थर्टी परसेंट कैसे, आठ हज़ार का थर्टी परसेंट, क्यों, ट्वेंटी परसेंट तो सेल माने के लिया गया, फिफ्टी परसेंट को भी जो है वो सेल है, इंक्लूडेड ये नहीं है, यानी कि इंक्लूडेड कौन था, आठ हज़ार वाला, ठीक है, थर्टी परसेंट वाला, तो थर्टी परसेंट वाला जब वहाँ पे ऑलरेडी मेंशन है तो उसको हमको हटाना ही पड़ेगा ना। ये तो सेल नहीं हुए, ये तो स्टॉक्स में ही है, लेकिन जो ऑलरेडी सेल था पहले से उसको तो हमको हटाना ही पड़ेगा। तो हटाने के लिए मैं यहाँ से माइनस कर दिया उसको, क्योंकि थर्टी परसेंट वाला जो है वो एक्चुअल में क्या हुआ है कि पहले का आइटम है जो सेल हो चुका है। पहले से अगर आप लेकर चलें तो उसको सेल मान लीजिए, और अगर अभी आप लेकर चल रहे हैं तो उसको अनसोल्ड मानना पड़ेगा। तो unsold stock out of the received of the goods on consignment basis. मेरे पास कोई स्टॉक है, मैं बाद में उसको सेल कर रहा हूँ, तो अभी उसको तो अनसोल्ड ही मानूंगा ना, पीछे जा रहा हूँ तो उसको तो अनसोल्ड मानना पड़ेगा। बाद में हमको पता चला कि पंद्रह पर बीस परसेंट और पचास परसेंट बिक गए, लेकिन उससे पहले जो बचा हुआ था वो थर्टी परसेंट बचा हुआ था, तो इसलिए हम उसको दिखा दिए। और most important and the most easiest question यहाँ पे है। इसमें क्या करना है, कुछ नहीं, जो सामने वाला बिक गया है उसको वापस लाना है, और जब भेजे तो थे, बेच जब बेचे होंगे तो प्रॉफिट पे बेचे होंगे, उसको कॉस्ट पे वापस लाना है। जैसे देखिए एक लाख सड़सठ हज़ार पाँच सौ का मेरे पास कोई स्टॉक है, ठीक है, यहाँ पे लिख दिए हम कि मेरे पास स्टॉक है एक लाख सड़सठ हज़ार पाँच सौ का। एक एक करके हाँ दो मिनट में बना लेते हैं, देख लीजिए कैसे। अड़सठ सौ पिछहत्तर का प्रॉफिट मार्जिन थर्टी थ्री परसेंट लगाकर हम भेजे थे, और ये नेक्स्ट ईयर का है, तो नेक्स्ट ईयर का है यानी कि प्रीवियस ईयर में नहीं होगा। तो प्रीवियस ईयर में इसको अगर हम प्रीवियस ईयर का कैलकुलेट कर रहे हैं, जैसे इकतीस मार्च को हम कैलकुलेट करें दो हज़ार उन्नीस का, और ये दो हज़ार बीस में सेल हुआ है, यानी दो हज़ार उन्नीस में सेल नहीं होगा, तो जब दो हज़ार बीस में सेल हुआ अड़सठ सौ पिछहत्तर का प्रॉफिट जोड़कर, तो प्रॉफिट घटा कर ये कितना होगा, तो वन फोर्थ जब माइनस करेंगे अड़सठ सौ पिछहत्तर में से, क्योंकि वन बाई थ्री कॉस्ट पे होता है, तो वन बाई फोर आ, सेल पे हो जाता है, ये देखिए कॉस्ट पे। तो जब आप माइनस करेंगे इसका, या hundred by hundred and thirty three point three three करेंगे इंटू अड़सठ सौ पचहत्तर, तो जो अमाउंट आएगा उसको इसमें से माइनस कर लीजिए। तो उसको सत्रह सौ उन्नीस आ रहा था, उसको अड़सठ सौ पचहत्तर में से हमने माइनस किया, जो वैल्यू आया वो यहाँ पे ऐड में दिखा दिया इक्यावन सौ छप्पन। आगे देखिए नौ हज़ार का अमाउंट है जिस पे डिस्काउंट था दस परसेंट ट्रेड डिस्काउंट, तो परचेज था किसके लिए, ये भी नेक्स्ट ईयर का है, यानी कि प्रीवियस ईयर में जब इसको ले जाएंगे तो हमको इसको क्या करना होगा, माइनस करना होगा। तो नौ हज़ार, नौ हज़ार में से दस परसेंट इक्यासी सौ, तो इक्यासी सौ क्या हो जाएगा हमारा, माइनस हो जाएगा। ये देखिए क्यों, क्योंकि अब भी परचेज कर रहे हैं, ये हमारे पहले से स्टॉक में तो होगा नहीं। अब मान लीजिए मैं दो हज़ार उन्नीस का बना रहा हूँ और दो हज़ार बीस में मैं कोई सेल किया हूँ, तो दो हज़ार बीस में तो स्टॉक कम दिखेगा, तो पिछ-, पिछले टाइम पे तो ये स्टॉक होगा, तो उसको क्या किए हम ऐड कर लिए। तो अभी जो हम परचेज कर रहे हैं, जिसको हम अभी दिखा रहे हैं कि ज़्यादा मेरे पास स्टॉक है, क्या ये पहले होगा, पहले ही नहीं होगा, तो पहले ही नहीं था तो पहले से उसको माइनस कर लिया एटी वन हंड्रेड। आगे देखिए, और during the stock market price up three hundred, three hundred हो गया किसी स्टॉक प्राइस का जो कि सेल्स रिटर्न हुआ है। कोई स्टॉक था जिसका थ्री हंड्रेड प्राइस है वो रिटर्न हुआ था। आपको पता है कि जो भी हम सेल किए थे वो थर्टी थ्री परसेंट हम प्रॉफिट पे सेल किए थे। यहाँ पे देख लीजिए, तो थर्टी थ्री परसेंट इस, अ, निकालिए कॉस्ट का और इसे माइनस कीजिए, यानी कि three hundred into one by hundred and thirty three. तो जब आप ऐसे करेंगे तो आपको कितना आएगा, वन फोर माइनस कीजिए इसमें से पच्चीस माइनस कीजिए पच्चीस, तो कितना पचहत्तर, तीन सौ, दो सौ पच्चीस बचेगा, क्योंकि पचहत्तर तो माइनस हो जाएगा, तो पचहत्तर जब माइनस होगा तो दो सौ पच्चीस बच जाएगा, समझ रहे हैं। Three hundred minus, twenty five percent कर दीजिए, twenty five percent sorry twenty five percent, twenty one fourth होगा, क्योंकि one by three on cost है, वन फोर्थ। ओके now कोई ग्यारह सौ पच्चीस का आपके पास मशीन था जिसको आपको पाँच सौ पच्चीस लेना था, तो आप उसको छः सौ एक्स्ट्रा ले रखे तो छः सौ आप कम लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो छः सौ कम लिए इन्वेंट्री का, क्यों, लॉस ऑन रिवेल्यूएशन, उसका वैल्यू कम हो गया है। अब सुनिए, due to heavy flood certain goods costing fifteen fifty were received from supplier beyond the delivery date. जिस डेट को मिलना चाहिए था उससे बाद में हमें रिसीव हुआ इतने का गुड्स, लेकिन कस्टमर क्या बोला कि देखो भाई एन आर भी इस गुड्स का मैं इतना ही दूंगा बारह सौ पचास, यानी कि इसका वैल्यू जो है वो गिर चुका है कितने से, तीन सौ से, तो उस तीन सौ को भी नीचे दिखा दिए, और reduction in the value of the account of default तीन सौ। अब कुछ नहीं, वैल्यू ऑफ स्टॉक आ गया एक लाख तिरसठ हज़ार चार सौ इकतीस। मेन जो था कि जो आप परचेज कर रहे हैं और अगले साल आपने परचेज किया, यानी कि पिछले साल वो इंक्लूडेड नहीं होगा तो पिछले साल से उसको हटाइए। अगर अगले साल आपने सेल किया यानी पिछले साल वो सेल नहीं हुआ होगा तो उसको आप एक इंक्लूड कीजिए, बस कहानी खत्म। और ये इसमें कुछ नहीं है, आपको ये दिखाना है कि आपने परचेज किया कितना, सौ units at the rate thirty, तो इधर अमाउंट दिखा दीजिए कितना हो गया तीस हज़ार। फिर फिफ्टी इशू किया तो माइनस कर दीजिए, फिफ्टी एट द रेट थर्टी तो माइनस कर दीजिए उसमें से कितना, तो पंद्रह हज़ार बच जाएगा, फिर बैलेंस पंद्रह हज़ार। अब देखिए दो सौ एट द रेट फोर्टी अस्सी हज़ार हो जाएगा ना, चालीस गुना आठ हज़ार होगा क्या, हाँ आठ हज़ार, तीन हज़ार ही हुआ, हाँ तो आठ हज़ार, तो आठ हज़ार फिर से आप यहाँ पे ऐड कर दीजिए, पंद्रह हज़ार आठ हज़ार वैसे। फिर हंड्रेड यूनिट्स जो है कंज्यूम हुआ है तो हंड्रेड यूनिट्स उसमें से माइनस कीजिए, ठीक। और पूछ किस पे रहा है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, तो हंड्रेड यूनिट्स जब आप कंज्यूम करोगे तो पहले फिफ्टी यूनिट्स इसमें से माइनस कर लीजिएगा और बाकी बाकी जो है और इसका रेट कितना रहेगा, एट द रेट थर्टी रहेगा इसका। और जब इसमें से हंड्रेड आप इशू करेंगे तो एट द रेट फोर्टी से, और फिर जो बच जाएगा हंड्रेड वो इसी का बच जाएगा, तो इससे एट द रेट फोर्टी आप माइनस कर लीजिएगा इसका, यानी कि हंड्रेड एट द रेट फोर्टी ही बचेगा। ओके, इन्वेंट्री खत्म। वन सेकेंड वन सेकेंड, अब फाइनल अकाउंट और क्विक वे में कर रहा हूँ ताकि आपकी जो है आसानी हो जाए। हैट्स अप टू यू, बोलो, I have without, please check live chat. हाँ बोलो, वन मिनट, ये टू आवर्स एंड थर्टी मिनट्स का हो जाएगा, कोई बात नहीं। अरे ठीक है भाई, बोलो तो। बिग फैन वाई, और क्विकली कोशिश करो यार, मेरे को तीन घंटा में एनी how complete कर देना है, ठीक है। मैं आपके पास वापस आऊँगा, I will be live within ten minutes after completing this session, ठीक है, आऊँगा मैं, चिंता मत करना, पहले कंप्लीट कर देते हैं। हाँ तो देखिए, जब आप मैन्युफ आप अकाउंट पढ़ते हैं मैन्युफैक्चरिंग एंड नॉन मैन्युफैक्चरिंग, तो उसमें सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात यह है कि मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट जब आप बना रहे हैं तो उसमें सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड, देखिए मैं कह रहा हूँ अभी आप सुन लीजिए, सिर्फ दो मिनट सुनिएगा, दो मिनट को पूरा क्लियर कर दूंगा। जब आप गुड्स प्रोड्यूस कर रहे हैं ना, तो उसमें जितने आपके खर्चे लग रहे हैं प्रोड्यूस करने में, हीटिंग, लाइटिंग, जो भी लग रहा है, direct wages, direct labour, direct material, जो भी डायरेक्ट एक्सपेंसेज हैं या फिर कुछ ओवर रेट्स जो कि डायरेक्टली मटेरियल पे ही या फिर उसके प्रोडक्शन या फिर मैन्युफैक्चरिंग पे ही लग रहा है, तो उसको आप मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में दिखाते हो। मैं बताऊं कैसे, कोई वर्क इन प्रोग्रेस है, कोई रॉ मटेरियल है, कोई ओपनिंग स्टॉक है, किसका opening stock of raw material ही समझिए, closing stock of raw material, इसको माइनस कर देते हैं और ओपनिंग और परचेज को ऐड कर देते हैं। कोई डायरेक्ट वेजेज है, ये डायरेक्ट एक्सपेंस है, डायरेक्ट एक्सपेंस मतलब जो डायरेक्टली आपको लग रही हो प्रोडक्शन पे या मैन्युफैक्चरिंग पे। प्राइम कॉस्ट, इन सब का सबको मिलाकर आ जाता है प्राइम कॉस्ट। कोई फैक्ट्री एक्सपेंसेस जो है वो डायरेक्टली लग रहा है मैन्युफैक्चरिंग में, कुछ रॉयल्टी लग रहा है उसी पे, कोई हायर चार्जेस लग रहा है, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, रिपेयर मेंटेनेंस, ये सारे अगर लग रहे हैं डायरेक्टली किस पे, मटेरियल पे, तो ये किस में आएगा, ये मैन्युफैक्चरिंग में आएगा। यानी कि जब आप मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट बनाते हो ना, मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट, तो उसमें क्या आप दिखाते हो कि जितना भी प्रोडक्शन से रिलेटेड कॉस्ट है वो इसमें आएगा। अब जो प्रोडक्शन से बाहर हो गया वो जाएगा ट्रेडिंग पीएल बैलेंस शीट में। अब आप समझिए ट्रेडिंग पीएल में क्या जाएगा, तो ट्रेडिंग में जाएगा जो फिनिश्ड गुड्स से रिलेटेड एक्सपेंसेस है, मतलब गुड्स अगर फिनिश हो गया तो उससे रिलेटेड जितने एक्सपेंसेस हैं वो जाएंगे ट्रेडिंग अकाउंट में। समझ रहे हो आप, जैसे कि फिनिश्ड गुड्स, फिनिश्ड गुड्स का रॉ मटेरियल बच गया, ओपनिंग क्लोजिंग, तो वो कहाँ जाएगा, ट्रेडिंग अकाउंट में, समझ रहे। तो इतना ही करना है आपको। और अब भी जब आप डब्ल्यू आई पी कर रहे हैं तो ओपनिंग डब्ल्यू आई पी यहाँ पे आएगा, क्योंकि वर्क इन प्रोग्रेस अभी प्रोसेस में मैं आपको बोला हूँ कि जितना भी गुड्स से रिलेटेड चीज़ें हैं वो मैन्युफैक्चरिंग में, तो ओपनिंग वहाँ पे तो क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी यहाँ पे। बाई प्रोडक्ट अगर कुछ प्रोड्यूस करते टाइम कुछ बच रहा है तो आपको पता है, मान लीजिए गन्ने बनाते हैं या फिर नारियल को उसको पूरा कॉम्प्रेस किया जाता है तो उसका एक बाई प्रोडक्ट निकलता है। हालांकि अभी गुड्स प्रोड्यूस नहीं हुआ है, वो बाई प्रोडक्ट का यूज नहीं है, तो बाई प्रोडक्ट जब इनिशियली ही रिलीज होती है तो उसको कहाँ दिखाएंगे, क्रेडिट साइड पे, ठीक है। तो बाई प्रोडक्ट को भी क्रेडिट साइड पे, क्योंकि ये इनकम की तरह होता है। तो सारे खर्चे इधर, और खर्चे कैसे, जो मैन्युफैक्चरिंग से डायरेक्टली रिलेटेड है, जैसे कुछ ऑफिस का खर्चा हो गया तो वो तो रिलेटेड है ही नहीं मैन्युफैक्चरिंग से, वो तो अलग है, तो अलग चला जाएगा। वो कहाँ जाएगा, मैं वो जाएगा आपका पी एन एल में। तो सुन लीजिए फिर से, मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में डायरेक्टली मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड सारे खर्चे, यानी कि अभी प्रोडक्शन के टाइम पे जितने खर्चे लग रहे हैं, अभी प्रोड्यूस नहीं हुआ है। अगर प्रोड्यूस हो गया, फिनिश्ड गुड्स बन गया, तो उसके बाद वाला खर्चा, तो अगर कोई फिनिश्ड गुड्स बना, फिनिश्ड गुड्स का फिनिश्ड गुड्स का रॉ मटेरियल है ओपनिंग क्लोजिंग, तो वो कहाँ जाएगा, वो जाएगा ट्रेडिंग में। तो इतना ध्यान रखिएगा, रॉ मटेरियल जो है वो तो आता है इसी में, ओपनिंग और क्लोजिंग किसमें, मैन्युफैक्चरिंग में, लेकिन ट्रेडिंग पीएल में जो जाता है वो फिनिश्ड गुड्स का रॉ मटेरियल जाता है, ठीक है। इतना आप याद रखिएगा। ट्रेडिंग अकाउंट फिर जिसमें मैन्युफैक्चरिंग बनाते हैं, और मैन्युफैक्चरिंग का जो बचेगा बैलेंस, ये देख लीजिए, जो बैलेंस बचेगा वो ट्रेडिंग अकाउंट में चला जाएगा, सिंपल, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि प्रोडक्शन हो गया। अब प्रोडक्शन का जितना अमाउंट सारा बच गया, उसके बाद जो बैलेंस बचा उसका वो जाएगा ट्रेडिंग में। ट्रेडिंग में कहा, after production, after production and before selling, जितने भी खर्चे हुए वो चले जाएंगे आपके ट्रेडिंग ट्रेडिंग में। और पीएल में क्या जाएगा, आफ्टर सेलिंग जितनी हो रही है उसके बाद के खर्चे या ऑफिशियल खर्चे, तो वो सारे चले जाएंगे आपके पी एन एल में। समझ रहे हो, मतलब तीन स्टेज में समझो। एक प्रोडक्शन, तो प्रोड्यूस जब हो रहा है प्रोडक्ट तो उस टाइम पे जितने खर्चे लग रहे हैं मैन्युफैक्चरिंग में जाएगा। अब आप बोलोगे पता कैसे चलेगा, भाई क्वेश्चन में तुम देखो ना, रॉयल्टी, रॉयल्टी डायरेक्टली नहीं गिवन रहेगा, रॉयल्टी फॉर दिस दिस ऐसे लिखा रहेगा, तो वो क्या लगता है। या फिर अगर आप रॉयल्टी को ऐसे भी समझो तो किसी को प्रोडक्ट को आप अपने पास लाते हो, खरीदते हो, तो आप पेमेंट करते हो, तो बताओ ये भी, ये तो प्रोडक्शन से पहले के खर्चे हैं, तो इसको आप कहाँ यूज करोगे, मैन्युफैक्चरिंग में। वैसे ही डायरेक्ट वेजेज, वेजेज कैसे देते हो, डायरेक्ट वेजेज जो डायरेक्टली मटेरियल प्रोड्यूस करने में आपके खर्चे लग रहे हो, तो ये सारे खर्चे जो डायरेक्टली लग रहे हो या इनडायरेक्टली लग रहे हो, कैसे भी लग रहे हो, अगर वो प्रोडक्ट पे लग रहे हैं ना प्रोड्यूस करने में, ड्यूरिंग प्रोडक्शन, कंप्लीशन में नहीं, कंप्लीशन के पहले, तो वो जाएंगे मैन्युफैक्चरिंग में। अब मैन्युफैक्चरिंग के बाद गुड्स प्रोड्यूस हो गया, तो प्रोड्यूस होने के बाद और सेल होने से पहले जितने खर्चे लगते हैं वो जाएंगे ट्रेडिंग में। उसके बाद अगर सेलिंग के बाद जितने खर्चे लगते हैं वो जाएंगे पीएल में। तो सेलिंग के बाद के खर्चे आपके एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस या फिर आप सैलरी दे रहे हो, वेजेस दे रहे हो, जो भी दे रहे हो, तो सारे जाएंगे पी एन एल में, समझ गए। तो फिनिश्ड गुड्स से रिलेटेड जो भी है वो सारे जाएंगे ट्रेडिंग में। अब आइए प्रोडक्शन एक्सपेंसेस यहाँ पे हम दिखाते हैं, जैसे में वेजेज हो गया, कोई इलेक्ट्रिसिटी डायरेक्टली उस पर यूज हो रहा है तो ये मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में चला जाएगा, ठीक है। ट्रेडिंग में क्या है ये देखिए, relating to buying and selling, buying and selling के जितने हैं ट्रेडिंग में चले जाएंगे, क्योंकि ट्रेड मतलब ट्रेड और क्या। आगे आते हैं P and L account. P and L account में क्या जाता है, मैन्युफैक्चरिंग ट्रेडिंग एंटिटी के द्वारा प्रिपेयर किया जाता है। It is use to determine net profit हम दिखाते हैं। इसके डेबिट साइड में क्या होता है, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड, जो मैं बात बोला आपको, सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब वही बोला कि सेल से पहले जितने वो ट्रेडिंग में, उसके बाद पी एंड एल में, समझ रहे हो आप। पहले प्रोड्यूस किए उसका एक्सपेंसेस मैन्युफैक्चरिंग में, अब जब प्रोड्यूस कर दी उसके बाद के जो खर्चे हैं सेल करने से पहले वो ट्रेडिंग में। अब पी एंड एल में क्या जाएगा, पी एंड एल में वो जाएगा जो आफ्टर सेल है, मतलब ड्यूरिंग द सेल. चलिए ये आ, थोड़ा सा समझना में समझने में आसान हो जाता है। अब बैलेंस शीट में देखिए, बैलेंस शीट में क्या है, पूरा आइटम आप जान रहे हो कि इधर एसेट्स, इधर लाइबिलिटी, इधर कैपिटल एसेट्स, कैपिटल लाइबिलिटी, बस कहानी खत्म। मेन जो आपको सिखाना है मुझको ये सिखाना है कि सुनिए, आपको क्या गिवन रहेगा कि एक डेटर गिवन है, उसमें provision for bad debt given रहेगा, प्रोविजन फॉर डिस्काउंटेड डेटर। अब सुनिए, ये दोनों तीनों नहीं गिवन रहेगा, मैं अगेन I am saying, ये दोनों तीनों नहीं, एक दिया रहेगा या दो दिया रहेगा। तो आपको करना क्या है पहले वो सुनिए। जब अगर डेटर गिवन हो और आपको बैड डेट भी गिवन हो, प्रोविजन फॉर बैड डेट जैसे इसे यहाँ पे माइनस करके रखा हो, तो उसको कैलकुलेट कैसे करना है, तो सुनिए, प्रोविजन फॉर बैड डेट दो दिया रहेगा। पहली चीज आप सुन लीजिए, प्रोविजन फॉर बैड डेट दो दिया रहेगा, एक एक रहेगा डेबिट साइड में, यहाँ पे आपको बैलेंस शीट में दिखेगा प्रोविजन फॉर बैड डेट या फिर रिसिप्ट पेमेंट जो भी रहेगा उसमें यहाँ पे आपको दिखाएगा, समझ रहे हैं। दो दो रहेगा, एक प्रोविजन फॉर बैड डेट यहाँ पे गिवन है, मान लीजिए यहाँ पे एक, और एक प्रोविजन ऑफ बैड डेट आपका एडजस्टमेंट में गिवन रहेगा, एडजस्टमेंट में, समझ रहे हैं। फिर से सुन लीजिए, यहाँ पे डेटर गिवन रहेगा और डेटर के नीचे आपको एक provision for bad debt hundred percent given रहेगा, टू परसेंट फाइव परसेंट जो भी, और अमाउंट भी गिवन रहेगा, और नीचे भी बोलेगा कि नया प्रोविजन जो है वो फाइव परसेंट है। इस तरीके का क्वेश्चन रहेगा। तो आप इसको हैंडल कैसे करेंगे, तो सुनिए, ऊपर जो डेटर है ना, ये डेटर, वो डेटर में से डायरेक्टली आप फाइव परसेंट माइनस कीजिए और बैलेंस शीट में दिखाइए, मतलब ये डायरेक्टली फाइव परसेंट जो निकलेगा ना वो बैलेंस शीट में माइनस हो जाएगा डेटर के एक्चुअल वैल्यू से, ठीक। सुन लिया, ये प्रोविजन दिया, इससे कोई मतलब नहीं, नीचे प्रोविजन दे दे, डिस्काउंट ऑन डेटर जो भी दे दे, हम डेटर से जो न्यू प्रोविजन है नीचे उससे हम माइनस कर लेंगे बैलेंस शीट में, ठीक। तो बोलोगे कि तो ये फिर ओल्ड वाला जो दिया हुआ प्रोविजन इसका क्या करें, तो अब सुनिए, जो न्यू प्रोविजन आप निकाले हैं और माइनस की है बैलेंस शीट में डेटर से, इसका कुछ वैल्यू होगा, फाइव परसेंट निकाले होंगे तो डेटर से ऊपर ऊपर दस हज़ार था, नीचे फाइव परसेंट, दस हज़ार का पाँच परसेंट दो सौ, तो 200 और 10,000 माइनस अंठानवे सौ तो आप दिखा दिए बैलेंस शीट में। अब ये जो 200 है और ये ओल्ड भी एक प्रोविजन है, तो ओल्ड प्रोविजन से ये 200 माइनस हो जाएगा या 200 से ओल्ड प्रोविजन माइनस हो जाएगा। मतलब आप समझ रहे हैं, दोनों सेटल्ड हो जाएंगे। ओल्ड प्रोविजन माइनस हो जाएगा न्यू प्रोविजन से, और ये कहाँ जाएगा, ये जाएगा पी एंड एल अकाउंट में, क्योंकि ये पी एंड एल का है, इसमें मैन्युफैक्चरिंग से लेन देन नहीं है, आ, ये आफ्टर सेल है, सिंपल समझिए, तो पी एंड एल में जाएगा। फिर से सुनिए, डिस्काउंट ऑन, जब भी आपको सन्ड्री डेटर दिया हो, प्रोविजन फॉर बैड डेट दिया हो, सन्ड्री डेटर में से पहले न्यू प्रोविजन का वैल्यू निकालिए। जैसे ऊपर दस हज़ार गिवन हो और यहाँ पे लिखा हो कि सौ जो है वो ओल्ड है, ठीक। लेट अस सपोज, मैं इसको इस पर थोड़ा सा टाइम देना चाहूँगा, ये हंड्रेड है इसका वैल्यू, लेट अस सपोज इसका वैल्यू हंड्रेड है और ये है टेन के, तो ये अगर दस हज़ार है और ओल्ड प्रोविजन दे रखा है आपका सौ, और यहाँ पे फाइव परसेंट बोला, नीचे भी new provision for bad debt, तो अब आप क्या करेंगे, न्यू प्रोविजन जब आप निकालेंगे तो दस हज़ार का पाँच सौ, दस हज़ार का फाइव परसेंट दो सौ, तो दस हज़ार माइनस दो सौ बैलेंस शीट में अंठानवे सौ, कहानी खत्म। अब ये जो आया दो सौ, दस हज़ार का पाँच, फाइव परसेंट दो सौ आया, दो सौ बोला हूँ, फाइव हंड्रेड आएगा ना, दस हज़ार का पाँच सौ, दस हज़ार का फाइव परसेंट, दस हज़ार का फाइव परसेंट फाइव हंड्रेड। तो ये जो फाइव परसेंट आपका आया, अब इस फाइव परसेंट का आप क्या करेंगे, इस फाइव परसेंट का वैल्यू कितना आ रहा है आपका फाइव हंड्रेड। अब इस फाइव हंड्रेड में से ये वन हंड्रेड माइनस कीजिए और फोर हंड्रेड दिखाइए आप पी एंड एल अकाउंट में, समझ गए। अब मान लीजिए दस हज़ार का था न्यू प्रोविजन, आप फाइव परसेंट निकाले तो कितना है आपका दस हज़ार माइनस फाइव परसेंट, तो फाइव परसेंट आपका कितना है दस हज़ार का फाइव परसेंट फाइव हंड्रेड, तो फाइव हंड्रेड को आप माइनस कीजिए दस हज़ार से पंचानवे सौ वहाँ दिखा दीजिए। और ये जो फाइव हंड्रेड इसका वैल्यू है तो फाइव हंड्रेड में से हंड्रेड ओल्ड प्रोविजन माइनस कीजिए और फोर हंड्रेड ले जाइए पी एंड एल में, ठीक। फोर हंड्रेड कहाँ ले जाइए, फोर हंड्रेड आप ले जाइए पी एंड एल में, यानी कि सेटलमेंट जो होता है आपको दोनों प्रोविजन का वो जाता है पी एंड एल में, और डेटर और न्यू प्रोविजन हो जाएगा बैलेंस शीट में। खत्म कहानी। अब आगे बढ़ते हैं। अगर डिस्काउंट ऑन डेटर गिवन हो तो, तो कुछ नहीं करना, डेटर में से ऑलरेडी प्रोविजन घटा चुके हैं आप, डेटर बचा कितना का है बैलेंस शीट में पंचानवे सौ का, तो नाइन्टी फाइव हंड्रेड पे अगर ये टू पॉइंट फाइव परसेंट नीचे एक और प्रोविजन दिया हो डिस्काउंट ऑन डेटर का two point five percent let us suppose, या फिर टू परसेंट ही, तो इस टू परसेंट को किस पे आप निकालेंगे, वो आप निकालेंगे नाइन्टी फाइव हंड्रेड पर, ठीक है ना, नाइन्टी फाइव हंड्रेड पर अब आप निकालेंगे, क्यों, क्योंकि प्रोविजन जो है वो न्यू प्रोविजन वो ऑलरेडी घट गया है, तो जो बैलेंस शीट में दिख रहा है वो नाइन्टी फाइव हंड्रेड, अब इस नाइन्टी फाइव हंड्रेड में से आप टू परसेंट निकाल लेंगे, ठीक। तो टोटल जो बैलेंस शीट में जब आप देखेंगे तो वहाँ पे क्या दिखेगा आपको, दस हज़ार माइनस पाँच सौ और पंचानवे सौ का माइनस दो परसेंट जितना वो भी माइनस डिस्काउंट ऑन डेटर, यानी डिस्काउंट ऑन डेटर जब भी माइनस होगा वो तब माइनस होगा जब प्रोविजन और बैड डेट माइनस हो जाएगा डेटर में से।
और फिर ये जो 2% वैल्यू जो आएगा वो provision for discount on debtor है जो ऊपर, उससे माइनस होकर पी एंड एल में दिख जाएगा, जैसे हम ओल्ड प्रोविजन और new provision for bad debt को दिखा रहे थे। अब आप सीक्वेंस में सुनिए, डेटर दे दिया, प्रोविजन फॉर बैड डेट है, प्रोविजन फॉर डिस्काउंट भी है। अब सुनिए, पहले provision for bad debt minus करते हैं हम, तो 10,000 है, न्यू प्रोविजन एडजस्टमेंट में 2% है, तो 10,000 में से 2% माइनस करके बैलेंस शीट में, ठीक। और जो 2% हम कैलकुलेट किए हैं 10,000 का, इसका old provision of bad debt जो गिवन है बैलेंस शीट में, उससे हम माइनस कर लेते हैं या ऊपर वाले को माइनस कर लेते हैं और हम दिखा देते हैं पी एंड एल अकाउंट में, यानी कि दोनों बैड डेट जो ऊपर वाला और नीचे वाला है दोनों सेटल होकर जाएंगे पी एंड एल में, और नीचे वाला न्यू और ऊपर वाला डेटर बैलेंस शीट में, ठीक। अब प्रोविजन फॉर बैड डेट घटाने के बाद कुछ वैल्यू बचा होगा बैलेंस शीट में, आप दिखाए होंगे। अब उस वैल्यू में से नया वाला provision for discount on debtor minus कीजिए, जो डेटर लेफ्ट है अभी प्रोविजन फॉर बैड डेट के बाद, उस पर आप डिस्काउंट निकालिए और उसको माइनस कर दीजिए डिस्काउंट के वैल्यू को डेटर में से, जो डेटर बचा हुआ था उसको भी बैलेंस शीट में से माइनस कर लीजिए। अब जो न्यू वाला डिस्काउंट ऑन डेटर है उसको आप ओल्ड वाले डिस्काउंट ऑन डेटर से माइनस कर लीजिए पी एंड एल में, बस कहानी खत्म, और कुछ नहीं करनी, समझ गए। Provision for discount on debtor वही है कि डेटर में से जो आप बैड डेट माइनस किए थे उसके बाद जो नया आप प्रोविजन निकाल रहे हैं उसी पे निकालेंगे। ये इतना बेवजह ही लफड़ा कर रखा है। कमीशन, कमीशन क्या है? कमीशन दो प्रकार के होते हैं, एक रेगुलर जो कि जितना आपका आ रहा है उस पर कमीशन, और एक आता है आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन, ऐसा लिखा रहता है। तो उसमें क्या करेंगे आप, रेट लगाएंगे और लिखेगा 10%, तो 100 बाई 110 और अमाउंट में मल्टीप्लाई, यानी कि आफ्टर जैसे ही बोल दे तो उसमें आपको रेट 100 में ऐड करके दिखाना है, सिंपल। ड्राइंग क्या है, आपको कैपिटल से माइनस होता है, ये सब कुछ जान रहे होंगे आप, ये सारी चीज़ें बताने की ज़रूरत नहीं है। सीधे आते हैं क्वेश्चंस पे, रुक जाइए एक अच्छा सा क्वेश्चन उठा लेते हैं इसका। हम्म, हम्म, ये, ये तो ईजी, हाँ ये अच्छा है। आ, देखिए यहाँ पे बैलेंसेस गिवन है और क्या क्या है देखिए, आ, यहाँ पे plant machinery bad debts recovery ये सब कुछ है, यानी कि इधर जो है वो एसेट्स है, परचेज है, ड्राइंग्स है, बहुत सारे आइटम्स यहाँ पे गिवन है। और देखिए सबसे पहले भाई एडजस्टमेंट पे मैं कहता हूँ एडजस्टमेंट अगर आपने कर ली, एडजस्टमेंट से ही हमें शुरू करनी चाहिए। कभी भी आप क्वेश्चन शुरू कीजिए, कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेश्चन किसी भी चैप्टर का, सबसे पहले एडजस्टमेंट उठाइए। देखिए परचेज में सेल्स रिटर्न इंक्लूडेड है 2575 का, तो 2575 का हम परचेज से माइनस करेंगे, और क्योंकि ये सेल्स रिटर्न है तो सेल्स से भी माइनस हो जाएगा 2575। तो देख लेते हैं, जर्नल एंट्री सिर्फ करना है क्या? नहीं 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 नहीं, वन सेकंड वन सेकंड, सिर्फ जर्नल एंट्री कैसे करना होगा? हम्म, हम्म, हाँ कितना 2575 था ना, कितना था कितना था, one second one second one second, यहाँ पे हाँ purchase include a return of Twenty five seven five sales return of twenty five seven five and sales include purchase return of अच्छा वन सेवन टू फाइव, यानी कि परचेज रिटर्न में सेल्स रिटर्न पच्चीस सौ पिछहत्तर का है और सेल्स में परचेज रिटर्न सत्रह सौ पच्चीस का है। तो सेल्स रिटर्न जो है परचेज रिटर्न वाला परचेज रिटर्न में चला जाएगा और सेल्स रिटर्न वाला सेल्स रिटर्न के पास, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो देख लेते हैं यहाँ पे जब हम परचेज को दिखा रहे होंगे किसमें, आप पी एंड एल बनाए होंगे, ट्रेडिंग पी एंड एल, उसमें तो परचेज तो वो गिवन है ऊपर अमाउंट बैलेंस शीट का एक तिरपन एक सौ, परचेज में से परचेज रिटर्न जो सेल्स रिटर्न में है सत्रह सौ पच्चीस उसको माइनस कर लिए, ठीक। अब सामने जो सेल्स है, सेल्स में रिटर्न कितना है पच्चीस सौ पिछहत्तर, तो सेल्स रिटर्न में भी पच्चीस सौ पिछहत्तर माइनस कर लिए। अब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी आप आ, क्या है पच्चीस सौ पिछहत्तर माइनस करेंगे और यहाँ पे पच्चीस सौ पिछहत्तर माइनस करेंगे तो बात भाई सेम ही रहेगा। तो उससे अच्छा है कि जो अमाउंट इसका था उसको हम इसमें दिखा दिए और जो अमाउंट इसका था वो हम इसमें दिखा दिए, यानी कि जो सेल्स रिटर्न था सेल्स रिटर्न में, परचेज रिटर्न परचेज रिटर्न में, और दोनों को जो माइनस होते हैं दोनों दोनों माइनस हो गए, खत्म कहानी, ठीक है। पहला तो हो गया, ठीक है। दूसरा ये बहुत अच्छा है, इसमें जर्नल एंट्री भी करनी है, तो जर्नल एंट्री सिंपली देखिए ना, सेल्स रिटर्न जिसको हम एंट्री नहीं किया था पच्चीस सौ पचहत्तर उसका एंट्री कर दिए, सेल्स अकाउंट उसको भी डेबिट कर दिया, परचेज रिटर्न क्रेडिट होगा क्योंकि ये माइनस होता है, purchase return purchase return minus होता है तो परचेज रिटर्न को परचेज अकाउंट को हम क्रेडिट कर दिए, और रिटर्न आउटवर्ड सेल्स रिटर्न वो भी क्रेडिट है तो क्रेडिट कर दिए। मतलब समझिए सेल्स क्रेडिट होता है तो रिटर्न करें हैं तो सेल्स को हम यहाँ पे डेबिट कर दिए हैं, ठीक। इतना समझने, इतना सोचने की जरूरत नहीं है, वो इजीली वहाँ पे बन जाएगा जब आप जर्नल एंट्रीज का पास करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं। परचेज जो है सेल्स रिटर्न को इंक्लूड करता है, तो भाई परचेज अगर सेल्स रिटर्न का तो सेल्स रिटर्न को हटाओ परचेज में से ये एंट्री, और एक सेल्स में परचेज रिटर्न है तो सेल्स में से परचेज रिटर्न हटाओ, वो एंट्री। चलो पहला तो हो गया। गुड्स विड्रॉ किए mister X for his own consumption thirty five hundred included in purchase. अब परचेज में पैंतीस सौ जो है वो ड्रॉइंग का है, ठीक है, परचेज में जो है वो ड्रॉइंग का भी है, तो परचेज में अगर वो ड्रॉइंग का है किधर गया, इंक्लूडेड इन परचेज था ना, क्या था, goods withdrawn by mister X for own consumption thirty five hundred included in purchase. तो अगर वो परचेज में है तो इसका अगर आप एंट्री पास करेंगे तो ये देख लीजिए ड्राइंग टू परचेज thirty five hundred thirty five hundred, क्योंकि गुड्स जो है विड्रॉ के किए गए हैं, ठीक है, थर्टी फाइव हंड्रेड यहाँ पे दिखाया नहीं यार, opening purchases minus purchase return minus thirty five hundred भी तो होनी चाहिए ना, ओफो नीचे दिखाया क्या कहीं करे जाओ नहीं, सारा का सारा उलट फेर है। वन सेकेंड, तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम यहाँ पे भी हम माइनस कर लेंगे, थर्टी फाइव हंड्रेड था ना, थर्टी फाइव हंड्रेड, एक सेकेंड। हालांकि क्वेश्चन जो है शायद ये जब मैं प्रिंट कर रहा था उस टाइम पे ये मिस हो गया, ठीक है, मिस प्रिंट हो गया, वो गायब हो गया, हालांकि सब कुछ जो है वो सही सही है। तो थर्टी फाइव हंड्रेड वो माइनस कर लिया हमने, परचेज में से माइनस किया, और इसको ड्राइंग में डालेंगे, यानी कि बैलेंस शीट में जब आप जाएंगे तो वहाँ से थर्टी फाइव हंड्रेड आपको माइनस करना पड़ेगा, किस में से, कैपिटल में से, तो वहाँ पे भी माइनस कर देते हैं बनाना कैपिटल में से भी माइनस थर्टी फाइव हंड्रेड यहाँ से दिखा देनी चाहिए यार। ड्राइंग ये देखिए ग्यारह हज़ार पाँच सौ यहाँ पे दिखा दिया, टोटल दो बार ड्राइंग हुआ होगा इसलिए वहाँ पे ग्यारह हज़ार पाँच सौ दिख रहा है, ठीक है। देख लेते हैं उधर thirty five hundred included in purchase, तो परचेज में से माइनस किए और वो ड्राइंग में थर्टी फाइव हंड्रेड जो है वो कैपिटल से माइनस होगा बैलेंस शीट का। अगला देखिए, wages paid in the month of April for installation of the plant and machinery amounting four fifty were included in wages account, तो वेज में से माइनस कर देंगे, ठीक है, और प्लांट एंड मशीनरी में हम इंक्लूड कर देंगे, तो प्लांट एंड मशीनरी में इंक्लूड कर देंगे, वेजेज से माइनस कर देंगे, तो इसका एंट्री प्लांट एंड मशीनरी में बढ़ जाएगा और वेजेज अकाउंट से फोर फिफ्टी घट जाएगा और बैलेंस शीट में उसका सेम इंपैक्ट दिखा देंगे। खैर फ्री सैंपल डिस्ट्रीब्यूट हुआ है तो ये भी परचेज में से माइनस हो जाएगा, परचेज में से ही माइनस होता है फ्री सैंपल, ठीक है, तो परचेज में से ये माइनस हो जाएगा फ्री सैंपल वाला। खैर provision for doubtful debt five percent and provision for discount on debtor two point five percent. तो पहले आप डेटर वाला जब आप एंट्री करेंगे तो देखिए uh, शायद यहाँ पे वर्किंग नोट नहीं किया, जो डेटर है, डेटर आपका एक लाख बीस हज़ार का, तो एक लाख बीस हज़ार पे न्यू जब आप प्रोविजन लगाएंगे फाइव परसेंट का तो कितना आएगा, फाइव परसेंट एक लाख बीस हज़ार जो डेटर है तो छः हज़ार। ओल्ड जो आपका प्रोविजन गिवन है वो है बत्तीस सौ, तो बत्तीस सौ को घटा दीजिए छः हज़ार में से, जैसे मैं बताया था, तो कितना आ जाएगा आपका अट्ठाईस सौ। अब जो एक लाख बीस हज़ार में से आप छः हज़ार घटा रहे हैं प्रोविजन फॉर बैड डेट, तो कितना बच रहा है एक लाख चौदह हज़ार। तो एक लाख चौदह हज़ार पे आप दो टू पॉइंट फाइव परसेंट लगाइए डाउटफुल डेट, तो लगा दिए तो कितना अट्ठाईस सौ पचास। अब ओल्ड डाउटफुल डेट जो है वो गिवन है थर्टीन सेवेंटी फाइव, तो उसको आप माइनस कर लीजिए तो फोर्टीन वन फोर सेवन फाइव आ जाएगा, ठीक है। बस यही करना और कुछ नहीं करना। और इसका जो है वो नेट आ रहा है ट्वेंटी एट हंड्रेड, इसको इधर दिखाना चाहिए था यहाँ पे। अब बैलेंस शीट में क्या किया होगा, बैलेंस शीट में मैं बता रहा हूँ एक लाख बीस हज़ार में से आपका जो न्यू वाला है जो छः हज़ार उसको माइनस किया होगा और ये जो अट्ठाईस सौ पचास इसको माइनस करेगा, बस कहानी खत्म। हालांकि बैलेंस शीट बैलेंस शीट किधर गया, हाँ देखिए छः हज़ार माइनस किया एक लाख बीस हज़ार में से और फिर अट्ठाईस सौ पचास दोनों न्यू वाला माइनस कर दिया, कहानी खत्म। इसमें मेन जो डेटर वाली है, हालांकि और भी कोशिश करता हूँ आपको बताने की, डेप्रीशिएशन प्लांट एंड मशीनरी पे फिफ्टीन परसेंट लगाना है, फर्नीचर एंड फिटिंग टेन परसेंट लगाना है, तो डेप्रीशिएशन सिंपली दोनों पे चार्ज कर देंगे पूरे ईयर का। अब ये जो है इसको आप स्टार मार्क कर लीजिए, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्लोजिंग स्टॉक फाइंड करने के लिए ये बताता है। क्या बोला है सुन लीजिए कि bank overdraft is secured against hypothecation of stock, यानी कि स्टॉक के लिए आपको किसको हाइपोथेटिकेट करना है, बैंक ओवरड्राफ्ट को लेकर चलना है। और बैंक ओवरड्राफ्ट कितना है, has been eighty percent as the real value of stock, यानी कि जो रियल वैल्यू ऑफ स्टॉक होगा उसका वैल्यू एटी परसेंट जो है वैल्यू ऑफ स्टॉक वो बैंक ओवरड्राफ्ट के वैल्यू के बराबर है, यानी कि वैल्यू ऑफ बैंक ओवरड्राफ्ट जो है वो एटी परसेंट ही वैल्यू है स्टॉक का। तो वैल्यू ऑफ स्टॉक कितना, पहले ओवरड्राफ्ट है कितना ये देख लीजिए। तो ओवरड्राफ्ट जो है ना, जब आप देख रहे हो क्वेश्चन में, तो ओवरड्राफ्ट क्वेश्चन में अस्सी हज़ार है और अस्सी हज़ार कितना था, अस्सी हज़ार था सिर्फ eighty percent, eighty percent of stock. तो अगर एट्टी परसेंट स्टॉक का अस्सी हज़ार वैल्यू है तो हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट आपका जो है वो इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, आठ लाख हो जाएगा। ओ सॉरी, ये कितना हो जाएगा, इससे इसे दस लाख, मतलब एक लाख हो जाएगा, यहाँ पे एक लाख। ठीक, कैसे निकाला मैं बोला कि ऊपर जो बैंक ओवरड्राफ्ट अस्सी हज़ार का है ना क्वेश्चन में, बैंक ओवरड्राफ्ट जो है अस्सी हज़ार का, वन सेकेंड कहाँ पे गया ये अस्सी हज़ार, इसका वैल्यू सिर्फ और सिर्फ एट्टी परसेंट है स्टॉक का। तो अगर ये एट्टी परसेंट है स्टॉक का तो हंड्रेड परसेंट कितना होगा, तो ट्वेंटी परसेंट हम इसमें मतलब हंड्रेड परसेंट पे हम ले गए कि ये अगर अस्सी हज़ार अगर अस्सी परसेंट पे है डिवाइडेड बाई एट्टी, तो इंटू हंड्रेड अगर हम करेंगे तो ये कितना होगा, तो ये हो गया आठ लाख। और भी इसमें और, और सिस्टम लगाया स्टॉक के लिए। अब सुनिए क्या आया था कि ठीक है, eighty value of stock rejecting twenty twenty percent as margin, ठीक है, and after adjusting the marginal value eighty percent जो आपने कंज्यूम किया, एज्यूम किया ऊपर, eighty percent of the same has been allowed to draw as an overdraft. Same जो है वो एटी परसेंट ही है किसका, ओवरड्राफ्ट का। अब आप समझ रहे हैं इस बात को कि आपको दो दो बार उसको हंड्रेड परसेंट पे ले जाना होगा। सामने वाले का वैल्यू जब आप फाइंड किए कि एटी परसेंट अस्सी हज़ार है तो आया आपका आठ लाख, फिर पता चला कि ये भी एटी परसेंट ही था आफ्टर एडजस्टिंग मार्जिनल वैल्यू, तो ये भी अगर एटी परसेंट था तो फिर से उसका हंड्रेड परसेंट निकाल लेते हैं। तो फिर से हंड्रेड परसेंट जब आप फाइंड करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, तो लिखिए hundred by eighty into hundred by eighty, तो फिर से जब आप करेंगे तो यह आ जाएगा एक लाख पच्चीस हज़ार, यानी पच्चीस हज़ार फिर से बढ़ जाएगा। एक लाख इंटू हंड्रेड बाई एटी करेंगे तो आपका एक लाख पच्चीस हज़ार आ जाएगा। समझ गए बात को, ये इंपॉर्टेंट था बस, और कुछ भी मुझे नहीं लगता एंट्री में कुछ भी जान है, यही लास्ट था। और ट्रेडिंग पीएल में जितने सारे आइटम्स हैं फिर आप ट्रेडिंग पीएल में दोनों में दिखा दीजिए, जैसे कैरेज इनवर्ड ऊपर दिया था, इससे कोई रिलेटेड एडजस्टमेंट नहीं, वेजेस थे, फिर यहाँ पे क्या था, क्लोजिंग स्टॉक आपने निकाल लिया तो वहाँ से ग्रॉस प्रॉफिट आ गया ट्रेडिंग, ट्रेडिंग का, तो ग्रॉस प्रॉफिट फिर यहाँ पे आ गया। रेंट गिवन है, रेंट को आपने दिखा दिया, एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस ऊपर गिवन है उसको दिखा दिया, कोई इन, इन चीज़ों से रिलेटेड एक भी ऐसी एडजस्टमेंट नहीं थी, इसलिए इन लोगों को डायरेक्टली दिखा दिया। यहाँ पे provision for discount on debtor और प्रोविजन फॉर बैड डेट यहाँ पे दोनों दिखाना था, दोनों दिखा दिया। डेप्रिसिएशन जो चार्ज करना था डेप्रिसिएशन यहाँ पे चार्ज हो चुकी है। ऑफिस एक्सपेंसेस से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन नहीं। इंटरेस्ट ऑन लोन जो ऊपर क्वेश्चन में गिवन है तो तीन हज़ार आ गया। और बैड डेट्स जो रिकवर्ड हुए हैं क्वेश्चन में ये फोर फिफ्टी, उसको हमने यहाँ पे दिखा दिया। अब कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से नेट प्रॉफिट आ जाएगा और नेट प्रॉफिट जाएगा बैलेंस शीट में, और बैलेंस शीट में कैपिटल ऊपर एज पर क्वेश्चन गिवन है पैंसठ हज़ार, जो नेट प्रॉफिट आया वो हमने दिखा दिया। यहाँ से हमने ड्राइंग को माइनस किया क्योंकि पैंतीस सौ इसमें था, आठ हज़ार पहले से था, तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ। बैंक ओवरड्राफ्ट अस्सी हज़ार जैसे क्वेश्चन में एज it is given है, सन्ड्री क्रेडिटर्स क्वेश्चन में गिवन है, पेबल सैलरीज क्वेश्चन में ड्यू गिवन है, प्लांट एंड मशीनरी बीस हज़ार गिवन है जिसमें हमने डेप्रिसिएशन कैलकुलेट किया था, इतना बच जाएगा फर्नीचर फिटिंग में डेप्रिसिएशन के बाद। फिर क्लोजिंग स्टॉक हमने अभी फाइंड किया एक लाख पच्चीस हज़ार का, जिसमें हमने देखा कि अस्सी हज़ार into hundred by eighty into hundred by eighty, क्योंकि वो अस्सी परसेंट वैल्यू ही बार बार आ रहा था। फिर हमने डेटर में से न्यू प्रोविजन माइनस किया, और न्यू प्रोविजन किसका किसका, पहले प्रोविजन फॉर बैड डेट और फिर provision for discount on debtor, दोनों माइनस कर लिया। फिर रेंट जो है वो प्रीपेड है, गिवन है, तो वो थ्री हंड्रेड हमने यहाँ पे एसेट साइड लिखा है, कैश गिवन है, कैश एट बैंक गिवन है, आपका टोटल बैलेंस शीट मैच कर जाएगा, नो प्रॉब्लम। अब क्या पाया नहीं मैं, अरे यार यहाँ पे अगर मैं अभी डाउट लेने लगूँ ना तो ये टाइम जो है ना, जो आपको दिख रहा है ना एक घंटा, ये तीन, तीन घंटे मैं सोच रहा तीन घंटे में पूरा कंप्लीट कर दूँ यार, ठीक है। मैं लूँगा एक अभी तुरंत एक घंटे बाद जो है, एक घंटे ही नहीं आधे घंटे बाद ही सेशन लूँगा जिसमें आपके सारे डाउट्स लूँगा। अभी मैं लाइव हूँ तो मैं डाउट नहीं लूँगा, मैं तीन घंटे में ख़त्म करने की कोशिश करूँगा। वन परसेंट सिग्मा लिग्मा लीजन, ऐसे क्लियर। एम टी वी वन का क्वेश्चन है, प्लीज़ प्लीज़ कंटिन्यू। मैं क्विकली कोशिश कर रहा हूँ, तीन घंटे में अगर आपको मैं पूरा अकाउंट एक बार समराइज्ड में बता दे रहा हूँ, तो ये जब लास्ट टाइम पे आप, अ, इवन एग्जाम के दिन भी, जिस दिन आप जा रहे हो दो बजे से एग्जाम रहता है, अगर आप आठ नौ बजे भी अगर आप इस चीज़ को खोलोगे तीन घंटे में ग्यारह बजे तक आप देख लोगे तो आई थिंक आप सब कुछ समझ जाओगे, ठीक है ना। इसलिए मैं क्विकली पढ़ा रहा हूँ। सर इस साल डिफिकल्ट कुछ नहीं आएगा मेरे भाई, डिफिकल्ट कुछ नहीं होता, डिफिकल्ट कुछ नहीं आएगा, मैं अभी कह रहा हूँ ना, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं आएगा। और, अ, खैर स्टार्ट करते हैं, तुरंत तुरंत इसको ख़त्म करना है मेरे भाई, ठीक है। तो ऐसे ऐसे, अ, जो लास्ट डे भी अगर आप देख कर जाएंगे क्वेश्चंस तो आई थिंक वो मैक्सिमम अटेम्प्ट कर पाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है उनके लिए। देखिए लास्ट चैप्टर ले रहा हूँ कंपनी अकाउंट, ठीक है। अब इसमें मैं पहले आपको बता दूं कंपनी अकाउंट में कैसे क्वेश्चंस आते हैं, सुन लीजिए। एक आएगा आपका, या तो आने के चांसेस है वो एडवांस और एरियर वाला, ठीक, एडवांस और एरियर, ये, ये हो गया पहला। दूसरा जो चांसेस है वो है फोरफीचर वाला, जिसका ज़्यादा चांसेस रहता है, forfeiture of share, forfeiture तीसरा प्रो राटा, जिसके चांसेस बहुत कम हैं लेकिन आता है, ठीक। तो यही तीन टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, और डिबेंचर वाला तो वही इशू होता है जो डिस्काउंट पे, बस। तो चलिए इनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन देख ही लेते हैं। ये तो आपको पता है, एक सिंपली जब एप्लीकेशन मनी रिसीव होता है तो bank account debit to share application. फिर क्या कहते होता है, हम एप्लीकेशन मनी को हम कैपिटल में भेजते हैं तो share application amount, application account debit to equity share capital. फिर जो है हम अलॉटमेंट का एंट्री पास करते हैं, ड्यू एंट्री, तो allotment to equity share capital. फिर उसका बैलेंस हमें मिल जाती है तो bank account debit to equity share allotment. फिर हम करते हैं फर्स्ट एंड फाइनल कॉल, जिसमें हम ड्यू एंट्री पास करते हैं, फिर हमें मनी मिल जाती है bank account debit to equity share first and final call. बस इतना ही। प्रीमियम पे जो भी हमको मिलता है तो उसको हम, जिसके रिस्पेक्ट में प्रीमियम मिलता है उसके ड्यू एंट्री के साथ हम प्रीमियम की भी एंट्री पास कर देते हैं। जैसे देखिए अगर एप्लीकेशन पे हमें प्रीमियम मिला हो तो to premium to share capital हम कर देते हैं, ठीक। जितना हमको शेयर कैपिटल में जानी चाहिए फेस वैल्यू वो शेयर कैपिटल में, और बाकी जो बैलेंस है प्रीमियम वो सिक्योरिटी प्रीमियम में। तो ये जितने पे भी ड्यू रहेगा वो उतने पे उसी अकाउंट के साथ वो चला जाएगा। खैर ओवर सब्सक्रिप्शन आप समझ रहे हैं, जब ज़्यादा एप्लीकेशन मनी रिसीव हो जाती है तो होता है ओवर सब्सक्रिप्शन। अंडर सब्सक्रिप्शन जब आपका कम रिसीव होता है, ठीक। एरियर, जब सामने वाला कोई कॉल अमाउंट नहीं दिया आपको, आपने कॉल किया दस रुपये से, अगर उसने नहीं दिया तो ये हो गया कॉल इन एरियर। अगर उसने ज़्यादा दे दिया तो हो गया कॉल इन एडवांस। आपने सेकंड कॉल अपने अलॉटमेंट का ही पैसा मांगा, उसने फर्स्ट कॉल फाइनल कॉल दोनों दे दिया तो हो गया एडवांस। अब दोनों पे इंटरेस्ट देना रहता है। अगर आपको एडवांस दिया गया तो बारह परसेंट इंटरेस्ट देंगे एज ए कंपनी, और अगर एरियर है तो उस पर दस परसेंट चार्ज करेंगे, जितने तक ड्यू होता है उतने तक। कॉल इन एरियर जब सामने वाला कोई अमाउंट आप कॉल किए हो नहीं दिए, और एडवांस जब सामने वाले ने एक ही बार में अलॉटमेंट पे या फिर मे बी एप्लीकेशन पे ही सारा पैसे दे दे और बाकी के लिए आपको इंटरेस्ट के लिए लायबल कर दे कंपनी को पे करने के लिए कितना बारह परसेंट, तो इसी को कहते हैं एडवांस। खैर सीधा आते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्वेश्चन वन मिनट में आपका क्वेरी ले लूँगा भाई, रुक जा, one minute one minute. Debentures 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 का तो एक ही क्वेश्चन ही आता है कि इशू हुआ है डिस्काउंट पे। जैसे देखो डिबेंचर वाला एक क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या डिबेंचर्स जो है वो इशू हुआ है three lakh fifty thousand debentures है, एट द रेट हंड्रेड उनका प्राइस है, और payable in full on application by first April, एक अप्रैल को सारे जो है रिसीवेबल थे, और एप्लीकेशन कितना रिसीव हुआ तीन लाख पिचासी हज़ार का, यानी कि बाकी जो अमाउंट होंगे वो क्या होंगे, वो रिफंड ही होंगे। Debentures were allotted on seventh April, excess जो है रिफंड कर देना, सिंपल सिंपल सा है, मुश्किल से चार से पाँच, पाँच नंबर का मुझे लगता है ये आ, पाँच नंबर से ज़्यादा का नहीं पूछेगा, चार से पाँच नंबर का अगर ये पूछा तो। तो पहले तो अमाउंट जो हमको सारा रिसीव हुआ वो देख लेते हैं। तो three eighty five at the rate hundred से रिसीव हुआ, हम ऊपर हंड्रेड कॉमन ले लेते हैं, ट्रिपल जीरो, और थ्री एट्टी फाइव थाउजेंड यहाँ पे दिखा दिया कि ये तो हमारा एप्लीकेशन अमाउंट रिसीव हुआ, bank account debit to twelve percent debenture application, ठीक, एप्लीकेशन पे रिसीव हो गया। फिर जो बाकी के जो थर्टी फाइव हंड्रेड एक्स्ट्रा हम ले लिए, क्यों? क्योंकि थ्री फिफ्टी ही लेनी चाहिए थी, हमने थ्री एट्टी फाइव लिया, थर्टी फाइव एक्स्ट्रा लिया, थर्टी फाइव को हमने रिफंड कर दिया एप्लीकेशन से, एप्लीकेशन को हमको डेबिट किया और बैंक को क्रेडिट, यानी कि हमारे बैंक से ये जा चुके हैं। अब, अब क्या, अब अलॉटमेंट होना था तो अलॉटमेंट कर दिए। क्या हुआ, जो हमारा एप्लीकेशन में अमाउंट है थर्टी फाइव थाउजेंड जो रियल है मेरा, उसको हम टू डिबेंचर अलॉट कर दिए। डिबेंचर यानी कि कैपिटल की तरह ही डिबेंचर को हम ट्रीट करते हैं और ख़त्म। ये हो गया डिबेंचर। दूसरा, ये तो आसान है, ये आने के चांसेस बिल्कुल कम था, लेकिन दूसरा जो है वो थोड़ा सा चांसेस इसका है, वन सेकेंड, तो इसका देख लीजिए थोड़ा सा क्या है, ट्वेंटी थाउजेंड डिबेंचर्स इशू हो रहे हैं, नॉमिनल वैल्यू है वन करोड़। ओके, कैसे? To sundry persons for cash at ninety percent of the nominal value of fifty lakh. अब मान, मान लीजिए पहला जो पचास लाख था उसका हम पैंतालीस लाख पे इशू कर दिए, मतलब आप समझिए मैं, मेरे पास डिबेंचर था पचास लाख का और मैं पैंतालीस लाख प्राइस के लिए उसको मैं दे दिया सामने वाले को, मतलब डिस्काउंट पे ही दिया पर्सन को, किसी सन्ड्री पर्सन को। तो हम बैंक अकाउंट पैंतालीस लाख ही हमको मिला ना, बैंक से तुमको पैंतालीस लाख ही मिला। अब आप समझिए डिबेंचर हम इशू करते हैं पैसे लेने के लिए, तो जब आप डिबेंचर इशू कर रहे थे ना तो डिबेंचर आप उसी इशू किए पचास लाख का, लेकिन आपको वो दिया पैंतालीस लाख ही। क्वेश्चन में साफ लिखा है वन देखिए कि नाइन्टी परसेंट के फेस वैल्यू पे आप इशू कर रहे हैं, यानी डिस्काउंट पे, डिबेंचर डिस्काउंट पे इशू होता है, तो पैंतालीस लाख आपको मिल गया, ठीक है, किस पे मिला आपको? डिबेंचर एप्लीकेशन पे, तो bank account debit to debenture application. लेकिन आपको पता है कि जो अब आप शेयर कैपिटल उसको दोगे ना, मतलब जो डिबेंचर उसको दोगे, जो जितना हिस्सेदारी उसको दोगे या जितने के लिए वो लैब एलिजिबल होगा पैसे लेने के लिए, वो पचास लाख का होगा। क्यों? क्योंकि उसके पास डिबेंचर पचास लाख का है, तो टू डिबेंचर आपका जब भी होगा वो पचास लाख, और आपके पास जो एप्लीकेशन पे रिसीव हुआ वो पैंतालीस लाख है, यानी कि पाँच लाख आपका डिस्काउंट हुआ था। तो discount on issue of debentures. तो पहले जो हम एंट्री पास करते हैं, क्योंकि हमको कैश का एंट्री पास करना होता है कि कितना रिसीव्ड हुआ, तो रिसीव्ड में तो एक्चुअली हमें पैंतालीस लाख ही रिसीव हुआ है। क्यों? क्योंकि नाइन्टी परसेंट फेस वैल्यू पे हम उसको इशू कर दिए, लेकिन उसको जो उसका जो एक्चुअली में जो हम उसको इशू किए, जो, जो डिबेंचर्स जीतने का था वो, वो था पचास लाख का, तो पचास लाख का था और पैंतालीस लाख हम एप्लीकेशन पे लिए, यानी पाँच लाख हमारा डिस्काउंट। ओके, अगला देखिए क्वेश्चन नंबर टू, वेंडर को हम इशू किए हैं शेयर कितने के लिए? आ, एक एसेट्स बीस लाख का हम लिए एसेट्स किसी वेंडर से, और पच्चीस लाख का उसको हम डिबेंचर दे दिए, यानी कि यहाँ पे भी पाँच लाख हम डिस्काउंट पे दिए हैं। तो पहले तो देखिए कि फिक्स्ड एसेट जब हम ले रहे थे उसका एंट्री, तो fixed assets account debit to vendor, हम 20 लाख का ही मेरे पास आया भाई फिक्स्ड एसेट्स। जैसे ऊपर में बैंक में से बैंक आया आप डेबिट किए थे, क्यों? क्योंकि आपके पास पैसे आए थे 45 लाख, तो वैसे ये भी आपके पास क्या है, एसेट्स आया 20 लाख का। अब आप जब इशू कर रहे हैं तो आपको पता है यहाँ पे भी आप 5 लाख का डिस्काउंट दिए हैं, तो वेंडर्स को तो आप कितना इशू कर रहे हैं, वेंडर अकाउंट डेबिट 20 लाख, आपका डिस्काउंट कितना हुआ है 5 लाख, उसका टोटल डिबेंचर में जो वैल्यू हो जाएगा वो हो जाएगा 25 लाख, खत्म। अगला जो है वो देखिए कि बैंक को आप कोलेट्रल सिक्योरिटी दी है 20 लाख का फॉर 25 लाख नॉमिनल वैल्यू। अब देखिए बैंक वाले केस में क्या होता है, आपको टोटल 25 लाख नहीं लेकर चलना पड़ता, यहाँ पे आपको डिस्काउंट का कोई वैल्यू नहीं है। बैंक में जब आप लोन लेने जाते हो और कुछ कोलेट्रल रखते हो तो उसी का वैल्यू माना जाता है, बाकी आपका डिस्काउंट फिस्काउंट कुछ नहीं लिया जाता, यानी कि 20 लाख का सिंपली आपका एंट्री पास हो जाएगा। ये देखिए bank account debit to bank loan, क्यों पढ़िए नीचे, no entry is made in the books of account of the company at the time of making issue of such debentures. ठीक है, in the notes to account of the balance sheet, balance sheet में कोई भी नोट्स टू अकाउंट्स नहीं बनाते हैं, क्यों? क्योंकि नोट्स टू अकाउंट हम बनाते हैं शेयर के लिए, ठीक है ना। अब आप सुनिए, ये जो 25 लाख वाला है इस पे आप क्या किए हैं, लोन लिए हैं 20 लाख का, जबकि आप क्या हुआ है बाय इशूइंग डिबेंचर्स दिए हैं 25 लाख का। अब आप सोचेंगे कि नहीं मेरा 5 लाख का डिस्काउंट हो गया, नहीं, आप एक कोलेट्रल सिक्योरिटी दे रहे हैं ना, तो आपका जो एक्चुअल वैल्यू जो आपको वहाँ पे रिसिप्ट हुआ है उसी को आप दिखाएंगे, यानी कि 20 लाख ही दिखाएंगे। अब यहाँ पे आप डिस्काउंट दिखाएंगे, वो, वो आपका डिस्काउंट नहीं है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे इशू जो है आप शेयर्स कर रहे हैं उसको लो प्राइसेस पे कर रहे हैं। लेकिन आप ज़रा सा समझने की कोशिश कीजिए कि यहाँ पे क्या ये है कि कोलेट्रल सिक्योरिटी के तरह आप उसको दिए हैं, तो जब आप कोलेट्रल सिक्योरिटी के दिए, अब इशू थोड़े ना कर दिए, यहाँ पे जैसे ऊपर में था क्या था, सामने वाले को हम दे दिए इतना का डिबेंचर्स, और यहाँ पे कोलेट्रल सिक्योरिटी की तरह रखे हैं, यानी कि ये सिक्योरिटी है, यहाँ पे एक्चुअल में हम दिए नहीं है, तो ये जो है 20 लाख का वो 20 लाख ही रह जाएगा। ठीक, अब देखिए शेयर्स वाले क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। हाँ, क्वेश्चन कैसा, ठीक है, अंडर सब्सक्रिप्शन का क्वेश्चन है, चौंसठ हज़ार पाँच सौ शेयर्स है एट द रेट हंड्रेड, पेबल है थर्टी थर्टी कितना, थर्टी थर्टी ट्वेंटी एंड ट्वेंटी। लेकिन क्या हुआ, सब्सक्रिप्शन जो है वो अंडर सब्सक्रिप्शन रह गया। कैसे देख लीजिए, साठ हज़ार शेयर्स ही रिसीव हुए, तो जब साठ हज़ार शेयर्स ही रिसीव हुए तो साठ हज़ार एट द रेट थर्टी हम अट्ठारह लाख दिखा दिए कि हमारा एप्लीकेशन पे मिला, और सेम हमने अठारह लाख को जो है वो कैपिटल में भेज दिया, share application to share capital चला गया। अब हम अलॉटमेंट किए एट द रेट ट्वेंटी, तो साठ हज़ार पर एट द रेट ट्वेंटी बारह लाख किधर गया, कितना है एट द रेट ट्वेंटी है, अलॉटमेंट पे भी एट द रेट थर्टी, एप्लीकेशन पे भी थर्टी, अलॉटमेंट पे भी थर्टी, तो ठीक है अलॉटमेंट टू शेयर्स, ये ड्यू का एंट्री अठारह लाख अठारह लाख हमने कॉल कर लिया, सामने वाले ने पे भी कर दिया अठारह लाख अठारह लाख, डेट ऊपर मेंशन है जुलाई फिफ्टीन। खैर आगे क्या होता है, फर्स्ट कॉल रिसीव हुआ है 20 अक्टूबर को, और फर्स्ट कॉल कितने का था, 20 का था, यानी कि 1,20,000। ठीक है, फर्स्ट अक्टूबर को हम एंट्री किए, शेयर फर्स्ट कॉल हम ड्यू किए और फिर उससे हमें अमाउंट रिसीव हो गया। I will be taking your queries, लेकिन इस लाइव के बाद। और हाँ, एक मैं बात बता रहा हूँ, लॉ का एक फुल फ्लेज्ड में, अ, लूँगा उसका MARATHON, जिसमें पूरा मटेरियल कवर होगा, पूरा पास्ट ईयर पेपर, कम से कम तीस तीस क्वेश्चन हर एक टॉपिक से, हर एक यूनिट से, मतलब इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में छः यूनिट है, छः यूनिट से तीस तीस क्वेश्चन, एक सौ अस्सी क्वेश्चन, जिसमें डायरेक्ट क्वेश्चन, इनडायरेक्ट क्वेश्चन, मतलब केस बेस्ड क्वेश्चन सारे होंगे उसमें। सेकंड कॉल किया और सेकंड कॉल का भी पेमेंट मिल गया। ये तो जनरल होता है, जो बहुत रेयर केस में ऐसा क्वेश्चन पूछता है और पूछेगा भी पाँच से दस नंबर का, हार्डली दस नंबर, उससे ज़्यादा का नहीं पूछ सकता। ठीक है, फॉर फीचर वाला आप देख लीजिएगा, इसको मैंने करवा दिया इसलिए ताकि आप समझ जाएं, और फॉर फीचर वाला के आने के चांसेस ज़्यादा हैं। अब आपके टोटल कंप्लीट होते हैं। अब मैं आता हूँ आपके डाउट्स पे। तो, हम्म, डाउट है सर, आपने तो काफ़ी इजी कर दिया हमारे लिए, ऐसा लग रहा है इंग्लिश रीडिंग कर रहे हैं हम। अरे यार झूठ बोल रहे हैं, थैंक्स सर। अरे पढ़ा नहीं रहे, खुद पढ़ रहे हैं। हाँ भाई चलो कोई नहीं। लो भाई टू एक्स पर पढ़ा नहीं नहीं, तेज बोलने की आदत है मेरी, क्योंकि यहाँ पे मैं सोच रहा हूँ कि जो लोग पढ़ चुके हैं कुछ कुछ उनको सब चीज़ रिकॉल हो जाए, क्विकली रिकॉल हो जाए। अरे ठीक है भाई, सही कह रहे हो, जाओ। चलो भाई पूरा बता दिया, तीन घंटे में टाइम लेना था, मैं तीन घंटे ले चुका हूँ। अरे यार इंस्टा फेसबुक नहीं यूज करता भाई। इंपॉर्टेंट चैप्टर्स बताओ। देखो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स इतने हैं कि जितना तुम पढ़े हो ना मटेरियल में उतना ही करके जाओ, और सिर्फ मटेरियल से करके जाओ, काफ़ी हो जाएगा, मैं सही बता रहा हूँ। इंपॉर्टेंट चैप्टर्स मान लो अगर तुमने, आपको खुद पता होगा कि आप कितने चैप्टर्स पढ़ चुके हैं, और जितने आप पढ़ चुके हैं ना, अगर वो सिक्सटी परसेंट के एबव आप पढ़ चुके हैं तो आप पास होने वाले हो। क्यों पास होने वाले हो? इंस्टा पे नहीं है। क्यों पास होने वाले हो? क्योंकि वहाँ पे वन ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन मिलेंगे, मतलब वन ट्वेंटी परसेंट क्वेश्चन मिलेंगे, बीस परसेंट तो वैसे भी स्किप करना है आपको। सोशल मीडिया के एडिक्शन, अच्छा नहीं नहीं मैं नहीं पढ़ता भाई, अभी टाइम है तो इसलिए मैं अभी एक्टिव हूँ। मैं सोच रहा हूँ ना, अरे यार इतना पढ़ा लिखा भी नहीं हो, लॉ का ले लूँ क्या क्लास? नहीं आज नहीं हो पाएगा लॉ का। मैं एक चीज़ दिखाऊँ, कैसे दिखाऊँ? लॉ का सिंपल सा टिप्स है अक्षित भाई कि बीसीआर आपको पूरी मजबूती से करनी है, समझ रहे हैं आप? उसमें आपको रुकना नहीं पड़ेगा। बीसीआर पहले कीजिएगा, उसमें एक घंटा या एक घंटा पंद्रह मिनट लगेगा, लिटरली मैं बता रहा हूँ क्यों लगेगा। उसमें रुकने वाली कोई ऐसी टॉपिक्स नहीं है जहाँ पे आपको माइंड देना पड़े, दिमाग लगाना पड़े। आप उठाना, स्पीड से करना, करते जाना, हो जाएगा वो, कुछ भी दिक्कत की बात नहीं है। बीसीआर उठाना और उसको स्पीडली सोल्व करना, क्यों? क्योंकि वहाँ पे दिमाग तो उतना लगाना नहीं है, सारा फॉर्मेट मुझे पता है, ठीक है, एक दो एमसीक्यूज गलत हो गए नो प्रॉब्लम, लेकिन पूरा बीसीआर करना, सारा तो फॉर्मेट वाइज है, पूरा बीसीआर कर लेना। एंड कम्युनिकेशन इंपॉर्टेंट है। इंग्लिश कमजोर है कोई बात नहीं है भाई, इतना हार्ड लैंग्वेज भी नहीं पूछता। उसमें क्या पूछता है, रेज्यूमे में एक, अ, कवर लेटर होता है, वो भी फॉर्मल लेटर, एक फॉर्मल लेटर वैसे भी पूछेगा आपसे। अ, बाकी तो प्रिसाइज हो गया, नोट्स मेकिंग, अ, ईमेल, तो ये सारे बहुत छोटे हैं, समझ रहे हो। तो पूरा उसको कंप्लीट कर लेना, पूरा बीसीआर जितने भी देख रहे हैं ना सबको मैं बता रहा हूँ, बीसीआर पूरा अटेम्प्ट करना। अगर बीसीआर में चालीस मार्क्स का अटेम्प्ट आप कर चुके हैं और अगर तीन चार मान लीजिए एमसीक्यू गलत भी है, लेट अस सपोज तीन चार एमसीक्यूज गलत हो गए या जो भी गलत हो गया, चार पाँच कितना भी गलत होगा भाई आपका ट्वेंटी मार्क्स सिक्योर्ड रहेगा। आप ट्वेंटी मार्क्स इधर और थर्टी फाइव टू फोर्टी मार्क्स के डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। Direct question in sense law से डायरेक्टली रहेगा कि हाँ, अ, कौन कौन से ऐसे केसेस हैं जहाँ पे थर्ड पार्टी जो है स्यू कर सकता है, या कौन कौन से ऐसे कॉन्ट्रैक्ट हैं जो विदाउट कंसिडरेशन भी वैलिड है, ऐसे ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं। या फिर कुछ कुछ, अ, ऐसा भी बोलेगा कि ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का, अ, कब कब हो सकता है, कौन कौन कर सकता है, तो ये सारे जो है वो डायरेक्ट क्वेश्चन भी फोर्टी मार्क्स का होता है। तो आप समझ, ऐसा समझ के चलिए कि जो आपका एट्टी मार्क्स का क्वेश्चन है वो ऐसा है जिसको आप फ्लो में लिखोगे ना तो दो घंटे में पूरा एटी मार्क्स लिख लोगे, इतना समझ के चलो। पैंतीस, वही पैंतीस से भी नीचे नहीं आएंगे भाई। हाँ अगर आपने अच्छे से लिख लिया तो पैंतीस से भी नीचे नहीं आ सकता, सच्चाई है ये। मैथ्स में भाई देखो स्टैट्स के फर्स्ट थ्री चैप्टर, जिसको तीन चैप्टर नहीं दो चैप्टर कहोगे तो ज़्यादा चलेगा, क्योंकि मीन मीडियन मोड है एक और उसका एक स्टैंडर्ड वर्जन डिस्पर्जन, और पहला, अ, डिस्क्रिप्शन वाला है, क्या है डिस्क्रिप्टिव डेटा कुछ ऐसा करके चैप्टर वन वो देख लेना, अ, और मीन मीडियन मोड और डिस्पर्जन, और लास्ट जो है वो ये देख लेना इंडेक्स नंबर। तो इनसे मिलाकर ट्वेंटी फाइव मार्क्स के हो जाते हैं, और ट्वेंटी मार्क्स के आपका हो गया एल आर, तो कितना हो गया फोर्टी फाइव, और फिफ्टीन मार्क्स के हो गया टाइम वैल्यू ऑफ मनी, कितना हो गया लगभग सिक्सटी। अब इतना आप अच्छे से कर लेते हो, मटेरियल भी पूरा पकड़ के रखते हो, तो आपका फोर्टी कहीं नहीं जाने वाला। और बाकी के जो चैप्टर है ऐसा मत समझिए कि रेशियो प्रोपोर्शन से आपसे नहीं बनेगा, बन जाएगा। इक्वेशन वाले भी कुछ ऐसा क्वेश्चन होते हैं जो आपसे इजीली बन जाएंगे, लिटरली मैं बता रहा हूँ, एक दो क्वेश्चन आप आराम से इक्वेशन का बना लोगे, जबकि आप पूरा मटेरियल नहीं पढ़कर जाओगे फिर भी, क्योंकि थोड़ा सा ना, अ, होता है ऐसा ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा कि जो कि मैथ्स में आसान होते हैं, जैसे क्या पता आप सीक्वेंस एंड सीरीज का एक दो क्वेश्चन बना पाओ, इजी क्वेश्चन होते हैं भाई, ऐसा नहीं। देखो अब रेशियो प्रोपोर्शन वाला जो चैप्टर है वो लगभग 8 से 9 मार्क्स का है, मतलब 10 मार्क्स का भी कभी कभी चला जाता था। अब उसमें से 3-4 क्वेश्चन ऐसे होगा जिसको तुम ऑप्शन देखकर बना लोगे। इक्वेशन, इक्वेशन 10 में पढ़ चुके हो, उससे एक दो क्वेश्चन जरूर पता चलेगा, क्योंकि 5-5 क्वेश्चन हर चैप्टर से पूछेगा, तो एक दो क्वेश्चन आराम से बढ़ जाएगा। देखो भाई बैड डेट्स की एडजस्टमेंट सिंपल बताता हूँ। डेटर ऊपर गिवन रहता है ना, डेटर, ठीक, नीचे लिखा रहता है प्रोविजन और नीचे एडजस्टमेंट एक और प्रोविजन, तो नया जो प्रोविजन होता है ना उसको डेटर से माइनस कर देना और उसको कहाँ दिखाना, बैलेंस शीट में, यानी कि बैलेंस शीट में जो डेटर होगा उससे नया प्रोविजन माइनस, और जो ओल्ड प्रोविजन जो डेटर के साथ ऊपर गया गिवन है फॉर्मेट में, उस ओल्ड प्रोविजन को जो न्यू प्रोविजन कैलकुलेट किया उससे माइनस कर देना बस, और उसको दिखा देना पी एंड एल में, कहानी खत्म, अब कुछ नहीं है उसमें। मैथ्स अच्छे से आती है सर, ट्वेल्थ में मैथ्स थी, वाह वाह भाई अच्छी बात है। कुछ कुछ तुक्के भी लग जाएंगे, लग जाते हैं, देखिए लिटरली मैं बता रहा हूँ, तुक्का लगाना नहीं चाहिए, लेकिन देखिए कहाँ पे आप लगा सकते हैं, आई एम टेलिंग यू। कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो रिपीटेटिव होते हैं, जैसे कि प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस हो गए। प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन जिसमें रहता है कि अगर दो संडे आ रहे हो तो उसका कुछ आंसर ऐसा होता था two by seven, one by seven, I am forgetting that, लेकिन तभी होगा क्योंकि वो क्वेश्चन स्पेसिफाइड हो जाता है माइंड में कि हाँ हाँ ये क्वेश्चन मैं देखा हुआ हूँ, तो लगा सकते हो। सर आपकी क्या है जी? अरे भाई आप लोग से छोटा हूँ। एमसीक्यू पेपर में तुक्के मारने चाहिए या नहीं? सारे में नहीं मारने चाहिए, अगर 4-5 मार ले तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। न्यू प्रोविजन पर plus bad debt minus old provision, simple. देखो दक्ष भाई, प्लस बैड डेट नहीं भी लिखोगे ना तो बैड डेट को वैसे भी वो एक्सपेंस है, उसको दिखाना ही पड़ेगा पीएल में अलग से भी। भाई आधार कार्ड दिखाऊं? आधार कार्ड मेरा, okay let me show you Aadhaar card. Age नहीं दिखेगा लेकिन नहीं यार, नहीं दिखेगा यहाँ से, वरना मैं जो है आप लोग को अपना आधार कार्ड दिखाता, मेरा एज क्या है। मैं आप लोग को अपना आधार कार्ड दिखाता। न्यू रेशियो सेक्रीफाइसिंग रेशियो, अरे भाई न्यू रेशियो सेक्रीफाइसिंग, अब न्यू रेशियो को जैसे ही तुम ओल्ड रेशियो से माइनस करते हो ना, यानी कि न्यू रेशियो कम है तो ये सेक्रीफाइसिंग आता है, ठीक है। पॉजिटिव आया तो सेक्रीफाइसिंग, निगेटिव आया तो आपका गेनिंग। कैमरा तो ऑन ही है यार, इसको दिखाऊं, ये।